हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का XPclasses में स्वागत है। आज हम Class 12th के न्यूमेरिकल्स की बात करेंगे जो Chemistry के हमने इस वीडियो के अंतर्गत लिए हुए हैं। ये जो हमने इस वीडियो के अंतर्गत 60 प्लस बहुत ज़्यादा संभाव्य, जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा संभाव्य हैं, जो आपकी परीक्षा में आने के बहुत ज़्यादा उनके चांस हैं, उनको हमने यहाँ पर लिया हुआ है। ये जो न्यूमेरिकल है वो आपके लिए, आप जानते हैं कि Chemistry में न्यूमेरिकल्स का बहुत बड़ा योगदान रहता है और जब आप न्यूमेरिकल्स को इनको करेंगे तो आपके अंदर एक आत्मविश्वास जाएगा और जब आप इस प्रकार के न्यूमेरिकल्स पेपर में देखेंगे तो आपको बिल्कुल मजा सा आ जाएगा। और न्यूमेरिकल जब आप पूरे कर देते हैं पेपर में तो वहां पर भी इम्पैक्ट अच्छा पड़ता है, है ना, और जो आपका एग्जामिनर है वो भी बढ़िया तरीके से प्रसन्न हो जाता है। तो आपको न्यूमेरिकल छोड़ना नहीं है बिल्कुल भी। लगभग 12 से 15 नंबर तक के न्यूमेरिकल आते हैं और यहाँ पर इस वीडियो के अंतर्गत हमने लगभग 60 से ज्यादा क्वेश्चन लिए हुए हैं, सभी प्रकार के क्वेश्चन लिए हुए हैं, हर प्रकार के दो दो तीन तीन टाइप से भी ज्यादा क्वेश्चन लिए हुए हैं और आपको किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत और कोई भी कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कोई भी समस्या इसके अंतर्गत नहीं आएगी, इस बात की गारंटी है। और अगर आप इन वीडियोस, इस वीडियो के अंतर्गत जो ये क्वेश्चंस हैं, अगर आप इनका बढ़िया तरीके से नोट्स बनाकर एक बार पढ़ लेते हैं तो आपको एकदम से इसमें बढ़िया मजा आ जाएगा। आप मतलब एकदम कह सकते हैं कि आत्मविश्वास से आप भरपूर हो जाएंगे। जब आप क्वेश्चंस को देखेंगे तो आप बढ़िया तरीके से करेंगे आप, क्योंकि यहाँ पर जो हमने क्वेश्चंस लिए हुए हैं ये कई बार बोर्ड एग्जाम्स में आ चुके हैं। एक भी क्वेश्चन हमने फालतू का नहीं लिया हुआ है, सभी क्वेश्चंस जो है बोर्ड एग्जाम में कई बार आ चुके हैं और ऐसे क्वेश्चंस को हमने यहाँ पर रखा हुआ है। तो अगर आप इन क्वेश्चंस को अच्छे से कर लेते हैं तो ये पूरा विश्वास है, मैं आपको ये विश्वास दिलाता हूं कि आप बढ़िया तरीके से आप पेपर को करेंगे तो आप ईमानदारी से कर्तव्यनिष्ठ होकर इसको आप अच्छे से पढ़ेंगे और अच्छे से इसका नोट्स बनाएंगे और एक बार इसका रिवीजन करेंगे। तो चलिए फिर हम बिना किसी देरी के शुरू करते हैं अपने न्यूमेरिकल्स को। चलिए अब हम बात करते हैं पहले क्वेश्चन की। ये हमने पहला क्वेश्चन न्यूमेरिकल का ये आ, 2018 का क्वेश्चन लिया हुआ है और ये आपके लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है इस टाइप के। तो सबसे पहले हम बात करते हैं क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। तो क्वेश्चन कह रहा है आपसे कि पांच दशमलव आठ पांच ग्राम सोडियम क्लोराइड 200 मिलीलीटर विलयन में घुला हुआ है, विलयन की मोलैरिटी या मोलरता को गणना करना है। ठीक है, चलिए तो हम बात करते हैं विलयन की मोलरता की गणना कैसे करना है। सबसे पहले हमें क्या दे रखा है, इतना दे रखा है। तो अगर मैं बात करूं कि मोलरता निकालना है तो मोलरता निकालने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, तो हमारे पास फॉर्मूला होना चाहिए। अब मोलरता का सूत्र क्या होता है, यहाँ पर लिखेंगे मोलरता बराबर क्या होता है, तो यहाँ पर लिखेंगे मोलैरिटी, इसी को हम मोलरता बोलते हैं। और मोलरता का जो सूत्र होता है वो होता है आपका विलेय के मोलों की संख्या बटे विलयन का द्रव्यमान लीटर में, विलेय के मोल्स अपॉन नीचे रहेगा आपका विलयन का द्रव्यमान लीटर में, विलयन का। तो सबसे पहले हम बात करें कि विलेय के मोलों की संख्या कैसे निकालें। तो विलेय के मोलों की संख्या, जैसे हमें किसी चीज के मोलों की संख्या निकालनी होती है तो कैसे निकालते हैं, तो मास अपॉन मोलर मास से। ठीक है, तो अगर हम बात करें तो ये क्या दे रखा है, तो ये दे रखा है हमारा विलेय का मास। तो यहाँ पर लिखेंगे विलेय का द्रव्यमान हमारे पास है पांच दशमलव आठ पांच, यहाँ पर लिखेंगे विलेय का द्रव्यमान बराबर पांच दशमलव आठ पांच ग्राम। हमें निकालना है विलेय का मोलर द्रव्यमान, यहाँ लिखेंगे विलेय का मोलर द्रव्यमान। अब ये कैसे निकलेगा, तो विलेय का मोलर द्रव्यमान, विलेय कौन सा है, तो आपका NaCl है। मोलर द्रव्यमान कैसे निकलेगा, तो Na का आपका परमाणु भार कितना होता है, तो वो होता है आपका Na का तेईस और Cl का होता है पैंतीस दशमलव पाँच। आप जोड़ेंगे तो आ जाएगा आपका अंठावन दशमलव पाँच। मात्रा क्या होता है, तो ये होता है आपका ग्राम प्रति मोल। इतना क्लियर? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। अब हम चर्चा करेंगे कि विलेय के मोलों की संख्या कैसे निकालनी है। तो विलेय हमारा NaCl है, तो यहाँ पर लिखेंगे NaCl के मोल। अब किसी भी चीज के मोल हम निकालते हैं, कैसे निकालते हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे NaCl का द्रव्यमान बटे NaCl का मोलर द्रव्यमान, क्या मास अपॉन मोलर मास। अब भैया मास कितना है यानी द्रव्यमान कितना है, तो उसने कहा भैया पांच दशमलव आठ पांच। मोलर द्रव्यमान कितना है, तो ये हो जाएगा आपका अंठावन दशमलव पांच। हम प्राचीन काल में मैथमेटिक्स नाम का सब्जेक्ट पढ़ा करते थे, आपको याद हो? हाँ याद होगा। अब नीचे वाले से ऊपर वाले का भाग देंगे तो ये आएगा आपका जीरो दशमलव एक मोल। ठीक, कोई दिक्कत यहां तक? तो NaCl के मोलों की संख्या कितनी आ गई, तो जीरो दशमलव एक मोल। ठीक है, कोई दिक्कत, कोई समस्या नहीं, कोई समस्या नहीं। अब हम बात करेंगे कि भाई विलयन का आयतन कितना है। तो उसने कहा कि जो ये है आपका 200 मिलीलीटर विलयन में घुला हुआ है, तो यहां पर अगर हम बात करें तो विलयन का आयतन लीटर में निकालना है, तो यहां पर लिखिए विलयन का आयतन काय में, लीटर में। अब यहां पर काय में दिया तो यहां पर दिया भैया मिलीलीटर में। जब मिलीलीटर से लीटर के पास जाते हैं तो कितने का भाग देते हैं, तो एक हजार का भाग देते हैं। तो ये हो जाएगा आपका 200 भाग दीजिए आप 1000 से, तो you will find zero दशमलव दो, you will get. Okay, अब हम बात करेंगे यहां पर मोलरता, तो यहां पर लिखेंगे मोलरिटा बराबर विलेय के मोलों की संख्या, तो कितनी आई थी जीरो दशमलव एक बटे विलयन का आयतन जीरो दशमलव दो, ऊपर वाले का मात्रक मोल, नीचे वाले का मात्रक लीटर, आंसर क्या आएगा जीरो दशमलव पांच मोल प्रति litre. This is your answer. कोई दिक्कत? अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो, कोई दिक्कत हो, तो आप क्या करेंगे, नीचे कमेंट सेक्शन में आप उसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। कोई दिक्कत तो नहीं है? चलिए आगे चलते हैं। तो इस तरह के क्वेश्चंस को हल करने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, सूत्र याद होना चाहिए। ठीक है, सूत्र याद होने के साथ साथ हमें वैल्यूज का अनुप्रयोग करना आना चाहिए। अब कैसे आएगा, जैसे मान लीजिए हमारे पास ये मोलरता दे रखी थी, ठीक है, मोलरता निकालना था अपने को, तो मोलरता का हमारे पास सूत्र होना चाहिए। तो अपने को सूत्र पता था कि विलेय के मोलों की संख्या बटे विलयन का आयतन लीटर में। विलेय के मोल कैसे निकालते हैं, तो मोल तब निकलेंगे जब हमारे पास मास हो और मोलर मास हो। तो मास यानी द्रव्यमान, मोलर मास यानी मोलर द्रव्यमान। अब मास यानी द्रव्यमान उसने दे रखा था पांच दशमलव आठ पांच, मोलर द्रव्यमान हम ऐसे निकालते हैं भैया जो उसका अणुभार होता है वो जो जो लोग उसमें जुड़े रहते हैं उनको आप जोड़ दीजिए। ठीक है, तो हमने देखा कि NaCl का आपका अणुभार जैसे अगर हम देखें तो ये आया था आपका अंठावन दशमलव पांच, हमने इस तरह से दिया तो ये आया जीरो दशमलव एक, वैल्यू पुट कर दिया, आंसर आ गया। चलिए आगे चलते हैं। ये वाला क्वेश्चन हमने सन 2019 से उठाया हुआ है, <clears throat> बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। थोड़ा आपका क्या है कि कॉन्सेप्ट बिल्ड हो, मैं इसे पूरा कर दूं, थोड़ा सा कम लिखा हुआ है। तो ये आपसे पूछा जा रहा है कि चीने चीनी के सीरे की 214.2 ग्राम में तीन सौ बयालीस दो ग्राम चीनी है, चीनी के सीरे की मोललता क्या होगी? ये जो क्वेश्चन है ये मोललता के ऊपर आधारित है। मोललता यानी मोलैलिटी। सबसे पहले हमको क्या पता होना चाहिए, तो हमको भैया सूत्र पता होना चाहिए। तो सबसे पहले हम लिखेंगे मोललता का सूत्र, तो यहाँ पे लिखेंगे मोलैलिटी का सूत्र। तो मोललता का जो सूत्र होता है वो होता है आपका विलेय के मोलों की संख्या, यानी number of moles of solute. यहाँ पर लिखेंगे विलेय के मोलों की संख्या, और नीचे अगर मैं बात करूं तो यहां पर आ जाएगा आपका विलायक का आयतन, सॉरी विलायक का द्रव्यमान किलोग्राम में। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है। विलेय के मोलों की संख्या, विलेय कौन है? अब देखो एक्चुअली अब इस क्वेश्चन को आप समझिएगा, इसकी क्रोनोलॉजी समझिएगा। उसने ये कहा कि सीरा है, क्या है? सीरा। जानते हैं ना सीरा? सीरा वही कहलाता है जब पानी में अपन शक्कर घोल देते हैं, that is called सीरा। तो सीरा में कौन कौन होता है? तो आपका एक पानी होगा और आपका क्या होगा? शक्कर होगा, ठीक है। यानी आपका विलेय विलायक होगा और आपका क्या होगा? शक्कर यानी विलेय होगा। ये आपका विलेय हो गया, ठीक है। अब सीरे की और खासियत क्या है भाई कि शक्कर जो है आपकी कितनी है, तो शक्कर उसने कहा कि चौंतीस दशमलव दो ग्राम घोली है, कोई दिक्कत नहीं। सीरा पूरा कितना है, तो सीरा जो है हमारा दो सौ चौदह दशमलव दो ग्राम है। अगर मैं आपसे कहूं कि भाई इसका विलायक कितना होगा तो उसकी चर्चा करते हैं हम। तो यहां पर अगर हम बात करें विलायक का द्रव्यमान, तो विलायक का द्रव्यमान कैसे निकलेगा? यहां पर लिखेंगे सीरे का द्रव्यमान माइनस शक्कर का द्रव्यमान। अरे उसने कहा कि भाई इतना टोटल है, उसमें इतनी शक्कर घुरी है, तो विलायक कितना होगा? तो पहले हम विलायक निकाल, आप कहेंगे विलायक का द्रव्यमान का निकाल रहे हैं? विलायक का द्रव्यमान इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि यहां जरूरत पड़ेगी भाई। चलो, तो सीरे का द्रव्यमान कितना है? तो सीरे का द्रव्यमान है हमारा दो सौ चौदह। शक्कर कितनी है? तो शक्कर है हमारी तीन सौ, सॉरी अब आप घटाएंगे तो जीरो आएगा, ओके, चार में से चार गया जीरो, और ग्यारह में से तीन गया तो आठ और एक, तो यह है आपका एक सौ अस्सी ग्राम। अगर मैं बात करूं कि इसमें जो विलायक है एक सौ अस्सी ग्राम है, अगर हम इसे किलोग्राम में बदले तो एक सौ अस्सी बटे एक हजार किलोग्राम, इसे आप सॉल्व करेंगे तो जीरो दशमलव एक आठ किलोग्राम। कोई डाउट नहीं होना चाहिए यहां तक आपको। चले चलो कोई समस्या, कोई समस्या नहीं होगी, ठीक है। अब हमें बात करना है कि विलेय के मोलों की संख्या। अब विलेय की मोलों की संख्या कैसे निकालेंगे, दिक्कत तो यहाँ पे आ जाएगी। मोलों की संख्या निकालने के लिए मैंने आपको बताया कि आपके पास मास होना चाहिए, मोलर मास होना चाहिए। मास आपके पास दे रखा है कितना, इतनी चीनी घुली हुई है तो ये आपका मास हो गया। मोलर मास चीनी का फॉर्मूले से निकालेंगे। ये चीनी का फॉर्मूला क्या होता है, तो पहली बात तो चीनी का फॉर्मूला आना चाहिए। चीनी का फॉर्मूला होता है आपका सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह। ओके, सी का कितना होता है तो बारह होता है अणु परमाणु भार, तो बारह इंटू बारह, एच का एक होता है तो एक इंटू बाईस, और ओ का सोलह होता है तो सोलह इंटू ग्यारह। बारह मल्टीप्लाइड बाई बारह equal to one hundred forty four, बाईस इंटू एक बाईस, और सोलह मल्टीप्लाइड बाई ग्यारह one hundred seventy six. You will find कितना आएगा भाई, आ, ये आ जाएगा छः दो आठ आठ चार बारह, हासिल आई एक, चार दो छः सात छः तेरह, तेरह एक चौदह, हासिल आई एक, एक एक दो और एक तीन, तो तीन सौ बयालीस ग्राम प्रति मोल यह है आपका मोलर मास। अगर मैं बात करूं कि इसके मोलों की संख्या, तो यहां पर लिखेंगे चीनी के मोल, चीनी के मोलों की संख्या, चीनी के मोलों की संख्या। चीनी यहां पर है आपका क्या, विलेय। तो विलेय की मोलों की संख्या की अगर मैं चर्चा करूं तो वो कैसे निकलेगा, तो विलेय के मोलों की संख्या क्या होगी कि भाई विलेय जो है हमारा उसका मास हमारे पास और मोलर मास, तो यहाँ पर लिखेंगे चीनी का द्रव्यमान, चीनी का द्रव्यमान बटे चीनी का मोलर द्रव्यमान। ओके चलिए, तो चीनी का अगर मैं द्रव्यमान देखूं तो वो कितना है आपका, कहाँ गया भाई, आ, ये है चौंतीस दशमलव दो, और चीनी का मोलर द्रव्यमान है तीन सौ बयालीस। भाग दीजिए तो आएगा आपका जीरो दशमलव एक मोल। कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। अब हम यहाँ पर मोललता की चर्चा करेंगे, तो मोललता के लिए देख लेते हैं, यहाँ पर लिखेंगे मोलैलिटी। विलेय के मोलों की संख्या कितनी है, जीरो दशमलव एक, यहाँ पर लिखेंगे जीरो दशमलव। विलायक का द्रव्यमान कितना है, जीरो दशमलव एक आठ, तो इसे आप सॉल्व करेंगे तो आएगा आपका दस बटे अठारह, और सॉल्व करिए है ना, तो दो से काटो है ना, तो दो पंचे दस और पनम पैंतालीस। आप भाग देख सकते हैं यहाँ पे, भाग अगर मैं देके दिखाऊं तो नौ का भाग दीजिए, जीरो दशमलव लगाइए, नौ पना पैंतालीस, फिर आप करेंगे यहाँ पर पाँच आएगा, नौ पना पैंतालीस, फिर यहाँ पर पाँच आएगा, फिर आप नौ पना पैंतालीस, इस तरह से आप बढ़ते जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये आएगा आपका जीरो दशमलव पाँच पाँच पाँच, ठीक है। और अगर मैं बात करूं तो मात्रक क्या हो जाएगा, तो मात्रक हो जाएगा ऊपर मोल रहेगा और नीचे रहेगा आपका किलोग्राम।
तो यहाँ से क्या सीखा कि भैया मोललता का जो मात्रक होता है वो क्या होता है, मोल प्रति किलोग्राम। इससे पहले क्या सीखा था भैया, इससे पहले सीखा था कि जो मोलैरिटी होती है उसका मात्रक क्या होता है, मोल प्रति लीटर। दोनों की मात्रक अलग अलग है, दोनों लोग अलग अलग हैं, दोनों को आप विशेष रूप से ध्यान रखेंगे। चलिए अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ, जो कि आपका मोललता के ऊपर बेस्ड होगा। तो मैंने यही फॉर्मूला आगे लिख रखा है, चलिए आगे चलते हैं। तो ये हमारा अगला प्रश्न है, भारानुसार 20% K2CO3 विलयन की मोललता ज्ञात करना है। और ये उसने क्या है कि दया करके यहाँ पर दे रखा है भाई कि ये आप चिंता मत करिए, हमेशा दया नहीं करेगा, है ना, तो आपको कुछ याद रखनी पड़ेंगे। चलिए अब हम चर्चा करते हैं इस क्वेश्चन के बारे में। चलिए पढ़ते हैं क्वेश्चन को। भारानुसार 20% K2CO3 विलयन की मोललता ज्ञात करना है अपने को, और ये अपने को दे रखा है। चलिए सबसे पहले हम क्वेश्चन की क्रोनोलॉजी समझते हैं कि आखिर उसने दे क्या रखा है। तो सबसे पहले उसने कहा कि भारानुसार 20% K2CO3, तो यहाँ पर 20% K2CO3 का मतलब क्या है, इसके मतलब को देखते हैं। इसका मतलब यह है कि अगर आपके पास 100 ग्राम विलयन है, इसका मतलब हम समझते हैं कि हमारे पास विलायक भी है, ओके, हमारे पास विलेय भी है। तो उसने ये कहा है कि अगर आपके पास 100 ग्राम विलयन है इसका, तो हमारे पास जैसे मान लो 100 ग्राम विलयन है, ठीक है, तो उसमें से 20% यानी 20 ग्राम हमारे पास विलेय होगा, तो विलायक कितना बचा अपने पास, 80 ग्राम। क्लियर टू you? क्या कह रहा है कि 20% K2CO3 का मतलब यह है कि अगर आपके पास 100 ग्राम का विलयन है तो उसमें 20 ग्राम क्या होगा, K2CO3 होगा। तो 20 ग्राम हमारा K2CO3 है और 80 ग्राम हमारा क्या है, विलायक है। दोनों क्लियर? चलो हमको क्या चाहिए, विलायक का द्रव्यमान चाहिए। विलायक का द्रव्यमान चाहिए क्या है, किलोग्राम में। चलो यहां पर लिख लेते हैं, विलायक कौन है, तो यहां पर लिखेंगे विलायक का द्रव्यमान किलोग्राम में। विलायक का द्रव्यमान काहे में, किलोग्राम। तो विलायक का द्रव्यमान किलोग्राम में देखिए, पहले ग्राम में तो हमारा 80 है, तो किलोग्राम में हो जाएगा अस्सी बटे एक हजार, जीरो दशमलव जीरो आठ। क्लियर? एक चीज तो आ गई। अब हमें निकालना है विलेय के मोलों की संख्या। अब भाई विलेय के मोल कैसे निकलेंगे, दिक्कत तो आ गई। तो विलेय के मोल निकालने का मैंने कई बार अभी पिछले दो क्वेश्चंस किए हैं, तो विलेय के मोल के बारे में आप समझ चुके हैं कि हमारे पास विलेय का अगर हमें मोल निकालना है तो हमारे पास विलेय का द्रव्यमान होना चाहिए और विलेय का मोलर द्रव्यमान होना चाहिए, ठीक है। अब विलेय के द्रव्यमान के लिए अगर मैं बात करूं तो विलेय का द्रव्यमान हमारे पास कितना है, तो विलेय कौन है, ये है, तो विलेय का द्रव्यमान हमारे पास 20 ग्राम। और विलेय का मोलर द्रव्यमान कितना होगा, तो विलेय का मोलर द्रव्यमान हम यहां से निकालेंगे K2CO3 के मोलर द्रव्यमान से। यहां पर चर्चा करते हैं K2CO3 का मोलर द्रव्यमान। के का है भैया 39, तो 39 के कितने लोग हैं, दो लोग। सी का कितना है 12, तो 12 लिख लो। चलो 78 12 48, 90 और 48 हो जाएगा 138 ग्राम प्रति मोल। ओके, यहां तक कोई समस्या, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। चलिए अब हम आगे चलते हैं। तो हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास भैया विलेय का द्रव्यमान आ गया और विलेय का मोलर द्रव्यमान आ गया। चलिए अब हम आगे चलते हैं। तो यहां पर लिखेंगे विलेय के मोलों की संख्या। तो विलेय के मोलर द्रव्यमान, मो, मोलों की संख्या की अगर मैं चर्चा करूं तो क्या आएगा, विलेय का द्रव्यमान बटे विलेय का मोलर द्रव्यमान। विलेय का द्रव्यमान कितना है, तो विलेय का द्रव्यमान हमारे पास 20 ग्राम है। विलेय का मोलर द्रव्यमान कितना है, मोलर द्रव्यमान ये आपका एक सौ अड़तीस दशमलव एक सौ अड़तीस ग्राम प्रति मोल है। यहां पर आप लिखेंगे ट्वेंटी अपॉन एक सौ अड़तीस, यहां पर आपका क्या है ग्राम है, यहां आपका ग्राम प्रति मोल है। ग्राम से ग्राम कैंसिल तो हो जाएगा आपका ट्वेंटी अपॉन एक सौ अड़तीस मोल। तो ये हो गए हमारे विलेय के मोल। इतना क्लियर, कोई दिक्कत, कोई समस्या? देख लीजिए अभी इतना। चलिए अब हम बात करते हैं कि भाई इसे रखना है यहां पर, तो ये अपने पास देखो विलेय के मोल आ गए, ओके, और विलायक का द्रव्यमान अपने पास ये आ गया, और अब हमें ये पुट करना है यहाँ पे, तो लिखेंगे यहाँ पर मोललता बराबर विलेय के मोलों की संख्या, तो विलेय के मोलों की संख्या कितनी है, twenty upon one hundred thirty eight, और विलायक का द्रव्यमान कितना है, तो वो है आपका जीरो दशमलव जीरो आठ।
सॉल्व कर लीजिएगा, मोल प्रति kilogram. This will be your answer. You will find 1.81 mole प्रति किलोग्राम। यही आपका क्या होगा, आंसर। क्लियर इतना? चलिए now moving to next question. चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। आ, इस क्वेश्चन को आप देखेंगे कि H2SO4 का एक नमूना चौरानवे प्रतिशत डब्ल्यू बटे वी है और उसका घनत्व एक दशमलव आठ चार ग्राम प्रति मिलीलीटर है। इस विलयन की मोललता परिकलित कीजिए। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन है, बेहद शानदार क्वेश्चन है, 2020 में आ चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए हम करते देखते हैं। तो H2SO4 का जो नमूना है, यहाँ पर लिख ले रहे हैं H2SO4, इसका जो नमूना है उसने कहा कि चौरानवे परसेंट डब्ल्यू बटे वी। पहले तो हमें ये जो कोडिंग लैंग्वेज में लिखा हुआ है इसको हमें समझना पड़ेगा आखिर ये क्या दिया हुआ है। इसका तात्पर्य ये है कि हमारे पास अगर 100 मिलीलीटर विलयन है तो उसमें हमारा चौरानवे ग्राम H2SO4 घुला हुआ है। कोई डाउट नहीं। तो यहां पर आप लिखेंगे कि 100 मिलीलीटर विलयन में, अब किलोग्राम क्यों नहीं लिखा आपने? किलोग्राम मैंने इसलिए नहीं लिखा कि यहां पर भी लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है, भी। तो 100 मिलीलीटर विलयन में चौरानवे ग्राम H2SO4 है। एक चीज मिल गई क्या, विलेय का द्रव्यमान। नोट कर लो भैया, अंडरलाइन कर लेते हैं। चलो तो हमें एक चीज मिल गई, विलेय का द्रव्यमान। ओके, आगे देखो, आगे 100 मिलीलीटर विलयन में है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। पहले हम सूत्र लिखेंगे। सूत्र क्या है, तो यहां पर लिखेंगे सूत्र, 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 सूत्र। यहां पर लिखेंगे विलयन की, सॉरी यहां पर लिखेंगे विलयन की मोललता। तो यहां पर लिखिए मोललता बराबर number of moles of solute, अरे इंग्लिश में लिख दिया कोई बात नहीं, बटे विलायक का द्रव्यमान किलोग्राम में, mass of solvent in KG. ठीक, चलो तो एक चीज तो आ गई। अब देखो विलाय विलेय जो है हमारा, उसका हमारे पास क्या आ गया, उसका आ गया हमारे पास द्रव्यमान। अब हमें निकालना है विलायक का द्रव्यमान। विलयन इतना है, ठीक है, विलयन का घनत्व कितना दे रखा है, तो घनत्व ये है और आयतन ये है। यहां लिखेंगे विलायक का द्रव्यमान बराबर, लिखते हैं विलयन का द्रव्यमान बराबर, द्रव्यमान बराबर क्या होता है, घनत्व गुणे आयतन। तो यहाँ पे लिखेंगे विलयन का घनत्व इंटू आयतन। ओके, अब विलयन का घनत्व मैं देखूं तो उसने दे रखा है एक दशमलव आठ चार, आयतन देखूं तो सौ एम एल, तो you will find एक सौ चौरासी, ठीक है। और मा, इसका जो मात्रक हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ग्राम, ठीक। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। तो विलयन का द्रव्यमान हो गया, हाँ ठीक है। अब हमें क्या है कि विलयन का द्रव्यमान हमारे पास है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। अब हमें निकालना है विलायक का द्रव्यमान, तो यहाँ लिखेंगे विलायक का द्रव्यमान। देखो भाई, विलयन में विलायक और विलेय दोनों होते हैं, तो विलायक का अगर हमें द्रव्यमान निकालना है तो वो निकलेगा अपना विलयन के द्रव्यमान से हमें क्या करना पड़ेगा, विलेय के द्रव्यमान को घटाना पड़ेगा। तो यहाँ लिखेंगे विलयन का द्रव्यमान माइनस विलेय का द्रव्यमान। अगर मैं बात करूं विलयन का द्रव्यमान कितना है तो वो अपन निकाल चुके हैं एक सौ चौरासी। विलेय का द्रव्यमान कितना है तो वो अपना चौरानवे है, घटाइएगा नब्बे ग्राम, ठीक है। अगर मैं इसे किलोग्राम में चर्चा करूं तो हो जाएगा आपका नब्बे बटे, क्लियर इतना। तो हमारे पास विलायक का द्रव्यमान आ गया किलोग्राम में। अब क्या बचा, बचा हमारा number of moles of solute, यानी विलेय के मोलों की संख्या बची, ठीक है। अब विलेय के मोलों की संख्या हम कैसे निकालेंगे, तो हमने बताया था कि विलेय के मोलों की संख्या जैसे निकालनी है हमें, तो वो निकलती है कैसे कि विलेय के हमारे पास होने चाहिए मास और विलेय का होना चाहिए मोलर मास। विलेय कौन है, तो भाई H two S O four है, यहाँ पर H two S O four से बात कर लेते हैं, H two S O four इससे बात करते हैं। इसका अगर मैं मोलर मास की बात करूं तो दो लोग हैं, एक है, ठीक है, एस का होता है थर्टी टू, ओ का होता है सोलह, दो एकम दो, बत्तीस का बत्तीस रहेगा, सोलह चौको हो जाएगा आपका कितना, चौसठ, सही जा रहा है ना, देखते हैं, दो दो चार, चार चार आठ, छह तीन नौ, अंठानवे ग्राम प्रति मोल आएगा। कोई डाउट? कोई डाउट नहीं। चलो अगर मैं बात करूं H two S O four की तो ये आ गया इसका क्या मोलर मास। अगर हम बात करें कि भाई H two S O four का मोलर मास तो ये आ गया आपका। अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है H two S O four का क्या मोलों की संख्या। तो यहां पर लिखेंगे number of moles of solute, जो कि हमारा H two S O four है। तो अगर हम विलेय के मोलों की संख्या की बात करें तो यहां लिखेंगे विलेय का द्रव्यमान और बटे में आएगा भाई साहब विलेय का मोलर द्रव्यमान, मोलर द्रव्यमान, ठीक है। अगर हम विलेय के द्रव्यमान की चर्चा करें तो विलेय का द्रव्यमान कितना है, तो वो है हमारा एक सौ चौरासी, लिखो भाई। और इतना है क्या? नहीं तो चौरानवे है, चलो मिटा देते हैं इसको, गलती हो गई, एक सौ चौरासी क्या है रे दूसरे। <laughs> चलो विलेय का द्रव्यमान कितना है, तो आपका 94 है, और विलेय का मोलर द्रव्यमान कितना है, 98। तो ये आ गए मोल आपके 94 अपॉन 98, ये आ गए नंबर ऑफ मोल्स, ठीक है। अब हमें यहाँ पे पुट, पुट करना है और आंसर आ जाएगा। चलिए रखते हैं इसे, रखें क्या, क्या है, है ना। तो यहाँ पर लिखेंगे मोलरता, मोललता बराबर, यहाँ पे लिखेंगे molality equal to number of mole of solute, तो ये तो आपका ये है, ठीक है, और विलायक का द्रव्यमान आपका ये है, तो यहाँ पर लिखेंगे चौरानवे बटे अंठानवे, और विलायक का द्रव्यमान है जीरो दशमलव जीरो नौ जीरो, और मात्रक आएगा इसका मोल प्रति किलोग्राम। सॉल्व कर लीजिए, गुणा भाग कर लीजिए, मैं करके बताता हूँ। तो ये आया आपका दस दशमलव छह पाँच सात करके, ठीक है। अगर हम इसे और सुंदर तरीके से लिखेंगे दस दशमलव छह छह, मात्रक वही रहेगा मोल प्रति किलोग्राम। कोई भी डाउट हो, कोई भी समस्या हो, कोई भी तकलीफ हो केमिस्ट्री से रिलेटेड, फिजिक्स से रिलेटेड, तो आप वहां पर कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेंगे, ठीक है। हाँ चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, और ये हमारा टॉपिक है मोल फ्रैक्शन, मोल प्रभाज। बहुत क्वेश्चन आते हैं, पिछले साल भी एक क्वेश्चन आया था मोल प्रभाज से रिलेटेड। चलिए इसके बाद वो भी कराएंगे, चिंता नहीं करना, ठीक है। चलिए क्या कह रहा है, बहत्तर ग्राम जल है और बानवे ग्राम इथाइल अल्कोहल है, उनके मिश्रण में दोनों के क्या करना है, मोल प्रभाज की गणना करनी है। चलिए तो अगर मैं बात करूं मोल प्रभाज की, ये मोल प्रभाज कैसे निकालते हैं, जैसे हमें निकालना है जल का मोल प्रभाज इसमें, तो नंबर ऑफ मोल्स ऑफ जल बटे नंबर ऑफ मोल्स ऑफ जल plus number of moles of ethyl alcohol. चलिए तो यहाँ पर लिख लेते हैं। <clears throat> तो सबसे पहले हमें क्या चाहिए होता है, तो हमको चाहिए होता है दोनों के मोलों की संख्या, उसके बाद हम थोड़ा दिमाग लगाते हैं फिर निकालते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, जल के मोल निकालेंगे और फिर निकालेंगे हम क्या है, इथाइल अल्कोहल के मोल। ओके, तो हम निकालेंगे सबसे पहले जल के मोल। यहां पर लिखेंगे बहत्तर ग्राम जल में मोल निकालना है सबसे पहले, ठीक। उसके बाद मोल प्रभाज के पास आएंगे। तो मोल कैसे निकालते हैं, तो कई बार बता चुके हैं, mass upon molar mass, mass upon molar mass. तो मास तो हमारे पास है, मोलर मास नहीं है, ठीक है। तो जल का फॉर्मूला H2O, तो यहां पर लिखेंगे H2O का मोलर द्रव्यमान, तो दो इंटू एक प्लस सोलह, समझ गए ना, वेरी गुड। नहीं समझे तो भी वेरी गुड, अरे नहीं समझना पड़ेगा भाई। H का कितना है तो एक होता है, कितने लोग हैं दो, तो दो इंटू एक। O का कितना होता है सोलह होता है, तो सोलह में आप दो जोड़ेंगे अठारह आएगा, ठीक है। मात्रा का अगर बात करें तो ये हो जाएगा आपका ग्राम प्रति मोल, ठीक है। चलो, तो H2O का मोलर द्रव्यमान हो गया हमारे पास, ठीक है, कोई दिक्कत तो है नहीं, नहीं। अब हमें बात करना है कि जल के मोलों की संख्या, तो यहां पर लिखेंगे H2O के मोलों की संख्या कैसे निकलेगा, तो हमारे पास होना चाहिए H2O का द्रव्यमान और बटे लिखे H2O का मोलर द्रव्यमान, ठीक। तो H2O का द्रव्यमान अगर मैं देखूं तो वो है आपका कितना अठारह, ये तो मोलर द्रव्यमान है भाई, द्रव्यमान है आपका बहत्तर और मोलर द्रव्यमान कितना है अठारह, भाग दीजिएगा चार आया, अठारह चौक बहत्तर, ठीक। ऐसे ही हमें एथाइल अल्कोहल से मजाक करना है। एथाइल अल्कोहल का सूत्र जानते हैं ना आप, एथाइल अल्कोहल को, हाँ वही वाला है जो आप सोच रहे हैं। एथाइल अल्कोहल का सूत्र होता है C two H five O H, नहीं जानते एथाइल अल्कोहल का उपयोग है ना, सूत्र जानिए थोड़ा सा, सिलेबस में भी है, है ना। चलिए, अगर मैं इसका मोलर द्रव्यमान देखूं तो यहां पर लिखेंगे मोलर द्रव्यमान कैसे आएगा इसका, तो मोलर द्रव्यमान तो C का कितना होता है बारह, तो बारह इंटू दो, H का एक, एक इंटू पांच, O का सोलह, H का एक, बारह दूनी चौबीस, पांच सोलह एक, चौबीस छः तीस, तीस दस चालीस, चालीस छः छियालीस, ठीक हो गया, हो गया। अब हम H2O में मोलों की संख्या देखते हैं, सॉरी H2O की मोलों की संख्या होगी। अब हम बात करेंगे एथाइल अल्कोहल की मोलों की संख्या, तो यहां लिखेंगे C two H five O H के मोलों की संख्या कैसे निकालेंगे मोल, तो यहां पर आप बात करेंगे कि C two H five O H का द्रव्यमान बटे C two H five O H का मोलर द्रव्यमान। तो द्रव्यमान कितना है इसका? तो द्रव्यमान है इसका 92 और मोलर द्रव्यमान अपना आया 46। ये आपका आएगा दो मोल। यहां तक तो कोई दिक्कत होगी नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे चलते हैं। अब हम बात करते हैं कि भाई इसका जो है हमें निकालना है मोल प्रभाज। तो अगर मैं बात करूं कि जल का मोल प्रभाज कैसे निकालेंगे, तो देख लेते हैं यहाँ पे जल का मोल प्रभाज कैसे निकलेगा। लिखे जल का मोल प्रभाज, तो ऊपर जो यहां पर लिखा है उसी के मोल ऊपर लिखने होते हैं। यहां पर लिखेंगे जल के मोलों की संख्या बटे जल के मोल प्लस, और कौन है भाई जल के साथ? एथाइल अल्कोहल, तो यहां लिखेंगे एथाइल अल्कोहल के मोलों की संख्या। ओके ओके, तो जल के मोल अगर मैं देखूं तो वो कितना है, तो चार है। जल के कितने? चार, और एथाइल अल्कोहल के दो, तो चार बटे छह काटिए तो दो बटे तीन, तिछंग अठारह, तो जीरो दशमलव छह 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 इस तरह से आएगा। कोई दिक्कत तो है नहीं। चलिए, तो अगर मैं इसे नियर अबाउट करके लिखूं तो ये आ जाएगा आपका जीरो दशमलव छह सात। ठीक है, मोल प्रभाज का कोई मात्रक नहीं होता, इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। क्या कि मोल प्रभाज का कोई मात्रक नहीं होता है। तो जल का मोल प्रभाज आ गया। अब हम बात करते हैं एथाइल अल्कोहल का मोल प्रभाज। तो एथाइल अल्कोहल के मोल, यहाँ पे लिखेंगे एथाइल अल्कोहल के मोल, और नीचे रहेगा आपका एथाइल अल्कोहल के मोल प्लस जल के मोल। ए भाई क्या हो रहा है भाई, खुश हो गया ज्यादा है। जल का मोल का नहीं के थोड़ा है ना, अगर आप चाहें डायरेक्ट निकालना तो एक से घटा दो सीधे सीधे तो आ जाएगा, नहीं घटाना तो मैं आपके हिसाब से कर दे रहा हूं, है ना, मुझे क्या है। दो बटे छह, एक बटे तीन, ए भाई मात्रक नहीं लिखना है, मात्रक होता ही नहीं है, मोल प्रभाज का कोई मात्रक नहीं होता। तो हमें दोनों के मोल प्रभाज निकालने थे, तो दोनों के मोल प्रभाज आ गए हैं। तो ये किसका है, तो ये आया है आपका जल का मोल प्रभाज, ठीक है। और अगर मैं बात करूं कि भाई ये किसका है, तो ये आया है आपका इथाइल अल्कोहल का मोल प्रभाज। कोई डाउट, कोई समस्या, कोई तकलीफ अगर हो तो नीचे आप कमेंट जरूर करें, बताएं उसमें कि आपको क्या समस्या आ रही है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की, जो कि आपका ये क्वेश्चन है, इथाइलिन ग्लाइकॉल के मोल प्रभाज की गणना कीजिए, ठीक है। यदि जलीय विलयन में इथाइलिन ग्लाइकॉल का 20% द्रव्यमान उपस्थित है, ठीक है, तो हमें इस क्वेश्चन को देखना है। ये भी मोल प्रभाज से रिलेटेड क्वेश्चन है, बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, आप इसे अच्छे से देखेंगे और क्रम बाय क्रम फॉलो करेंगे जैसे मैं आपको बताता जा रहा हूँ। तो सबसे पहले हम देखेंगे भाई दिया क्या है, तो हमको ये दिया है एक यौगिक है इथाइलिन ग्लाइकॉल। चलो तो यहाँ पे उसके बारे में लिख लेते हैं भाई, ये हमारा इथाइलिन ग्लाइकॉल है, इथाइलिन ग्लाइकॉल, ठीक। सूत्र है C two H six O two, okay. कह रहा है आपसे कि जलीय विलयन में ये कितना है, 20% इसका द्रव्यमान उपस्थित है, द्रव्यमान उपस्थित है कितना, 20%। समझ रहे हो आप, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? इसका मतलब यह है कि अगर आपका 100 ग्राम का विलयन है तो 20 ग्राम ये है और 80 ग्राम जल है, का 20% जो है द्रव्यमान उपस्थित है जलीय विलयन में। तो इसका मतलब यह है कि हमारा 20 ग्राम इथाइलिन ग्लाइकॉल है, ओके, और 80 ग्राम क्या है हमारा जल है। कोई डाउट तो नहीं है, ठीक। अब इथाइलिन ग्लाइकॉल का हमारे पास क्या हो गया भैया, हमारे पास हो गया द्रव्यमान। अब हमें निकालना है मोलर द्रव्यमान, यहाँ पर लिखेंगे का मोलर द्रव्यमान। आप सोच रहे होंगे भाई साहब ये जो है आपको चित्र वित्र जो है ऐसी बनाना है वहां पे, हाँ ऐसी बना देना तो और मजा आ जाएगा। क्या मोलर द्रव्यमान अगर मैं देखूं यहाँ पे तो इथाइलिन ग्लाइकॉल का सूत्र क्या है, C two H six O two, तो सी का बारह होता है तो बारह इंटू दो, एच का एक होता है तो एक इंटू छह, ओ का सोलह होता है तो सोलह इंटू टू, बारह दूनी चौबीस, छह कम छह, सोलह दूनी बत्तीस, चौबीस छह तीस, तीस और बत्तीस होता है सिक्सटी टू ग्राम प्रति मोल। अगर मैं बात करूं कि इथाइलिन ग्लाइकॉल के मोलों की संख्या कितनी होगी, तो यहां पर लिखिए इथाइलिन ग्लाइकॉल की मोलों की संख्या।
क्या होगा? तो मोल बराबर हो जाएगा भाई एथाइलिन ग्लाइकॉल का क्या द्रव्यमान, तो यहां पर लिखिए, और नीचे आप लिखेंगे एथाइलिन ग्लाइकॉल का मोलर द्रव्यमान। अरे यार क्या लिख रहा हूं मैं, उसका पूरा नाम ही नहीं लिखा, नाराज हो जाएगा बेचारा। कोई डाउट? द्रव्यमान कितना है इसका? तो 20 है, और मोलर द्रव्यमान हमने देखा भैया आया बासठ। अब हम यहां पर जल के मोल निकालेंगे, तो यहां पर लिखेंगे जल के मोल। तो जल का पहले हमारे पास क्या होना चाहिए? मोलर द्रव्यमान। तो जल का मोलर द्रव्यमान हम जानते हैं भैया, कई बार निकाला है, फिर भी हम यहां निकाले ले रहे हैं भैया। जल होता है एच टू ओ, है ना, तो एच का कितना होता है एक, और ओ का होता है सोलह, तो सोलह सत्रह अठारह। ओके, अब हम बात करेंगे भाई कि जो जल है उसका मोलों की संख्या, तो जल के मोलों की संख्या का नहीं अच्छा लग रहा है ना, के अच्छा लगेगा। अरे भाई क्या हो रहा है, कैसे निकलेगा? जल का द्रव्यमान, जल का मोलर द्रव्यमान। तो जल का द्रव्यमान कितना है? तो जल का द्रव्यमान कहाँ है भाई? अस्सी है, और मोलर द्रव्यमान जल का कितना है? अठारह है। हमें क्या निकालना है? हमें निकालना है इथाइलिन ग्लाइकॉल के मोल प्रभाज, और कुछ तो निकालना नहीं है। तो यहां पर लिखेंगे इथाइलिन ग्लाइकॉल के मोल प्रभाज। अरे भाई क्या लिख रहा है यार, क्या हो गया इसमें <clears throat> के मोल प्रभाज कैसे आएगा? तो मैंने ये बताया था कि जो यहां पे लिखा होता है, क्या जो यहां पे लिखा होता है उसके मोल आपको ऊपर रखने हैं और नीचे क्या रखने हैं, इसके प्लस जो जो लोग उपस्थित उन सभी के मोल। यहां पर लिखेंगे इथाइलिन ग्लाइकॉल के मोल और नीचे आएगा भाई साहब आपका <clears throat> इथाइलिन ग्लाइकॉल का मोल प्लस जल के मोल, जल के मोल यहां पर लिखेंगे जल के मोल। ओके ओके, तो इथाइलिन ग्लाइकॉल के अगर हम मोल देखें तो वो है आपके बीस बटे बासठ, और यहां लिखेंगे तो यह आएगा आपका बीस बटे बासठ, और जल के मोल अपन ने देखे तो यह है आपके अस्सी बटे अठारह। इसको आप सॉल्व कर लीजिएगा, वही आपका आंसर होगा। तो अगर मैं इसे सॉल्व करता हूं तो यह आएगा आपका जीरो दशमलव तीन दो, जीरो दशमलव तीन दो, अठारह चौक बहत्तर, है ना, तो आएगा आपका फिर आठ जीरो, फिर अठारह चौक बहत्तर फिर से आएगा, है ना, फिर आठ जीरो, इस तरह से आएगा। अब आप इसे सॉल्व कर लेंगे ना, कोई दिक्कत तो है नहीं। चलिए मैं सॉल्व करके भी बता दे रहा हूं आपको। तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये आएगा आपका जीरो दशमलव जीरो छह सात दो, यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। ये क्वेश्चन आपका 2023 में आ चुका है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन पैटर्न सेम है, निकालना वही चीज है, है ना। तो आप लोग ट्राई कर सकते हैं, देख लीजिए, पढ़ लीजिए। उम्मीद करता हूं आपने ट्राई कर लिया होगा, है ना। पॉज करके ट्राई किया करो, ठीक है। चलिए <clears throat> बात करते हैं भारानुसार 30% ग्लिसरॉल के जलीय विलयन में ग्लिसरॉल के मोल अंश की गणना करनी है, ठीक है। तो आपको ये ट्राई करना था। चलिए हो गया इतना, कोई दिक्कत? चलिए अब हम इसे पढ़ाते हैं, चलिए करते हैं। तो बात करते हैं इसकी वैल्यू की। तो ये जो नाम लिखा हुआ है पहले उसको लिख लेते हैं, भारानुसार 30% ग्लिसरॉल, ठीक है। चलिए इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं, ठीक है। हिंदी में लिख दो। इसका पहले अपन को मतलब पता होना चाहिए, जैसे अपन ने पीछे पढ़ा था ना, सबसे पहले इसका मतलब लिखा था। इसका मतलब क्या था कि 20 ग्राम इथाइलिन डाई, इथाइलिन ग्लाइकॉल था, 80 ग्राम जल था। यहाँ 30% है तो इसका मतलब ये होगा कि 30 ग्राम हमारा क्या होगा, ग्लिसरॉल होगा। तो जल कितना होगा इसमें, जल होगा इसमें 70 ग्राम। अरे यार जल होगा इसमें कितना, 70 ग्राम। समझ में आया? आ ही गया होगा, ठीक है। चलिए अब ग्लिसरॉल से मजाक करते हैं भाई। ग्लिसरॉल का सूत्र तो यहां पर लिखेंगे ग्लिसरॉल का मोलर द्रव्यमान। तो अगर मैं ग्लिसरॉल के मोलर द्रव्यमान की चर्चा करूं तो कैसे निकलेगा, तो अपने को सूत्र बताना चाहिए C three H eight O three. तो सी के बारह होते हैं तो तीन इंटू बारह, एच एट तो एच का एक होता है तो एक इंटू आठ, और ओ थ्री तो थ्री इंटू कौन है भाई सोलह। चलो बारह ती छत्तीस, आठ एकम आठ, सोलह ती अड़तालीस, आठ आठ सोलह, सोलह छह बाईस, हासिल आई दो, तीन दो पाँच, पाँच चार नौ, तो बानवे ग्राम प्रति मोल ही आया इसका क्या मोलर द्रव्यमान। ठीक है, अब हमें बात करनी है भाई ग्लिसरॉल की मोलों की संख्या, तो यहाँ पर लिख लो। तो ग्लिसरॉल के मोल कैसे निकलेंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे ग्लिसरॉल का द्रव्यमान बटे ग्लिसरॉल का मोलर द्रव्यमान। ठीक है, तो ग्लिसरॉल का द्रव्यमान कितना है, तो यहाँ पर ग्लिसरॉल का द्रव्यमान है तीस और मोलर द्रव्यमान हमने निकाला तो आया आपका नाइन्टी टू, मात्रक आएगा आपका मोल। ठीक, ऐसे ही हम यहाँ पे जल से बात कर लेते हैं, और जल भाई ठीक हो, ऐसे नहीं करनी है बात, है ना। चलो तो यहाँ पर जल के लिए चर्चा करते हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे जल का मोलर द्रव्यमान, तो क्या है एच टू ओ है तो दो इंटू एक, ओ का सोलह, अठारह ग्राम प्रति मोल। अब तो याद हो गया होगा, ठीक है, याद नहीं हुआ तो कर लेना, है ना। और क्या ऑप्शन है, यहां पर लिखे जल के मोलों की संख्या। अरे यार, जल अच्छा नहीं लिखा, चलो कोई बात नहीं, जल के मोलों की संख्या। तो जल के मोल कैसे निकालेंगे, तो यहां पर लिखेंगे जल का द्रव्यमान अपॉन जल का मोलर द्रव्यमान। अगर मैं यहां पर देखूं भैया जल का द्रव्यमान कितना, तो जल का द्रव्यमान है कितना सत्तर, तो यहां पर लिख लो सत्तर, और मोलर द्रव्यमान कितना है अठारह। ठीक, अब हम बात करते हैं क्या निकालना है, हमको निकालना है ग्लिसरॉल का मोल प्रभाज या मोल अंश। तो यहाँ पे लिखिए ग्लिसरॉल का मोल अंश।
तो कैसे निकलेगा? तो यहां पर लिखें ग्लिसरॉल के मोलों की संख्या, अरे यार लिखिए क्या लिखेंगे, ग्लिसरॉल के मोलों की संख्या, अरे यार और नीचे लिखेंगे ग्लिसरॉल के मोलों की संख्या बटे जल की, सॉरी प्लस जल के मोलों की संख्या, ग्लिसरॉल के मोलों की संख्या प्लस अरे यार जल के मोलों की संख्या। तो ग्लिसरॉल के मोल अगर हम देखें तो ये है हमारा कितना, तीस बटे बानवे, तीस बटे बानवे, और ये हमारा सत्तर बटे अठारह। You will solve and you will get the answer. ठीक है, तो अगर मैं बात करूं तो ये आया आपका जीरो दशमलव तीन दो छह, जीरो दशमलव तीन दो छह, तीन दशमलव आठ आठ इस तरह से आएगा। ठीक है, इसे आप सॉल्व कर लीजिए, है ना, करिए। चलिए, तो ये आया आपका जीरो दशमलव जीरो सात सात। आप कहेंगे मात्रक लिख दो, है ना, तो मोल प्रभाज का कोई भी मात्रक नहीं होता, यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। चलिए अब हम बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। ये भी आपका 2023 में क्वेश्चन आया हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, थोड़ा अच्छे से देखिएगा ताकि आप अच्छे से इसे कर सकें। चलिए समझिएगा, मजा आ जाएगा समझने में। कह रहा है ग्लूकोज के जल में बने विलयन की सांद्रता 10% डब्ल्यू बटे डब्ल्यू है, मतलब भार अनुसार है। ठीक है, चलो पहले इस शब्द का मतलब लिख ले रहे हैं। ठीक है, तो ये हमारा ग्लूकोज का, एक सेकेंड मैं थोड़ा अच्छे से लिख लूं, ये हमारा ग्लूकोज का 10% डब्ल्यू बटे डब्ल्यू है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि हमारे पास भैया 10 ग्राम ग्लूकोज है और हमारे पास कितना है, 90 ग्राम जल है।
यहां तक कोई समस्या तो नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए आगे चर्चा करते हैं। इस विलयन का घनत्व तो इसने दे रखा है, यहाँ पर साइड में यूज कर लेंगे, बात की यूज कर लेंगे, ठीक है। आगे वो पूछ रहा है मोलरता ज्ञात करना है। सबसे पहले मोलरता, तो यहाँ पर लिखेंगे विलयन की मोलरता। तो यहाँ पर लिखो मोलरता का सूत्र क्या होता है। तो मोलरता के लिए हमने पढ़ा था कि हमारे पास कुछ होना चाहिए क्या, तो पहला बात है हमारे पास विलेय के मोलों की संख्या होनी चाहिए। तो यहाँ पर लिखेंगे विलेय के मोल बटे विलयन का आयतन लीटर में। अब समस्या तो ये है कि ये जो विलयन है हमारा, वो विलयन कितना है, विलयन हमारा 100 ग्राम है। This is not आयतन, this is called mass, है ना। तो हमें पहले निकालना है विलयन का आयतन। तो यहां पर निकालेंगे क्या, तो यहां पर लिखिए विलयन का आयतन, इंपॉर्टेंट है पहले, ये तो जरूरी है। तो यहां पर लिखेंगे विलयन का आयतन। अब आयतन बराबर क्या होता है, तो आयतन बराबर होता है द्रव्यमान बटे घनत्व। आप सोच रहे कहां कहां से फॉर्मूला निकाल के ला रहे हैं, है? क्लास नाइन्थ टेंथ में बहुत फॉर्मूले हैं इससे, है ना। नहीं पता तो अभी सीख लो भैया, घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन होता है, है ना। और ऐसे ही आयतन बराबर हो जाएगा द्रव्यमान बटे घनत्व। द्रव्यमान कितना है आपका 100 ग्राम और घनत्व कितना है 1.2। चलिए आप सॉल्व करेंगे तो ये आना चाहिए आपका तिरासी के समथिंग आएगा, तिरासी पॉइंट कुछ आएगा, ठीक है। चलिए मैं बताता हूँ कितना आएगा। ये आएगा आपका तिरासी दशमलव तीन तीन मिलीलीटर, ठीक है। लेकिन हमें विलयन का आयतन यहाँ निकालना पड़ता है लीटर में। समस्या समस्या की भाई बहुत ही दिक्कत है। चलो अब हम यहाँ पर देखेंगे विलयन का आयतन लीटर में, तो इसी को अगर हम लीटर में देखें तो यह जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो आठ तीन तीन लीटर। विलयन का आयतन तो आ गया। अब बचा हमारा विलेय के मोल, है ना। तो विलेय के मोल क्या कैसे निकालेंगे, तो ये हमारा ग्लूकोज है, ग्लूकोज का द्रव्यमान हमारे पास ये है। अब हम बात करेंगे ग्लूकोज का मोलर द्रव्यमान, तो यहाँ पर निकाल लो ग्लूकोज का। शानदार क्वेश्चन है भाई साहब, छोड़ना नहीं, अच्छे से देख लो। अब मोलर द्रव्यमान तब निकाल पाओगे जब आपको ग्लूकोज का सूत्र पता होगा, है ना। चलो तो ग्लूकोज का सूत्र होता है सी छह एच ट्वेल्व ओ छह। सी का अगर मैं बात करूं तो बारह लोग होते हैं, मतलब बारह होता है इसका वैल्यू, और छह हो गया। एच का एक होता है, ये बारह का बारह रहा, ठीक है। और ये कौन है, ओ, ओ का सोलह होता है, तो सोलह छक्का छियानवे। चलो बारछंग बहत्तर, पहाड़ी तो आते होंगे, प्राचीन काल में सीखे होंगे कक्षा दो में, है ना। प्लस बारह एकम बारह, सोलह छक्का छियानवे, बहत्तर और बारह होता है एट्टी फोर, और एट्टी फोर और नाइन्टी सिक्स हो जाएगा वन हंड्रेड एट्टी। मात्रक देखें तो हो जाएगा आपका ग्राम प्रति मोल। ओके, क्लियर इतना? चलिए, तो अगर मैं यहां पर देखूं कि विलेय के मोल कितने होंगे, तो विलेय कौन है आपका? ग्लूकोज। तो यहां पर लिखे ग्लूकोज के मोल। तो ग्लूकोज के अगर मैं मोल देखूं तो क्या कैसे निकलेगा इसका? तो विलेय के मोल होंगे तो आपका ग्लूकोज का मोल होगा, तो ग्लूकोज का द्रव्यमान बटे ग्लूकोज का मोलर द्रव्यमान, ग्लूकोज का द्रव्यमान बटे ग्लूकोज का मोलर द्रव्यमान। तो ग्लूकोज का अगर हम द्रव्यमान देखें तो भाई ग्लूकोज का द्रव्यमान कितना है, तो ये आपका 10 ग्राम, और मोलर द्रव्यमान कितना है तो 180 ग्राम प्रति मोल। ठीक है, तो इतने मोल आ गई एक बटे अठारह। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं है। तो ये आए आपके ग्लूकोज के मोल एक बटे अठारह। <clears throat> यहां पर निकालना अपने को मोलरता। मोलरता को इंग्लिश में बोलते हैं मोलैरिटी। थोड़ा थोड़ा इंग्लिश भी सीखते जाओ। विलेय के जो मोल है वो है आपके एक बटे अठारह, और आयतन लीटर में आया आपका जीरो दशमलव जीरो आठ तीन तीन। प्राचीन काल में मैथमेटिक्स पढ़ी होगी आपने, तो ये आपका ऐसे हो जाएगा। सॉल्व करिएगा, तो इसको हमने सॉल्व किया तो ये आया आपका zero point six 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 nine. इसे आप लिख सकते हैं जीरो पॉइंट सिक्स सेवन। मात्रक अगर हम देखें तो भाई इसका मात्रक हो जाएगा, क्या होगा मात्रक? तो ऊपर मोल है तो मोल लिख लो, और नीचे लीटर है तो लीटर लिख लो। तो इसकी मोलरता तो आ गई भैया, फर्स्ट पार्ट तो सॉल्व हो गया। ठीक है, अब हमें निकालना है मोललता। चलो मोललता निकालते हैं, कोई दिक्कत की बात थोड़ी ना है। चलो इसे अपन ऐसे थोड़ा सा बांट ले रहे हैं, तो यहां पर लिखेंगे मोललता। अगर हम मोललता देखूं तो वो कैसे निकलेगी, तो यहां पर लिखेंगे विलेय का, पहले सूत्र लिखोगे तो विलेय के मोलों की संख्या, तो यहां पर लिखेंगे विलेय के मोलों की संख्या, और नीचे रहेगा आपका विलायक का द्रव्यमान किलोग्राम में, किसका?
अरे यार, तो अगर हमने अभी देखा कि भाई विलेय के जो मोलों की संख्या है वो हम निकाल चुके हैं, कितनी निकाली थी, तो विलेय के मोलों की संख्या थी एक बटे अठारह। और विलायक का द्रव्यमान देखें तो वो किलोग्राम में कितना है, तो विलायक कहाँ है भाई, विलायक हमारा जल है और जल का द्रव्यमान 90 ग्राम है और किलोग्राम में अगर मैं देखूं तो ये आ जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो नौ किलोग्राम। लिख लें आप, ठीक। तो ये हो जाएगा आपका एक बटे अठारह इंटू जीरो दशमलव जीरो नौ, ठीक। अरे यार ओके, तो ये हो जाएगा आपका एक बटे अठारह नंबर एक सौ बासठ, दो अंक बाद दशमलव, ठीक। तो इसको अपन सॉल्व कर लेते हैं, तो ये आएगा भैया आपका जीरो दशमलव सिक्स वन सेवन। और मात्रक अगर हम देखें तो मोललता का मात्रक होता है आपका मोल प्रति kilogram. I hope you are understanding very well, है ना। तो अभी आपके दो पार्ट सॉल्व हुए, पहला पार्ट मोललता और दूसरा पार्ट मोललता। यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए, एक बार चेक कर लीजिए आप। अब अगली चीज बची है आपकी दोनों के प्रत्येक घटक का मोल फ्रैक्शन, ठीक है, यानी मोल प्रभाज निकालना है। अब मोल प्रभाज के लिए हमारे पास ग्लूकोज के भी मोल होने चाहिए और हमारे पास पानी के भी मोल होने चाहिए। ग्लूकोज के मोल तो हमने निकाल लिए थे भाई, ग्लूकोज के मोल कितने आ गए थे, एक बटे अठारह। अब हमें निकालना है पानी के मोल, ठीक है, ध्यान रखना। तो यहां लिखेंगे जल के मोल, मैं कलर चेंज कर दूं थोड़ा सा, चलिए लिखते हैं जल के मोलों की संख्या। तो जल के मोल, अब जल के मोल कैसे निकलेंगे, तो भैया जल के मोल निकलेंगे जल का द्रव्यमान बटे जल का मोलर द्रव्यमान। तो अगर हम बात करें कि भैया जल का द्रव्यमान कितना है, एट, जल का द्रव्यमान अगर मैं देखूं तो कितना है, जल का द्रव्यमान है आपका नब्बे, तो यहाँ पे लिखो नब्बे। और जल का मोलर द्रव्यमान कितना है, तो जल का मोलर द्रव्यमान होता है आपका अट्ठारह, पता है ना, क्योंकि जो जल है उसको आप क्या लिखते हैं, एच टू ओ, है ना। अगर मैं यहाँ पे जल का मोलर द्रव्यमान देखूं साइड में ऐसे निकाल के, तो जल जो होता है आपका, यहाँ पर लिख लो एच टू ओ का मोलर द्रव्यमान। तो जल का जो होता है दो इंटू एक ये हो जाएगा प्लस सोलह, सोलह सत्रह अठारह, तो ये हो जाएगा आपका अठारह ग्राम प्रति मोल। तो यहाँ पर लिखो आप अठारह, अठारह पंचे नब्बे, तो ये आएगा आपका पांच मोल। कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं। तो जल के मोल आ गए आपके कितने, पांच मोल। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब हम निकालेंगे मोल फ्रैक्शन। तो हम चर्चा करते हैं सबसे पहले कौन था, ग्लूकोज। तो यहाँ पर लिखते हैं ग्लूकोज का मोल प्रभाज। तो कैसे निकलेगा, तो ऊपर लिखेंगे ग्लूकोज के मोलों की संख्या और नीचे अगर हम देखें तो हुआ जाएगा ग्लूकोज के मोल प्लस जल के मोल। तो ग्लूकोज के मोल अगर मैं देखूं तो कितने निकले थे, एक बटे अठारह लिख लो यार, एक बटे अठारह लिख लो, और ये हो जाएगा आपका एक बटे अठारह और जल के मोल आए थे पांच। सॉल्व करते हैं इसे। चलो एक बटे अठारह की पहले वैल्यू निकाल लो, यहाँ पे अठारह का पहले भाग दे दो एक में, अठारह पंचे नब्बे, फिर अठारह पंचे नब्बे, ऐसे चलता रहेगा एंड सो ऑन। ठीक, तो आ जाएगा आपका जीरो दशमलव, ओ भाई साहब क्या लिख रहा हूं मैं, जीरो दशमलव जीरो पाँच पाँच, और ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो पाँच पाँच प्लस आ, ये पाँच का तो पाँच ही रहेगा। अगर मैं इसे देखूं तो ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो पाँच पाँच और नीचे हो जाएगा आपका पाँच दशमलव पाँच पाँच। अरे नहीं भाई, पाँच दशमलव जीरो पाँच पाँच। अब हम इसे सॉल्व करते हैं थोड़ा सा, तो ये आएगा आपका जीरो दशमलव जीरो एक। मात्रक क्या लिखूं, मात्रक होते नहीं है मोल प्रभाज का, ठीक है। <clears throat> तो ग्लूकोज का मोल प्रभाज या ग्लूकोज का मोल अंश यहाँ पे लिख सकते हैं आप, ग्लूकोज का मोल प्रभाज। इसका दूसरा नाम क्या है, मोल अंश भी नाम है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना।
तो है आपका जीरो दशमलव एक, जीरो एक, ठीक है। अब हमें निकालना है जल का मोल प्रभाज। अब देखो किसी विलयन में अगर दो लोग उपस्थित हैं, कितने दो लोग उपस्थित हैं, अगर हमारे पास एक का मोल प्रभाज है, ठीक है, तो दूसरे का मोल प्रभाज निकालने के लिए कुछ नहीं करना, एक से घटा देना है, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे आप जल का मोल प्रभाज, तो आपको कुछ नहीं करना, यहाँ लिखेंगे वन माइनस ग्लूकोज का मोल प्रभाज, ठीक है। तो वन का आपका वन रहेगा और ग्लूकोज का मोल प्रभाज कितना है, जीरो दशमलव जीरो एक। मात्रक क्या लिखूं, कुछ नहीं, मात्रक नहीं लिखना, ठीक है, ये मात्रक विहीन राशि है। कोई डाउट, कोई डाउट भी हो तो कोई दिक्कत नहीं, आप आराम से नीचे लिखिए, वी विल रिप्लाई, ठीक है। <clears throat> चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, ठीक है। आप देख सकते हैं बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दो बार आ चुका है बोर्ड एग्जाम में, एक बार 2023 में आया है, एक बार 2017 में आया है, ठीक है। चलिए दो द्रवों ए तथा बी के वाष्प दाब 80 एम और 60 एम है, ए के 3 मोल और बी के 2 मोल मिलाने पर प्राप्त विलयन का कुल वाष्प दाब क्या होगा, ठीक है। तो <clears throat> चलिए शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। देखो बेटा ऐसा होगा कि सबसे पहले हम ए के आ, मोल प्रभाज की गणना कर ले रहे हैं, बी के मोल प्रभाज की गणना कर ले रहे हैं, और फिर अपन कुल वाष्प दाब के लिए राउल्ट का लॉ लगा देंगे और बड़े आराम से आ जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहां पर लिखेंगे ए का मोल प्रभाज। अगर मैं मोल प्रभाज को देखूं तो इस तरह से आप रिप्रेजेंट भी करते हैं, तो क्या हो जाएगा भैया, ए के मोलों की संख्या और नीचे हो जाएंगे ए के मोल प्लस बी के मोल। ओके चलिए तो मोल प्रभाज देखते हैं भैया ए का। तो ए के मोलों की संख्या कितनी है, तीन मोल, ओके। और बी के मोल कितने हैं, तो बी के हैं दो, ओके। चलिए अब हम बात करेंगे बी का मोल प्रभाज।
ये कैसे निकालेंगे, तो यहाँ लिखेंगे बी के मोलों की संख्या बटे बी के मोल प्लस ए के मोल। रिप्रेजेंट आप जानते हैं वैसे करते हैं, ऐसे और बी लगा दो, तो you will find that B के मोल कितने थे, दो, और ये हो जाएगा दो प्लस तीन पांच, ठीक है। कौन सा अक्षर लिख दिया भाई, चलो जीरो दशमलव चार, ठीक है। अब हमें निकालना है कुल वाष्प दाब, तो आप लिखेंगे प्राप्त विलयन का कुल वाष्प दाब बराबर क्या आएगा आपका, पी ए और पी बी। ओके, अगर मैं बात करूं कि जो ए पर जो वाष्प दाब है वो कितना है और बी पर कितना, तो ए पर भैया अस्सी है और बी पर साठ है, तो यहाँ लिखेंगे अस्सी और ए का कितना चल रहा है भाई मोल प्रभास, तो जीरो दशमलव छह, बी का कितना है साठ और मोल प्रभास जीरो दशमलव चार, आठ छंग अड़तालीस और छह चौको चौबीस, I think seventy two, this is your answer. तो यहां पर आप लिख सकते हैं सेवेंटी टू एम एम, ये आपका उत्तर हो गया, ठीक है। आ, ये किसका नियम है, तो यहां पर लिख सकते हैं राउल्ट के नियम से, इंग्लिश नहीं भाई हिंदी लिखो, राउल्ट के नियम से, राउल्ट के नियम से। ओके, तो ये आएगा बहत्तर एम एम। या एक सेकंड ऐसे लगा लो थोड़ा अच्छा लगेगा, कोई दिक्कत तो है नहीं। चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब हम शुरू करते हैं अपना दसवां क्वेश्चन। ये आपका न्यूमेरिकल का दसवां क्वेश्चन है और इसकी अगर हम बात करें तो ये आपका पिछले साल आ चुका है। तो चलिए अब हम इसकी बात करते हैं, अच्छे से पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। देखिएगा, एक अवाष्पशील विलेय पदार्थ है जिसका आणविक द्रव्यमान उसने कहा है भैया चालीस ग्राम प्रति मोल। ओके, क्या दे रखा है, अवाष्पशील जो हमारा विलेय पदार्थ है उसका आणविक द्रव्यमान दिया है हमको चालीस ग्राम प्रति मोल। हम इसे स्मॉल एम से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये हमारा विलेय है और ये कितना है आपका चालीस ग्राम प्रति मोल। ओके, आगे आपसे कह रहा है उस द्रव्यमान की गणना करना है, मतलब इसके विलेय के द्रव्यमान की अपने को क्या करनी है, गणना करनी है। आगे लिखते हैं, जिसके 114 ग्राम ऑक्टेन यानी विलायक जो है हमारा, उसकी जो वैल्यू है वो कितनी है आपकी 114 ग्राम, यानी W कैपिटल W की वैल्यू जो है हमारी वो कितनी है 14 ग्राम, 114 ग्राम। ओके, ऑक्टेन है हमारा, तो ऑक्टेन का हम सूत्र जानते हैं, नहीं जानते हैं तो जान जाएंगे अभी अपन। ऑक्टेन क्या होता है, तो ऑक्टेन के बारे में मैं बताऊं आपको कि जब अपन प्राचीन काल में अपन हाइड्रोकार्बन पढ़ा करते थे क्लास नाइन्थ टेंथ में, तब वहां पर इनका जिक्र हुआ था, methane, ethane, propane, butane, pentane, hexane, heptane और ऑक्टेन, ठीक है। तो ऑक्टेन आपका आठवें नंबर पे आएगा, तो इसका जो सूत्र होगा वो होता है आपका सी आठ और एच की वैल्यू क्या हो जाएगी, दो इंटू आठ प्लस दो, अर्थात सी आठ एच अट्ठारह, अठारह ही होगा ना, आठ दूनी सोलह, सोलह सत्रह अठारह, ओके। अगर मैं इसका आणविक द्रव्यमान निकालूं या मोलर द्रव्यमान निकालूं तो वो कैसा आएगा, तो ये हो जाएगा आपका बारह मल्टीप्लाइड बाई आठ, ये हो जाएगा अट्ठारह मल्टीप्लाइड बाई एक, ओके। बारह अट्ठे छियानवे हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका अठारह, और छियानवे और अठारह क्या होता है, आठ छः चौदह, हासिल आई एक, नौ एक दस और दस एक ग्यारह, तो एक सौ चौदह ग्राम प्रति मोल ये क्या आया भैया आपका, तो ये आया आपका आणविक द्रव्यमान ऑफ ईथेन, सॉरी ऑक्टेन। तो अगर मैं कैपिटल एम की बात करूं तो वो आया हमारा एक सौ चौदह ग्राम प्रति मोल। अच्छे समझना, बहुत ही सुंदर क्वेश्चन है, ठीक है। देखो अभी अपन पढ़ रहे थे थ्योरी वाले पोर्शन में, तो थ्योरी वाले पोर्शन में मैंने बताया हुआ था कि राउल्ट का जो आपका नियम है वो क्या कहता है, ठीक है। तो राउल्ट का नियम आपसे कहता है कि वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन विलेय के मोल प्रभाज के बराबर होता है, ठीक है। क्लियर इतना? आ रही बात समझ में? रिलेटिव लोअरिंग प्रेशर जो आपका होता है वो किसके बराबर होता है, वो हो जाएगा आपका विलेय के मोल प्रभाज के बराबर, ठीक है। चलिए, तो अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो यहाँ पर राउल्ट का नियम लगेगा, तो यहाँ पर लिखेंगे राउल्ट के नियम से। कलर चेंज कर दूं क्या? लोग कलर चेंज कर देते हैं। यहाँ पर लिखेंगे राउल्ट के नियम से, तो जो वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन होगा वो आपका विलेय के मोल प्रभाज के बराबर होगा, ठीक है। तो अगर मैं वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन की बात करूं तो कैसे आएगा, तो ये होता है आपका P minus P S upon P, यही पढ़ा है मैंने। It will equal to the विलेय का मोल प्रभाज। अब आप मैं यहाँ पर बताऊं विलेय का अगर मैं मोल प्रभाज बताऊं तो यहाँ पर मैं यहाँ पर ऐसे करके छोटा सा डिब्बा करके निकाले ले रहा हूं, ठीक है। विलेय का अगर मैं मोल प्रभाज की चर्चा करूं, किसकी, विलेय के मोल प्रभाज की, किसकी, विलेय का मोल प्रभाज, मोल फ्रैक्शन।
कैसे निकालते हैं? तो नंबर ऑफ मोल्स ऑफ विलेय बटे number of moles of विलेय plus number of moles of विलायक। लेकिन अगर हम देखें यहाँ पर तो यहाँ पर जो है विलेय जो है वो बहुत ही कम घुला हुआ है इन कंपैरिजन टू विलायक, ठीक है। तो अगर हम इसे देखें अच्छे से तो ये आपका कुल मिला के ये नीचे वाले को हम निगलेक्ट कर दे रहे हैं, ठीक, कुछ ऐसा आएगा। अब विलेय की अगर हम मोलों की बात करें तो विलेय का मोल कैसे निकालता है? तो विलेय का मोल निकलता है द्रव्यमान बटे मोलर द्रव्यमान। ऐसे ही विलायक का मोल निकलेगा तो क्या हो जाएगा? द्रव्यमान बटे मोलर द्रव्यमान, तो आपका ऊपर पहुंच जाएगा, ठीक है। तो ये आपका ऐसे हो जाएगा, तो ये आपका बराबर हो जाएगा छोटा डब्लू इंटू बड़ा एम बटे छोटा एम इंटू बड़ा डब्लू। अपने को निकालना है भैया छोटा डब्लू क्या है, है ना, P minus P H upon P, ठीक है। अब इसके बारे में चर्चा करते हैं। उसने कहा कि भाई साहब जैसे ही हम इसे डालते हैं तो उसके जो वाष्प दाब में है वो कितनी कमी हो जाती है, तो वाष्प दाब में 80% तक की कमी हो जाती है, ठीक है। यानी वाष्प दाब अगर मैं पहले बात करूं तो पहले वाष्प दाब कितना था, तो पहले जो वाष्प दाब होगा वो आपका मान ले रहे हैं 100 होगा, ठीक है। अब उसका जो है कमी कितनी हो जा रही है, तो कमी आपकी कितनी हो जा रही है 80%। तो 80% का मतलब जैसे ही हमने डाला तो भैया कमी हो गई आपकी 80%, तो आप कितना कमी होगी, 80% कमी हो गई। तो बचा कितना, तो P minus P S बचेगा, तो ये आपका बचेगा कितना भाई, 20 बचेगा, है ना। तो यहां पर आप लिखेंगे कि 20 अपॉन 100, 20 समझ में आ रहा है ना, नहीं आ रहा, आ गया होगा वैसे, सब समझदार है। छोटा डब्ल्यू कितना है तो वो अपने को निकालना है, बड़ा एम कितना है तो वो है हमारा 144, यही है ना भाई, हाँ यही है, ठीक है। और अगर हम बात करें, ये हमारा बड़ा एम, ठीक है, अगर हम बात करें कि भाई छोटा एम कितना है तो छोटा एम है हमारा कितना है भाई, 40 है, 40 लिख लो। और अगर हम बात करें कि बड़ा डब्ल्यू कितना है तो बड़ा डब्ल्यू कितना है भाई, अ, बड़ा डब्ल्यू 114 है। तो आप यहाँ पर देखेंगे 114 से 114 कैंसिल, और इससे ये कैंसिल, दो पंचे दस तो 5 आया यहाँ पर, ठीक है, पनावटी 40 तो 8 आया यहाँ पर। तो अगर मैं छोटा डब्ल्यू की बात करूं तो ये आया आपका 8 ग्राम। तो जो हमारा विलेय घुला था उसका अगर हम द्रव्यमान की चर्चा करें कि भाई हमारा जो विलेय है वो कितने द्रव्यमान पे घुला हुआ था, तो वो हमारा आएगा 8 gram. Is that clear to you? उम्मीद करता हूं आपको ये समझ में आया होगा, ठीक है। अगर इससे रिलेटेड कोई भी आपके पास डाउट है तो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर आप पूछ सकते हैं। चलिए अब हम आगे चलते हैं। चलिए सेम टू सेम ऐसे ही अपन दूसरा क्वेश्चन ले लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 11 पढ़ेंगे आप। 293 केल्विन ताप पर जल का वाष्प दाब 17.535 एम एम एच जी है। यदि 25 ग्राम ग्लूकोज को हम 450 ग्राम जल में घोलते हैं तो इसी ताप पर, इसी ताप मतलब समझ रहे हैं बात आप, इसी ताप का मतलब यह है कि भाई 293 केल्विन ताप, ठीक है, पर अपने को क्या करना है, विलयन का वाष्प दाब निकालना है। Is that clear to you? Please try the question. आपने क्वेश्चन ट्राई कर लिया होगा, है ना। क्वेश्चन ट्राई आप क्या करें, कैसे, वीडियो को पॉज करके ये सेम टू सेम पिछले जैसा क्वेश्चन है, आपको ट्राई करना चाहिए इसको, तो वीडियो को पॉज करके आप ट्राई करिएगा। चलिए, दो सौ तिरानवे केल्विन ताप पर जल का वाष्पदाब इतना दे रखा है, तो ये हमारा जो वाष्पदाब दे रखा है ना, this is pure जल का वाष्पदाब है ना। तो अगर मैं बात करूं तो ये हमारा पी है, है ना, तो कितना है आपका सत्रह दशमलव पांच तीन पांच, लिख लो। ओके, आगे आपसे कह रहा है पच्चीस ग्राम ग्लूकोज को हम घोल रहे हैं, ग्लूकोज को घोल रहे हैं, it means glucose is विलेय, मतलब सॉल्यूट है, सॉल्यूट मतलब छोटा वाला व्यक्ति, तो ये हमारा छोटा डब्ल्यू है कितना पच्चीस ग्राम। घोल कितने में रहे हैं, तो घोल रहे हैं भैया हम साढ़े चार सौ ग्राम में, तो जल में घोल रहे हैं तो जल यानी हमारा विलायक है, तो कैपिटल डब्ल्यू हो जाएगा आपका साढ़े चार सौ gram. Okay, is that clear to you? अब हमारा काम यह है कि भाई हमें क्या निकालना है, ग्लूकोज का मोलर मास निकालना है, आणविक द्रव्यमान निकालना है जिसे हम छोटा एम बोलते हैं, और जल का आणविक द्रव्यमान निकालना है जिसे हम बड़ा एम बोलेंगे, क्योंकि जल हमारा विलायक है, ग्लूकोज हमारा विलेय है। ठीक है, चलिए तो let's start. यहाँ पर लिखेंगे ग्लूकोज का आणविक द्रव्यमान। आ, पता होना चाहिए आपको वैसे तो, अगर आपको पता नहीं है तो थोड़ा सा दिक्कत चल रही है भाई साहब, सूत्र याद करिए, है ना। ग्लूकोज का आणविक द्रव्यमान, तो पहले तो अपने को ग्लूकोज का सूत्र ही पता हुआ है ना, तो ग्लूकोज का सूत्र अगर मैं बात करूं तो वो होता है आपका सी छह, मैं यहाँ पे सूत्र लिख दे रहा हूं, ग्लूकोज का सूत्र होता है सी छह एच बारह ओ छह, ऐसे ही होता है कुछ, है ना, समझदार हैं आप तो। यहाँ पर आप लिखेंगे तो सी की वैल्यू कितनी होती है बारह, तो बारह होती है, कितने लोग हैं छह लोग हैं। ओके, एच की वैल्यू कितनी होती है तो एक होती है, कितने लोग हैं बारह लोग हैं। ओके, और ओ की वैल्यू कितनी होती है तो ओ होता है आपका कितना सोलह, और कितने लोग हैं छह लोग हैं। ओके, बारह छक्का क्या होता है बारह छंग बहत्तर, सेवेंटी टू, बारह एकम बारह और सोलह छक्का छियानवे, बहत्तर और बारह होता है आपका चौरासी, और चौरासी और छियानवे हो जाएगा आपका वन हंड्रेड एट्टी। तो ये हो गया आपका ग्लूकोज का मोलर द्रव्यमान, या आप इसी को कह देते हैं आणविक द्रव्यमान। यानी ये है आपका छोटा एम, क्या है आपका ये छोटा एम। आ रही बात समझ में? चलिए अब हम बात करते हैं अपन बड़े एम के पास। तो बड़ा एम कौन होगा जल। यहां पर लिखेंगे जल का आणविक द्रव्यमान। देखो मैं एक बार आपको बता दूं कि भाई केमिस्ट्री के जो न्यूमेरिकल हैं बहुत मस्त न्यूमेरिकल होते हैं, है ना। आप केवल फॉर्मूला पता कर लो, उनमें दिमाग लगाना ही नहीं है, सीधे सीधे आप पुट करिए आंसर लाइए, कोई दिक्कत ही नहीं है, है ना। तो आप इन्हें क्या है छोड़िएगा मत, ग्यारह बारह नंबर के न्यूमेरिकल आते हैं, ठीक है। तो जल का आणविक द्रव्यमान, जल का सूत्र क्या होता है, तो जल आपका एच टू होता है। अभी तक तो याद हो गया होगा ना, जल का आणविक द्रव्यमान अठारह होता है। चलो मैं फिर भी निकाल दे रहा हूँ, दो लोग हैं, हाइड्रोजन एक होता है, सोलह, सोलह दो क्या हो गया भैया अठारह। यहां आप लिख लीजिए ग्राम प्रति मोल। तो ये अगर मैं बात करूं तो दिस इज कैपिटल एम. अब बार बार सूत्र लिखने की जरूरत है नहीं, मैंने पिछले बार आपको समझाया भी था कि कैसे आपको सूत्र दिखाया था आपको निकाल के। तो ये आपका सूत्र यहाँ पर लिखना, यहाँ पर आप लिखेंगे अकॉर्डिंग टू राउल्ट्स लॉ। तो यहाँ पर लिखेंगे let us change my pen, चलो लिखते हैं यहाँ पे लिखेंगे राउल्ट के नियम से, अकॉर्डिंग टू राउल्ट्स लॉ। क्या कहता है राउल्ट का नियम? वाष्प दाब में आपेक्षिक अवनमन विलेय के मोल प्रभाज के बराबर होता है। तो वाष्प दाब का आपेक्षिक अवनमन क्या हो जाएगा? P minus P, अरे भाई P minus P S upon P, this will equal to the विलेय का मूल प्रभाज। अब विलेय का मूल प्रभाज अपन ने पता कर रहा था, क्या आया था आपका, यहाँ पर देख लो भाई, दोबारा देख लो क्या आया था, छोटा W अपॉन छोटा m इंटू बड़ा M upon बड़ा W। तो छोटा W अपॉन छोटा m इंटू बड़ा M upon बड़ा W, सभी की वैल्यू है, एक वैल्यू नहीं है, वही वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो क्या कह रहा है भाई, शुद्ध जल का जो है हमारे पास दिया है सत्रह दशमलव पांच तीन पांच, यहाँ लिख दो आप सत्रह दशमलव पांच तीन पांच, पी एस आपका पी एस रहेगा बटे में पी, यानी आपका सत्रह दशमलव पांच तीन पांच है तो सत्रह दशमलव पांच तीन पांच लिखिएगा, ओके। और छोटा डब्ल्यू कितना है, तो छोटा डब्ल्यू कहाँ है आपका, तो छोटा डब्ल्यू भाई ये है आपका पच्चीस ग्राम। छोटा एम कहाँ है, तो छोटा एम है आपका एक सौ अस्सी, तो यहाँ पर आप एक सौ अस्सी लिखेंगे, ओके। और अगर मैं बात करूं बड़ा एम कितना है, तो बड़ा एम कितना है भाई, कहाँ है बड़ा एम, बड़ा एम है आपका अठारह, अठारह, ओके। बड़ा डब्ल्यू अगर मैं देखूं तो कितना है, तो वो है आपका साढ़े चार सौ, कोई दिक्कत नहीं, अठारह धाम एक सौ अस्सी, है ना, ऐसे कट जाएगा। पांच से काटो, है ना, पच्चीस चौको सौ, तो यहाँ पर आएगा टोटल चार, है ना। तो अगर मैं यहाँ पे इसे भाग वाग दे दूं तो ये हो जाएगा आपका, इसका अलग अलग भाग दे दो एक, और ये हो जाएगा आपका पी एस बटे सत्रह दशमलव पाँच तीन पाँच। आप सोच रहे होंगे ये ऐसे कैसे लिख दिया, है ना, चार ही आएगा, देखो कैसे आएगा। चलो आगे बात करते हैं, मतलब यहाँ चार आएगा, ये पैंतालीस रहेगा, नहीं आया समझ में? चलो मैं आपको बता दे रहा हूँ। चलो मैं आपको हल करके ही दिखाई दे रहा हूँ, आप क्यों टेंशन ले रहे हैं। छोटा डब्ल्यू कितना है आपका पच्चीस, छोटा एम कितना है आपका एक सौ अस्सी, बड़ा बड़ा एम कितना है आपका, तो बड़ा एम है आपका अट्ठारह, और छोटा बड़ा डब्ल्यू कितना है तो साढ़े चार सौ। चलो तो अठारह धाम एक सौ अस्सी सौ आया यहाँ दस, ये आएगा आपका दो और ये आएगा आपका पाँच, क्या कि पाँच से काटा, ठीक है, पाँच को फिर काटो तो ये आएगा आपका नब्बे, बताया था ना एक सौ अस्सी आएगा, नीचे चार इंटू एक पैंतालीस तो बच रहा था, ठीक है। चलो तो यहाँ पर आप बात करेंगे वन अपॉन नब्बे दूनी एक सौ अस्सी। अब तो दिक्कत होगी नहीं भाई साहब, नहीं होगी दिक्कत, इसे वहां ले जाइए, इसे यहाँ ले जाइए, तो you will get P S upon सत्रह दशमलव पाँच तीन पाँच equal to the one minus one upon one eighty. हाँ भाई मजा आ गया। अब हम बात करते हैं पी एस अपॉन सत्रह दशमलव पाँच तीन पाँच इक्वल टू the, ये आएगा आपका one hundred seventy nine upon one eighty. अब नहीं पूछना ये कैसे आया, ठीक है, हाँ अरे भाई भिन्न है वो, अब भिन्न को जब आप हल करेंगे तो ऐसे ही आएगा। चलो आगे चलते हैं। अरे यार चलो यहाँ पे ऐसे करके लिख लेते हैं, ये छोटा छोटा से। चलो अब हम बात करते हैं पीएस अपने को निकालना है, तो पीएस यानी सॉल्यूशन का, यानी कि विलयन का जो वाष्प दाब आएगा ये आएगा आपका one hundred seventy nine upon one hundred eighty multiplied by seventeen point five three five, ठीक है। अब आप इसे जोड़ घटा, अब आप इनका गुणा भाग कर लीजिए, जो आपका आएगा वही आपका आंसर होगा। चलिए मैं आपका गुणा भाग करके लिखे दे रहा हूं। Then you will find P S equal to सत्रह दशमलव चार तीन सात M M H G. This is your answer.
क्लियर? क्लियर ना? चलिए आगे चलते हैं। तो ये वाला क्वेश्चन आप देखेंगे, गन्ने की शक्कर के 1.17 ग्राम को 25 ग्राम जल में घोलने पर विलायक का क्वथनांक 0.017 डिग्री सेल्सियस बढ़ जाता है। विलायक का अणुक उन्नयन स्थिरांक निकालना है और शक्कर का अणुभार अपने को क्या है दे रखा है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं तो ये क्वेश्चन किससे रिलेटेड है, तो ये क्वेश्चन रिलेटेड है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी से, मतलब अणुसंख्य गुणधर्म से। मतलब अब अणुसंख्य गुणधर्म भी चार प्रकार के होते हैं, उनमें से भैया कौन से, से ये रिलेटेड है, है ना, तो ये रिलेटेड है क्वथनांक के उन्नयन से, ठीक है। अब क्वथनांक के उन्नयन का हमको सूत्र पता होना चाहिए, है ना। जब हमको सूत्र पता होगा तब हम कुछ कर पाएंगे, अन्यथा हम कुछ नहीं कर पाएंगे, यही बात है ना। तो पहले हम सूत्र निकालने का प्रयास करेंगे, ठीक है। हालांकि सूत्र आपको याद करना चाहिए, है ना। अगर आपको सूत्र याद है तो बहुत अच्छी बात है, है ना। अगर नहीं याद है तो मैं आपको यहाँ निकालना बताता हूँ, ठीक है। और ये मेरा अंतिम बार प्रयास होगा आपको निकालना बताने का। अब मैं डायरेक्ट इसके बाद सूत्र लिखूंगा, ठीक है। आप यहाँ पर देखेंगे कैसे अपन सूत्र निकालते हैं। देखो, अगर हम बात करें कि क्वथनांक का उन्नयन अगर होता है तो ये आपका जो है डेल्टा टीबी जो होता है आपका, ये आपका समानुपाती होता है मोललता के, ठीक है। मैं यहाँ आपको सूत्र निकाल के बता रहा हूं, हाँ यहाँ पे साइड में कर लेते हैं, चलो ठीक है। अब अगर हम इसे हटा दें समानुपाती का चिन्ह, तो एक भैया नियतांक आता है और वो होता है हमारा केबी, ठीक है। इसे बोलते हैं मोलल उन्नयन स्थिरांक, ठीक है। और ये हो जाएगा आपका इंटू मोललता। अब मोललता का सूत्र अपन प्राचीन काल से पढ़ते आ रहे हैं भाई, क्या होता है मोललता का सूत्र? तो मोललता का सूत्र होता है आपका विलेय के मोलों की संख्या, अच्छे से देख लो भैया, इसके बाद मैं बताऊंगा नहीं कैसे निकालते हैं, ठीक है, ध्यान लगा के देखो, बटे विलायक का द्रव्यमान किलोग्राम में, ठीक है। अब यहां पर जो विलायक का द्रव्यमान है वो ग्राम में है, तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो ये आपका केबी हो जाएगा। और मोल कैसे निकालते हैं, तो मोल निकालते हैं मास अपॉन मोलर मास, यानी छोटा डब्ल्यू और ये हो जाएगा छोटा डब्ल्यू के साथ एम, नीचे लिख दूं, ओके ओके। अब हम बात करते हैं विलायक का द्रव्यमान। तो विलायक का द्रव्यमान क्या होता है आपका कैपिटल डब्ल्यू, मतलब बड़ा चीज है, लेकिन ये किलोग्राम में है, है ना, हमारे पास ग्राम में दे रखा है, तो अपन क्या करेंगे भैया 1000 से इसमें भाग देंगे, यही होगा और क्या होगा। तो यहां से अगर मैं देखूं तो ये आ जाएगा हमारा डेल्टा टी भी इक्वल टू 1000 into K B into छोटा डब्लू अपॉन बड़ा डब्लू इंटू छोटा M. Is this clear to you? यहां पर साइड में हम प्रतीकों के चिन्ह लिखे दे रहे हैं कि भाई साहब ये डेल्टा टीबी क्या है, तो डेल्टा टीबी है आपका क्वथनांक का उन्नयन। आप सोच रहे हो सवाल क्यों नहीं लगा रहे भाई, सवाल से पहले अपने को फॉर्मूला भी तो पता होना चाहिए कैसे निकालते हैं क्वथनांक का उन्नयन। ठीक, थ्योरी में मैंने पढ़ाया कैसे निकालते हैं फॉर्मूला, ठीक है। चलो छोटा एम क्या है, तो छोटा एम है आपका जो अपन ने घोला है विलेय, उसका मोलर मास, यहाँ पर लिखेंगे विलेय का अणुभार, या आप इसे कह दीजिए मोलर द्रव्यमान। आगे मैं बात करूं और कौन बचा भाई, केबी बचा। केबी को बोलेंगे मोलल उन्नयन स्थिरांक। ए भाई दूसरों की सीमा में प्रवेश मत करो। चलो आगे चलते हैं। और कौन बचा भाई, केबी हो गया, छोटा डब्ल्यू बचा है। छोटा डब्ल्यू एच क्या है भाई, छोटा डब्ल्यू, छोटा डब्ल्यू मीन्स ये है आपका आ, जो विलेय होता है, यहाँ पर लिखेंगे विलेय, विलेय का द्रव्यमान। ओके, अगर मैं बात करूं भैया बड़ा डब्ल्यू क्या है, तो बड़ा डब्ल्यू की अगर हम बात करते हैं भाई, तो बड़ा डब्ल्यू है आपका विलायक का द्रव्यमान। अब ये ग्राम में चलेगा, ठीक है, क्योंकि हम किलोग्राम में अपन हम्म is that clear to you? कोई डाउट, कोई समस्या? अब अपने को क्या चाहिए, अपने को चाहिए आणुक उन्नयन स्थिरांक। ये क्या है भाई, अपन तो मोलल उन्नयन स्थिरांक जानते हैं, पहले मोलल निकाल लेते हैं, बाद के आणुक से चर्चा करेंगे, ठीक है। अगर मैं यहां से केबी की बात करूं तो ये आ जाएगा आपका केबी इक्वल टू छोटा एम बड़ा डब्ल्यू डेल्टा टीबी बटे एक हजार और कौन है भाई, छोटा डब्ल्यू, रख दो वैल्यू। तो यहां से केबी कितना आ जाएगा आपका, एम का कितना वैल्यू है, तो छोटा एम का जो वैल्यू है आपका विलेय का अणुभार है। तो भाई विलेय कौन है इनमें से, तो वो कह रहा है आपका गन्ने की शक्कर, यानी ये आपका विलेय है, है ना, तो गन्ने की शक्कर ये आपका विलेय है, तो गन्ने की शक्कर का जो आपका अणुभार है वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका तीन सौ बयालीस। मैं यहाँ पे सबकी वैल्यू लिखे दे रहा हूँ। गन्ने की शक्कर यानी आपका विलेय है, तो इसकी वैल्यू है आपकी तीन सौ बयालीस। ओके, मात्रा के लिए ग्राम प्रति मोल। आगे अगर मैं बात करूं भाई कि एक दशमलव एक सात ग्राम, तो ये आपका गन्ना की शक्कर का द्रव्यमान है, तो ये हो जाएगा आपका छोटा डब्ल्यू एक दशमलव एक सात ग्राम।
आगे अगर हम चर्चा करें तो 25 ग्राम जल में घोल रहे हैं तो ये हमारा क्या है, कैपिटल डब्ल्यू। समझ में आ रहा है ना, राइटिंग अच्छी आ रही है? हाँ चलो आगे। <clears throat> अब और क्या बचा भाई, और बचा हमारा delta TB, this is 0.017। अब हम वैल्यू रखेंगे एक एक करके, ध्यान दीजिएगा। छोटा एम की वैल्यू कितनी है, 342 रखिएगा यहाँ पे। बड़ा डब्ल्यू कितना है तो 25 लिखिए यहाँ पे। डेल्टा टीबी कितना है, 0.017। ओके, 1000 का आपका 1000 रहेगा। और छोटा डब्ल्यू कितना है भाई, छोटा डब्ल्यू है आपका, छोटा डब्ल्यू कौन है भाई, छोटा डब्ल्यू है आपका 1.17। अगर हम मात्रक की चर्चा करें भाई, मात्रक कैसे निकालेंगे, तो इन दोनों का मात्रक तो सेम है, इनकी कहानी तो अपन खत्म ही मानते हैं। ये एम कौन है भाई, एम है आपका मोल प्रति ग्राम है ना, सॉरी ग्राम प्रति मोल, तो ग्राम प्रति मोल हो जाएगा, अब हो जाएगा आपका डिग्री सेल्सियस है ना। तो आप इसका मात्रक अगर हम बात करें तो ग्राम प्रति मोल है ना, और यहां पर आ जाएगा डिग्री सेल्सियस, ठीक है, प्रति मोलल डिग्री सेल्सियस लिख लो, है ना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलो आगे चलते हैं। अब आप इसे सॉल्व करिएगा। तो अगर हम बात करें यहाँ पर, एक सेकंड रुको रुको, अगर हम इसके मात्रक की चर्चा करें तो यहाँ पे देखो W से W कैंसिल, तो ये वाला मात्रक तो अपन गिनेंगे नहीं, M का मात्रक क्या हो जाएगा, ग्राम प्रति मोल, है ना। लेकिन यहाँ पे जो सिस्टम चल रहा है वो किलोग्राम वाला चल रहा है, है ना, तो यहाँ पर आपका जो मात्रक हो जाएगा वो हो जाएगा आपका किलोग्राम प्रति मोल और डिग्री सेल्सियस, तो यहाँ पर आप डिग्री सेल्सियस से लगा सकते हैं। चलिए अब हम बात करेंगे केबी बराबर, तो KB will be equal to the zero दशमलव एक दो चार, ठीक है, डिग्री सेल्सियस किलोग्राम प्रति मोल। ऐसे ना लिखना हो तो डिग्री सेल्सियस प्रति मोलल लिख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है, कोई समस्या। चलिए तो यह है आपका केबी। केबी क्या है, what is KB? KB is molal उन्नयन स्थिरांक, ठीक है, आया समझ में इतना, यहां तक कोई दिक्कत। अब हम चलते हैं अणुक उन्नयन स्थिरांक के पास।
ये होता है आपका टेन के बी। मात्रा का आप लिख दो डिग्री सेल्सियस प्रति मोलल, क्या कितना टेंशन ले रहे हैं, ठीक, या प्रति molal degree Celsius. Is that clear to you? यही आपका आंसर। चलिए अब हम बात करते हैं अगला क्वेश्चन जो कि हमारा बोर्ड एग्जाम 2023 में आया हुआ था। चलिए पढ़ते हैं। एक द्रव का क्वथनांक 350 केल्विन है, 2 ग्राम अवाष्पशील विलेय को 100 ग्राम द्रव में घोलने पर विलयन का क्वथनांक, विलयन का क्वथनांक कितना हो जाता है? 350.50 केल्विन हो जाता है। विलयन के मोलर द्रव्यमान की गणना करनी है और हमारे पास केबी की वैल्यू दे रखी है 2.50 किलोग्राम प्रति मोल केल्विन। ओके, दिख रहा है दशमलव? नहीं दिख रहा, चलो मैं दशमलव लगा दे रहा हूं, अच्छा सा लगेगा। ओके ठीक, चलिए अब हम बात करते हैं सॉल्यूशन की। बहुत ही आसान क्वेश्चन, कुछ है नहीं। देखो पिछले क्वेश्चन जैसा है, अपने को ये फॉर्मूला याद होना चाहिए। पहली बात तो मैंने आपको बताया था फॉर्मूला आप याद कर लीजिए, क्योंकि बिना फॉर्मूले के कल्याण होने वाला है नहीं, ये अटल सत्य है। ठीक है, अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं होगा तो क्वेश्चन नहीं बनेगा। ठीक है, ये एक अटल सत्य है, आप इसे स्वीकार करिए। ठीक है, तो आपको फॉर्मूला याद करना पड़ेगा, फॉर्मूला बनाना सीखना पड़ेगा। ठीक है, चलिए तो हमको ये चीज क्या करनी है, वहां लिखनी है। तो लिखते हैं अपन कि क्वथनांक के उन्नयन के सूत्र से, क्वथनांक उन्नयन के सूत्र से क्या था अपना सूत्र, तो एक बार फिर देखिए आप, बार बार देखिए। डेल्टा टीबी बराबर एक हजार केबी छोटा डब्लू, क्या लिखेंगे, डेल्टा टीबी बराबर एक हजार केबी छोटा डब्लू बटे बड़ा डब्लू इंटू छोटा एम। क्लियर इतना? देखेंगे बड़ा डब्लू इंटू छोटा एम। इन सभी के बारे में आपको पता होना चाहिए कि कौन क्या है यहाँ पर। तो सबसे पहले एक द्रव का क्वथनांक जो है हमारे पास कितना था, तो हमारे पास एक द्रव था, शुद्ध द्रव था, उसका अगर मैं क्वथनांक देखूं तो वो है आपका 350 केल्विन।
जब हमने इस पर दो ग्राम अवाष्पशील विलेय मिलाया तो क्या मिलाया हमने? विलेय। तो विलेय की मात्रा यानी छोटा डब्लू कितना है? उसने कहा भैया दो ग्राम मिलाना है तो दो ग्राम है। आगे चलते हैं, मिलाया हमने कहा सौ ग्राम द्रव में, द्रव कितना है? सौ ग्राम, यानी ये क्या है आपका कैपिटल डब्ल्यू, यानी ये हमारा विलायक है, तो विलायक का द्रव्यमान अपने पास कितना है भैया? सौ ग्राम। ओके, आगे हम चर्चा करेंगे कि इसका क्वथनांक बढ़कर यानी टीबी जो है आपको कितना हो जाएगा? तीन सौ पचास दशमलव पांच शून्य के। ओके, आगे आपसे कह रहा है विलेय के मोलर द्रव्यमान की गणना कीजिए, यानी अपने को छोटा एम निकालना है। ओके, आगे अपने को केबी वैल्यू दी रखी है, तो केबी की वैल्यू उसने कहा भाई साहब आपका जो केबी है ना वो है आपका दो दशमलव पांच शून्य। मात्रा का आप लिख ही सकते हैं कि केल्विन और किलोग्राम प्रति मोल। ओके, कोई डाउट तो नहीं है आपके पास? होगा तो बना रहेगा, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है। <laughs> चलिए आगे चलते हैं। तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो क्वथनांक का उन्नयन निकालेंगे, तो यहां पर लिखते हैं क्वथनांक का उन्नयन, क्वथनांक का उन्नयन। देखो भाई अच्छे समझना मेरी बात को, जो पहले अगर मैं बात करूं कि पहले अगर वो द्रव था जो, तो उसका क्वथनांक था साढ़े तीन सौ, अब हमने उस पर अवाष्पशील मिलाया तो उसका क्वथनांक बढ़ गया, तो कितना बढ़ा तो ये कैसे निकालेंगे? बढ़े वाले से घटा दूं, है ना। तो बढ़ा कितना था, तो वो बढ़ के आया था साढ़े तीन सौ दशमलव पांच जीरो, घटाएंगे आप साढ़े तीन सौ को, you will find zero दशमलव पांच जीरो केल्विन। ओके, तो ये आ गया आपका डेल्टा टीबी, एक चीज मिल गई, तो ये है आपका जीरो दशमलव पांच जीरो। एक हजार को आप सेम एज लिखिए, केबी कितना है आपका, तो केबी है आपका दो दशमलव पांच जीरो। छोटा डब्ल्यू कितना है आपका, तो छोटा डब्ल्यू कहाँ है भाई, वो है आपका दो ग्राम। बड़ा डब्ल्यू कितना है आपका, तो वो है आपका सौ ग्राम। और एम अपने को निकालना है, तो दो जीरो से आपके दो जीरो कैंसिल हो गए, कुछ बचा तो है नहीं, हाँ हाँ कुछ नहीं बचा, बचाते हैं भाई बचाते हैं, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। अगर हम बात करूं एम निकालना है मेरे को तो कैसे निकलेगा, तो ये एम की वैल्यू की अगर हम चर्चा करें तो ये हो जाएगा दस का गुणा दो दशमलव पाँच में करेंगे तो ये हो जाएगा आपका पच्चीस मल्टीप्लाइड बाई दो और बटे आ जाएगा जीरो दशमलव पाँच जीरो।
एम बराबर देखे थे हो जाएगा आपका पचास बटे जीरो दशमलव पाँच जीरो। दशमलव हटाओ तो दो बिंदु ऊपर बढ़ेंगी तो अपना ये हो गया दो बिंदु ऊपर बढ़ा दिया, पचास से पचास उड़ गया तो एम बराबर आया आपका सौ। तो अगर हम एम की बात करें, जो हमारा क्या निकालना था अपने को, विलेय का मोलर द्रव्यमान, तो आया आपका सौ। अगर मैं बात करूं मात्रक का, तो मात्रक हो जाएगा इसका ग्राम प्रति मोल। <clears throat> तो उम्मीद करते हैं आपको ये वाला क्वेश्चन बहुत ही शानदार तरीके से समझ में आया होगा। बहुत आसान क्वेश्चन था। आजकल बोर्ड एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। अगर आपको कोई भी समस्या हो, कोई भी दिक्कत हो इससे रिलेटेड, तो आप कमेंट कर सकते हैं, उसका आंसर दिया जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। चलिए अपना अगला क्वेश्चन है, एक कार्बनिक पदार्थ के जलीय विलयन जिसमें तीन ग्राम पदार्थ पचास ग्राम जल में क्या है, घुला है, का क्वथनांक सौ दशमलव पांच एक डिग्री सेल्सियस है। पदार्थ के अणुभार की क्या करनी है, गणना करनी है, जबकि हमारे पास के भी दे रखा है। ठीक है, चलिए अब बात आती है कि आखिर हमारे को क्या क्या दे रखा है, क्या क्या निकालना है, कैसे निकालना है, समस्या यहाँ पे है। ठीक है, अब आप देखिएगा मेरी बात, तो ये जो क्वेश्चन है this is also related to elevation of boiling point. ये जो क्वेश्चन है ये भी आपका क्वथनांक के उन्नयन से संबंधित है। पहले अपन उसका सूत्र लिखेंगे। सूत्र क्या है, सूत्र अपना ये है, एक हजार के बी छोटा डब्ल्यू अपन बड़ा डब्ल्यू इंटू छोटा एम। यहाँ पर लिखेंगे क्वथनांक के उन्नयन का सूत्र। तो पहले अपन पेन चेंज करेंगे और लिखेंगे यहाँ पर क्वथनांक के उन्नयन के सूत्र से। क्या था आपका क्वथनांक उन्नयन का सूत्र, यहाँ पर लिखेंगे डेल्टा टीबी बराबर एक हजार केबी छोटा डब्ल्यू केबी छोटा डब्ल्यू और क्या था भाई, बड़ा डब्ल्यू इंटू छोटा एम। याद कर लीजिएगा, है ना। चलो, एक कार्बनिक पदार्थ के जलीय विलयन जिसमें तीन ग्राम पदार्थ, यानी पदार्थ कितना है आपका तीन gram, this is amount of solute, तो amount of solute that is आपका छोटा डब्ल्यू कितना है आपका तीन ग्राम। आगे पचास ग्राम जल यानी बड़ा डब्ल्यू घुला हुआ है का क्वथनांक, यानी क्वथनांक विलयन का कह रहा है कितना है भाई, सौ दशमलव पांच एक डिग्री सेल्सियस। ओके, पदार्थ के अणुभार यानी छोटा एम अपने को क्या करना है, निकालना है। अपने पास क्या है, केबी दे रखा है उसने, कितना, जीरो दशमलव पांच एक क्या है भाई, डिग्री सेल्सियस प्रति मोलल, लिख लो। चलो यहां तक कोई समस्या नहीं होनी चाहिए आपको, है? <laughs> कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। देखिए यहां पर अगर हम बात करें, अगर शुद्ध जल को देखें तो शुद्ध जल का क्वथनांक कितना होता है, तो सभी जानते हैं, है ना, कक्षा छह से पढ़ते आ रहे हैं कि शुद्ध जल का क्वथनांक सौ डिग्री सेल्सियस होता है और उसका फ्रीजिंग पॉइंट जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। चलो ठीक है, ज्यादा अपन डीप में नहीं जाएंगे। यहाँ पर लिखेंगे जो हमारा शुद्ध जल होता है उसका क्वथनांक तो वो होता है आपका हंड्रेड डिग्री सेल्सियस, ये अपन जानते हैं, सब जानते हैं ना। चलो अब हम बात करते हैं क्वथनांक का उन्नयन। तो क्वथनांक का उन्नयन क्या हो जाएगा आपका, टीबी से आपका टीबी घटेगा। कौन सा टीबी? टीबी बड़ा वाले से टीबी नॉट घटेगा। ये कितना है आपका, ये है आपका भाई साहब कितना भाई, आ, सौ दशमलव पांच एक, और ये है आपका हंड्रेड, घटाइए। ओके, तो आपका जो डेल्टा टीबी आया वो आपका जीरो दशमलव पांच एक आया। चलो अब हमें इस फॉर्मूले में रखना है बस, तो आप कर लेंगे ना, मुझे विश्वास है आप पर, आप कर लेंगे इतना। छोड़ दूं मैं इसे? नहीं, चलो आप कर ही ले। डेल्टा टीबी की वैल्यू रखते हैं जीरो दशमलव पांच एक, एक हजार का एक हजार रहेगा आपका। केबी की वैल्यू जीरो दशमलव पांच एक, छोटा डब्ल्यू कितना है भाई, छोटा डब्ल्यू हमारा तीन ग्राम, बड़ा डब्ल्यू कितना है पचास ग्राम, और छोटा एम कितना है, वही तो निकालना है, वही दिया होता तो काम ना बन जाता। चलो इससे आप इसे काटेंगे। चलो अब हम एम की वैल्यू की बात करें, एक हजार ये हो गया, काटो, बीस आया, बीस पंचे सौ हो जाएगा, है ना, तीन बीस तीस साठ, चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, ठीक है। तो ये वाला प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत शानदार और इसी टॉपिक पर रिलेटेड है, क्वथनांक के उन्नयन पर, ठीक है। पढ़ते हैं इसको कि तीन ग्राम यूरिया है, उसको सौ ग्राम जल में घोला जा रहा है, ठीक है। यानी ये क्या दे रखा है, यानी यूरिया की मात्रा, यानी यूरिया जो है हमारा विलेय है और सौ ग्राम जल यानी ये आपका विलायक है, यानी छोटा डब्ल्यू आपका तीन ग्राम है, बड़ा डब्ल्यू आपका सौ ग्राम है। क्लियर है? हमें निकालना है जल के क्वथनांक के उन्नयन की गणना करनी है। क्या निकालना है? जल के क्वथनांक के उन्नयन की गणना, यानी अपने को निकालना है डेल्टा टीवी। ओके चलिए, तो जो जो चीजें दे रखी है वो पहले अपन लिख लेते हैं। तो अपने पास है तीन ग्राम यूरिया, यानी छोटा डब्ल्यू है अपने पास, छोटा डब्ल्यू है अपने पास तीन ग्राम, और सौ ग्राम क्या है आपका जल, यानी बड़ा डब्ल्यू है आपका सौ ग्राम। ये समझ में आ रहा है ना? मैं फिर से आपको समझा दे रहा हूँ कि बड़ा डब्ल्यू मीन्स आपका जो विलायक है उसका द्रव्यमान, छोटा डब्ल्यू मीन्स जो आपका विलेय है उसका द्रव्यमान, छोटा एम मीन्स जो आपका विलेय है उसका मॉलिक्यूलर या मोलर मास, या आप कह सकते हैं मॉलिक्यूलर मास, ठीक है। क्लियर इतना? चलिए नेक्स्ट, तो ये हो गया आपका। आगे वो कह रहा है कि क्वथनांक में उन्नयन की गणना कीजिए, अपने को निकालना है डेल्टा टीवी। आगे आगे पूछ रहा है जल के लिए मोलल उन्नयन स्थिरांक का मान, यानी केबी की वैल्यू जो है अपने पास है जीरो दशमलव पांच दो। मात्रक लिख सकते हैं आप केल्विन। ओके चलिए let us discuss. चलिए अब हम बात करते हैं कि भाई क्वथनांक के उन्नयन का सूत्र क्या होता है। तो अभी हम तीन चार क्वेश्चन कर चुके हैं उसी से रिलेटेड, तो अब तो आपको याद हो गया होगा, कोई दिक्कत तो है नहीं। चलिए देखते हैं, ध्यान रखेंगे क्वथनांक के उन्नयन के सूत्र से क्या होता है आपका। तो अगर हम बात करें तो वो होता है आपका डेल्टा टी बी बराबर एक हजार, याद कर लिया होगा मुझे इतना उम्मीद है आपसे, के बी इंटू छोटा डब्लू बटे बड़ा डब्लू इंटू छोटा एम, ठीक है। चलिए <clears throat> चलिए अब हम बात करते हैं क्या नहीं है अपने पास। अपने पास नहीं है छोटा एम। छोटा एम क्या होता है? छोटा एम होता है मोलर मास ऑफ सॉल्यूट।
और सॉल्यूट क्या है अपना? यूरिया है। क्या है अपना? यूरिया। अब दिक्कत यह है कि यूरिया का सूत्र नहीं है पता, पता है? चले तो यूरिया का अगर आपको सूत्र पता है तो बड़े आराम से आप ये क्वेश्चन कर सकते हैं, है ना। और अगर आपको यूरिया का सूत्र नहीं है पता तो आप नहीं कर पाएंगे। वो तो बनी बात है, मैंने आपको स्टार्टिंग में बोला था कि आपको फॉर्मूले तैयार करने पड़ेंगे, है ना। अगर आपका फॉर्मूला तैयार नहीं है तो क्वेश्चन नहीं बनेगा, और फॉर्मूला तैयार है तो क्वेश्चन बनेगा। और फॉर्मूला तैयार कैसे होगा तो आपको पढ़ना पड़ेगा और कोई उसका विकल्प नहीं है। चलिए अब हम बात करते हैं कि भाई मोलर मास ऑफ यूरिया या मोलर मास ऑफ यूरिया हम कैसे निकालेंगे। तो सूत्र तो पता होगा आपको, लिखो फटाफट। जो यूरिया होता है आपका सूत्र होता है N H two C O N H two. कक्षा दस से पढ़ते आ रहे होंगे आप तो, कि प्रयोगशाला में बनाया जाने वाला पहला कार्बनिक पदार्थ यूरिया है, ठीक है। चलो वैल्यू रखते हैं, एन यानी क्या होता है चौदह, ओ भाई एक ही तो है, प्लस एच कितने हैं दो, एन एच टू हो गया, सी कितना है आपका तो बारह होता है तो एक है बारह, अरे भाई ओ कितना है एक है तो आपका हो जाएगा सोलह, एन कितना है आपका तो हो जाएगा आपका चौदह, चौदह दो सोलह और चौदह दो सोलह, सोलह का सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, सोलह तीन अड़तालीस प्लस बारह हो गया साठ। ऐसे ही अपन भैया जोड़ते घटाते हैं। तो अपने पास आ गया छोटा एम कितना साठ, और कोई दिक्कत अपने को है नहीं, अपने को यही चाहिए था, है ना। चलो अब अपन करते हैं इसे। तो अगर हम बात करें तो क्या आएगा, डेल्टा टी भी बराबर आएगा अपना एक हजार का आपका एक हजार रहेगा, ठीक है। और कौन है भाई, केबी, केबी कितना है जीरो दशमलव पांच दो। और क्या है, छोटा डब्लू कितना है, छोटा डब्लू कहाँ है भाई, तीन ग्राम। बड़ा डब्लू कितना है, सौ ग्राम। और छोटा एम कितना है आपका साठ। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, एक जीरो से वाला जीरो कैंसिल, ये वाले जीरो से वाला जीरो कैंसिल, तीन एक कम तीन, तीन दूनी छह, दो कैंसिल, ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव दो छह। Then your delta T भी आया आपका भैया कितना, जीरो दशमलव दो छह। अब मात्रक क्या लिखें, समस्या तो ये है भैया, ये टेम्परेचर है, इसका मात्रक आप लिखेंगे केल्विन। टेम्परेचर में डिफरेंस है, चाहे आप केल्विन में लिखो चाहे आप डिग्री सेल्सियस में लिखो, दोनों की वैल्यू क्या आएगी, बराबर आएगी। Is that clear? चलिए हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। और ये है आपका 9 ग्राम ग्लूकोज को 500 ग्राम जल में घोला गया है। एक दशमलव शून्य एक तीन बार दाब पर विलयन का क्वथनांक ज्ञात करना है। जल के लिए अपने को केबी दे रखा है, वही आपका क्वथनांक के उन्नयन से रिलेटेड क्वेश्चन है, थोड़ा सा चेंज हुआ है बिल्कुल, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम सूत्र लिखेंगे क्वथनांक के उन्नयन का, तो यहाँ पर लिखेंगे क्वथनांक के उन्नयन के सूत्र से। आगे फिर चर्चा करते हैं बात की, ठीक है, डिटेल में। क्वथनांक के उन्नयन के सूत्र से क्या है भाई, तो वो है आपका डेल्टा टीबी बराबर एक हजार केबी छोटा डब्लू अपॉन बड़ा डब्लू इंटू छोटा एम। अब हमें सबकी वैल्यू रखनी पड़ेगी। नौ ग्राम ग्लूकोज यानी जो सॉल्यूट है यानी वो कितना है आपका नौ ग्राम। आगे क्या कह रहा है, पांच सौ ग्राम जल यानी जो आपका विलायक है यानी सॉल्वेंट है वो हमारा पांच सौ ग्राम है। अरे भाई क्या हो रहा है तुम्हारा। आगे आगे आपसे कह रहा है एक दशमलव शून्य एक तीन बार दाब पर, जो दाब की वैल्यू है वो कितनी है, एक दशमलव शून्य एक तीन बार दाब। ओ इसका थोड़ी यूज करेंगे बाद में, चिंता नहीं करो। है। आगे क्या कह रहा है, जल के लिए केबी कितना दे रखा है, जीरो दशमलव पांच दो केल्विन किलोग्राम प्रति मोल। हमको क्या निकालना है, हमको निकालना है क्वथनांक विलयन का। तो पहले अपने पास डेल्टा टीबी होना चाहिए, बाकी हम बात के सोचेंगे कुछ, ठीक है। अब हमारे पास क्या नहीं है, हमारे पास नहीं है छोटा एम। छोटा एम क्या है भाई, ग्लूकोज का आणविक द्रव्यमान या मोलर द्रव्यमान। अब ग्लूकोज का सूत्र क्या होता है, तो सी छह एच बारह ओ छह, और हम पहले निकाल चुके हैं, अब हम बारह बार बार नहीं निकालेंगे, लेकिन हम कितना आएगा, इसका आता है एक सौ अस्सी निकाल दो दोबारा, पिछले कई सवालों में निकाल चुके हैं इसको, चलो फिर भी देख लो। सी छः एच बारह ओ छः, सी की वैल्यू होती है बारह, कितने लोग हैं, छह लोग हैं, तो छह का गुणा करा दो। एच की वैल्यू होती है एक, कितने लोग हैं, बारह लोग हैं। ओ की वैल्यू होती है सोलह, कितने लोग हैं, छह लोग हैं। बारह छंग बहत्तर होता है, बारह आपका सेम रहेगा और सोलह छक्का छियानवे, ये हो जाएगा आपका वन हंड्रेड एट्टी। ओके, मेरे हिसाब से तब सब चम है काम, अब तो कोई दिक्कत की बात है नहीं। चलो अब हम यहां से निकालेंगे, चलो यहां पर देखते हैं डेल्टा टीबी की कहानी। तो एक हजार का आपका एक हजार रहने वाला है। केबी कितना है, तो केबी है आपका जीरो दशमलव पांच दो, और छोटा डब्ल्यू कितना है वो है आपका नाइन ग्राम, और बड़ा डब्ल्यू कितना है वो है आपका, बड़ा डब्ल्यू कौन है भाई, पांच सौ ग्राम। और, और क्या बचा अपना, और बचा आपका छोटा एम है ना, छोटा एम है आपका एक सौ अस्सी। काटते कैसे, तो ऐसे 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 ऐसे, ठीक है। पांच दूनी दस, सो आया दो, और नौ दूनी अठारह, तो ये आपका दस बार में कट गया। आया मजा? हम्म, ऐसे करता है भैया। डेल्टा टी भी बराबर आया आपका जीरो दशमलव पांच दो बटे दस। अब दस का भाग दे दो तो हो जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो पांच दो। और अगर हम देखें भाई इसका मात्रक वात्रक, तो मात्रक देख लो, कैल्विन लिख लो, क्या दिक्कत है, घर का काम है अपना, अपने घर का बालक है ये तो। चलो कैल्विन हो गया। अब हम उपयोग करेंगे उसका, कहाँ गया ये वाले भाई साहब। अगर हम बात करें एक दशमलव शून्य एक तीन बार की बात करें तो इस पे जो हमारा जल होता है इसका क्वथनांक की अगर हम बात करें, शुद्ध जल का क्वथनांक, तो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच प्लस सौ, ये हो जाएगा आपका तीन सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच। यहाँ पर लिखेंगे क्या नाम है इसका, वन पॉइंट शून्य वन थ्री बार दाब पर, बार दाब पर शुद्ध जल का क्वथनांक होता है भैया आपका 100 डिग्री सेल्सियस, और अगर हम इसे केल्विन में लिखें तो ये हो जाएगा आपका दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच और जोड़ दो तो ये हो जाएगा आपका दो सौ तिहत्तर और सौ क्या हो जाएगा तीन सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच। Is that clear to you? अब देखो भाई, हमको निकालना है विलयन का क्वथनांक, ओके, कोई दिक्कत नहीं। तो विलयन का क्वथ-, ये तो अपना है, अपना क्या है, ये है अपना शुद्ध जल का, तो टीबी नॉट हमें निकालना है विलयन का। अब जैसे ही हम अवाष्पशील पदार्थ मिलाते हैं विलयन में, तो हमारा जो विलयन है उसका क्वथनांक क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, सीधी बात है। तो यहां पर अगर हम बात करें कि जो हमारा डेल्टा टीबी इक्वल टू होगा, this will equal to the TB minus TB naught. Are you getting my point? आपको मेरी बात समझ में आ रही कि भाई जैसे हमने कोई चीज मिलाई है ना, तो जैसे आप मिलाएंगे तो उसका ताप बढ़ेगा, ठीक। जब आपका ताप बढ़ेगा और हमें टेम्परेचर डिफरेंस निकालना है तो ऐसे ही निकलेगा, ठीक है। चलो डेल्टा टीबी की वैल्यू रखिए जीरो दशमलव जीरो पांच दो, टीबी अपने को निकालना है और ये है हमारा तीन सौ तिहत्तर दशमलव एक पांच, इसे यहां लाइए, ये हो जाएगा आपका तीन सौ तिहत्तर दशमलव, ए भाई बहुत गंदा लिख रहा है, तीन सौ तिहत्तर दशमलव एक पांच जुड़ेगा आपका जीरो दशमलव जीरो पांच दो। उम्मीद करता हूं जोड़ना तो आपको आता होगा, नहीं आता यहां ऐसे जोड़ते हैं, देखो तीन सौ तिहत्तर दशमलव एक पांच जीरो दशमलव जीरो पांच दो, दो के ऊपर कुछ नहीं है, दो रहेगा, पांच, पांच आया क्या, पांच आया तो पांच लिख लो, पांच और पांच दस हो गया, हाथ से लाई एक, एक और एक हो जाएगा दो, तीन आ जाएगा, सात आ जाएगा, तीन, तो ये हो जाएगा आपका तीन सौ तिहत्तर दशमलव, अरे बहुत गंदा आ रहा है, तीन सौ तिहत्तर दशमलव दो शून्य दो, ठीक, केल्विन, ठीक है। तो ये समझ में आया आपको, कोई दिक्कत? चलिए आगे चलते हैं। ग्लूकोज के 12 ग्राम को 100 ग्राम जल में घोला जाता है, इस विलयन का क्वथनांक इतना हो जाता है, तो जल के लिए केबी की गणना कीजिए। अब ये क्वेश्चन आप खुद ट्राई कीजिए, पॉज करके वीडियो को, कर लिया ट्राई, चलिए <clears throat> देखते हैं। ग्लूकोज के 12 ग्राम को, यानी ये क्या है आपका ग्लूकोज का, अ, जो है द्रव्यमान है, यानी छोटा डब्ल्यू है आपके पास 12 ग्राम।
100 ग्राम जल में घोला जाता है, ये क्या है आपका कैपिटल डब्ल्यू। इस विलयन का क्वथनांक यानी ये आपका क्या है टीबी। तो ओके, आगे पूछ रहा है जल के लिए केबी की गणना करनी है। ठीक, अगर हम बात करें शुद्ध जल का क्वथनांक कितना होता है तो वो होता है आपका 100 डिग्री सेल्सियस। क्या लिखेंगे, शुद्ध जल का क्वथनांक कितना होता है, वो होता है आपका 100 डिग्री सेल्सियस। तो अगर मैं बात करूं क्वथनांक का उन्नयन, ये हो जाएगा आपका कितना था पहले हंड्रेड दशमलव तीन चार, इससे आप हंड्रेड को घटा दीजिएगा। ठीक है, चाहे आप इसे डिग्री सेल्सियस में लिखें और चाहे आप इसे काहे में लिखें केल्विन में, बात आपकी बराबर है। अब आप कहेंगे कैसे बराबर है, है ना। देखो अगर हम इसे दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पांच जोड़े और इसमें भी दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पांच जोड़े और फिर अगर हम इसे घटाएंगे तो आंसर इतना ही आएगा, लेकिन आएगा केल्विन में। ठीक है, आप समझदार हैं उतना। चलिए, चाहे आप इसे जो डिफरेंस है टेम्परेचर डिफरेंस, चाहे आप केल्विन में लिखो और चाहे आप डिग्री सेल्सियस में लिखो, बात क्या है आपकी बराबर है। डिग्री सेल्सियस में लिखना डिग्री सेल्सियस में लिख लो, कोई दिक्कत की बात थोड़ी ना है, घर का काम है अपना, लो डिग्री सेल्सियस में लिखे रहने दो, अपने को क्या है। ठीक, क्लियर इतना, कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। चलिए हम सूत्र जानते हैं, क्या जानते हैं, लिखते हैं, ए भाई क्या लिखते हैं अपन, देखो लिखते हैं क्वथनांक के उन्नयन के सूत्र से, क्वथनांक के उन्नयन के सूत्र से।
अगर हम क्वथनांक के उन्नयन के सूत्र को देखें तो वो होता है आपका कितना, आप तो याद कर लिया होगा, सब लोग बोलेंगे डेल्टा टीवी बराबर एक हजार केबी छोटा डब्ल्यू अपॉन बड़ा डब्ल्यू इंटू छोटा एम। ओके चलिए ठीक, पुट अप करिए। तो ये है आपका जीरो दशमलव तीन चार, तो यहाँ पे आप लिखेंगे जीरो दशमलव तीन चार, एक हजार का आपका एक हजार रहेगा जी। केबी, केबी कितना है, केबी तो निकालना है, वही निकाला था तो काम ना बन जाता। छोटा डब्ल्यू कितना है बारह बटे बड़ा डब्ल्यू कितना है सौ, छोटा एम, छोटा एम मतलब जो हमारा विलेय घुला हुआ है, यहाँ पे जैसे हमने ग्लूकोज घोला है तो उसका मोलर द्रव्यमान, ग्लूकोज का मोलर द्रव्यमान हम कई बार निकाल चुके हैं, अभी इसी सीरीज में निकाला था, ठीक है, तो एक सौ अस्सी आता है। चलो तो अब हम बार बार नहीं लिखेंगे क्योंकि हम निकाल चुके हैं कई बार। मैं आपको भी दिखाई दे रहा हूं कहाँ निकाला था, देखो ये है ग्लूकोज का मोलर द्रव्यमान, ठीक है, इस तरह से निकालते हैं। चलो तो ये आएगा आपका एक सौ अस्सी का एक सौ अस्सी, एक दो तीन चार पाँच छः, ओके, छह दूनी बारह, छतरे अठारह, ओके। और कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं, इससे काटो, जीरो दशमलव एक सात बार में कटेगा और गुणा कराएंगे तो ये आ जाएगा आपका केबी बराबर ओके। कोई डाउट? कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। मात्रक हो जाएगा डिग्री सेल्सियस प्रति मोलल, ठीक, क्लियर इतना? अगर दूसरा मात्रक लिखना हो तो आप इसी की जगह आप लिख सकते हैं डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अगर आप इसे केल्विन में लिखना चाहते तो केल्विन लिख लो, किलोग्राम प्रति मोल, क्योंकि यहाँ पर डेल्टा टी का यूज हुआ है तो वहां पर जो है डिग्री सेल्सियस और केल्विन दोनों की वैल्यू क्या आ जाएगी, सेम रहती है, ठीक है। Is that clear to you? चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट चलिए पढ़ते हैं इसे। क्या कह रहा है, एक दशमलव आठ दो दो ग्राम ऑर्गेनिक कंपाउंड, मतलब कोई कार्बनिक यौगिक है जिसकी जो मात्रा है वो हमारी एक दशमलव आठ दो दो ग्राम है, यानी हमारा छोटा डब्ल्यू है आपका एक दशमलव आठ दो दो ग्राम, ओके। अणुभार यानी इसका जो छोटा एम की वैल्यू है वो है भैया आपकी एक सौ पचपन, ओके, को मात्रक लिख दो ग्राम प्रति मोल, है ना, अच्छा लगता रहता है, थोड़ा मजा आता रहता है। को 100 ग्राम बेंजीन, यानी बेंजीन यानी विलायक है, यानी कैपिटल डब्ल्यू है हमारा 100 ग्राम, में घोलने पर हिमांक में, this is हिमांक, हिमांक में जीरो दशमलव छह जीरो डिग्री सेल्सियस की कमी, it means delta T F, depression in freezing point. आगे ये है आपका जीरो दशमलव छह जीरो। आगे बेंजीन के मोलल अवनमन स्थिरांक यानी के एफ की गणना करनी है, ओके, और ये क्वेश्चन आ चुका है आपका दो हज़ार अठारह में। चलिए देखो भाई, सूत्र दोनों के सेम है, मोलल उन्नयन स्थिरांक का मतलब क्वथनांक में उन्नयन का और हिमांक में अवनमन का। अब दोनों के लिए क्या है कि आ, सिस्टम सही चल रहा होता है, अपने को फॉर्मूला याद करना पड़ता है, है ना, फॉर्मूला याद करने में दिक्कत आती है, फॉर्मूला तो याद करना ही पड़ेगा। यहाँ पर लिखेंगे हिमांक में अवनमन, यहाँ पर लिखेंगे हिमांक में, इसका सूत्र था अपना डेल्टा टी एफ बराबर एक हजार के एफ इंटू छोटा डब्लू अपॉन बड़ा डब्लू इंटू छोटा एम। डेल्टा टी एफ की वैल्यू कितनी, जीरो दशमलव छह, ए भाई साहब एक हजार, के एफ कितना है निकालना है अपने को, छोटा डब्लू कितना है, बड़ा डब्लू कितना है सौ, छोटा एम ये भी दिया है, कोई दिक्कत ही नहीं है, मैं नहीं कर रहा ये क्वेश्चन, अब आप कर लेंगे ना, कोई दिक्कत तो है नहीं। देखो इससे ये कट गया, इससे ये कट गया, आ, इतना कर लेते हैं, ये हो जाएगा आपका के एफ बराबर एक सौ पचपन मल्टीप्लाइड बाय जीरो दशमलव छह जीरो अपॉन एक दशमलव आठ दो दो। करिए इसे, सॉल्व करिए, और सॉल्व करने के बाद जो आएगा वो आपका आंसर होगा। इतना क्लियर ना? देखो ये आप अगर के एफ की वैल्यू निकालेंगे, अरे एक सेकंड दस रह गया ये ऐसे है ना, जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आएगा आपका पांच दशमलव एक शून्य चार। ठीक है, हैप्पी। मात्रक वही आपका कौन है भाई, degree Celsius, degree Celsius kilogram प्रति मोल। कहने का तात्पर्य यह है कि जैसा मैं आपको बता रहा था इंपॉर्टेंट वाली सीरीज में, तो आपको यहां से क्वेश्चंस नहीं छोड़ने हैं। बिलियन से बढ़िया क्वेश्चन आते हैं, शानदार छोटे छोटे क्वेश्चन रहेंगे और मस्त नंबर देंगे। चलिए आगे चलते हैं, चलिए पढ़ते हैं इस क्वेश्चन को। दो दशमलव दो पांच ग्राम ग्लूकोज है, ओके। तो ग्लूकोज क्या है, ये आपका विलायक होता, सॉरी विलेय होता है, तो उसका अणुभार भी दे रखा है। अरे वेरी गुड, पच्चीस ग्राम जल में घोलने पर हिमांक में इतने की कमी आती है, जल के मोलल अवनमन स्थिरांक की गणना कीजिए। तो मेरा आपसे ये आग्रह है कि आप इस क्वेश्चन को पॉज करिए और सॉल्व करने का प्रयास करिए, क्योंकि ये जो है बहुत आसान क्वेश्चन है, पिछले वाला जैसा है। ठीक है, चलिए देखते हैं। तो ये हमको क्या दे रखा है, ग्लूकोज का द्रव्यमान, यानी छोटा डब्लू है हमारे पास दो दशमलव दो पांच ग्राम। ओके, अणुभार कितना है ग्लूकोज का, यानी छोटा एम अपने पास है एक सौ अस्सी। आगे अगर हम देखें तो कह रहा है आपसे कि आ, हिमांक में जीरो दशमलव नौ तीन डिग्री सेल्सियस की कमी आती है, यानी डेल्टा टी एफ की अगर हम बात करें तो जीरो दशमलव नौ तीन डिग्री सेल्सियस की कमी आती है। ओके, आगे आगे कह रहा है कि जल के मोलल अवनमन स्थिरांक यानी के एफ की अपने को क्या करनी है, गणना करनी है। बड़ा डब्ल्यू रह गया, बड़ा डब्ल्यू यानी जल का भार, तो जल की मात्रा है अपनी कितनी, पच्चीस ग्राम। चलो लिखते हैं, क्या लिखेंगे, लिखेंगे आप करेंगे ट्राई, वीडियो को पॉज करके। चले हाँ, लिखेंगे क्या, लिखेंगे अपन हिमांक में अवनमन का सूत्र।
क्या होता है, तो ये होता है आपका delta T F equal to एक हजार के एफ छोटा डब्ल्यू अपॉन बड़ा डब्ल्यू इंटू छोटा एम। याद कर लीजिएगा, ठीक है, बार बार नहीं कहूंगा मैं। <clears throat> ये आएगा आपका जीरो दशमलव नौ तीन, एक हजार, के एफ कितना है आपका निकालना है अपने को, छोटा डब्ल्यू कितना है आपका दो दशमलव दो पांच, बड़ा डब्ल्यू है अपना पच्चीस, छोटा एम कितना है आपका एक सौ अस्सी। हम्म, एक जीरो से आपका एक जीरो कैंसिल, इसे थोड़ा आप पार्ट दीजिए पूरा तो ये सौ का इस तरह से हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे आपको करके दिखाई दे रहा हूँ, तो ये हो जाएगा। अरे ऐसे कर लेते हैं यहाँ पे, आ, क्या निकालना है, जीरो दशमलव नौ तीन का जीरो दशमलव नौ तीन ही रहेगा अपना। सौ का गुणा कराइए तो हो जाएगा आपका दो सौ पच्चीस, के एफ आपका के एफ रहेगा, और नीचे बचा पच्चीस इंटू अठारह, पच्चीस नम्मा दो सौ पच्चीस होता है तो नौ आएगा, और नौ एक नौ, नौ दूनी अठारह होता है। अगर मैं यहाँ पे के एफ देखूं तो हो जाएगा आपका दो इंटू जीरो दशमलव नौ तीन। तो अगर के एफ की वैल्यू देखते हैं अपन तो हो जाएगा आपका द्वितीय छः दुनाम अठारह, यानी एक दशमलव आठ छः। मात्रक क्या होगा, तो मात्रक वही पुराना वाला डिग्री सेल्सियस किलोग्राम प्रति मोल। एक बार और अच्छे से लिख लेते हैं, के एफ इक्वल टू, ओ ज्यादा अच्छा से लिख गया, one point eight six degree Celsius kilogram प्रति मोल। चलिए हो गया इतना, कोई दिक्कत? चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। ये आपका दो हज़ार उन्नीस में आया हुआ है। सारे क्वेश्चन हमारे प्रीवियस ईयर पेपर के हैं और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, बिल्कुल छांट छांट के लाए गए हैं क्वेश्चन, है ना, और बढ़िया डिटेल में एक्सप्लेनेशन हो रहा है। अगर आपने बिल्कुल भी नहीं पढ़ाई की है न्यूमेरिकल की तो आप बढ़िया आराम से इन्हें टैकल कर सकते हैं इनकी मदद से, ठीक है। चलिए पढ़िएगा इसे। किसी पदार्थ के सात दशमलव पांच ग्राम को पचहत्तर ग्राम जल में घोलने पर जल के हिमांक को एक दशमलव दो डिग्री सेल्सियस का अवनमन हो जाता है। ओके, पदार्थ का अणुभार ज्ञात कीजिए, जल का अवनमन स्थिरांक अपने को दे रखा है। चलो ठीक है, चलो चलिए करते हैं। हाँ, जो जो चीजें दे रखी है वो पहले नोट डाउन कर लेते हैं। सॉल्यूशन, वैसे आपसे बन जाएगा ये वाला क्वेश्चन, ट्राई कर सकते हैं आप, ठीक है। ये अपने को क्या दे रखा है, किसी पदार्थ का 7.5 ग्राम, यानी हमारा जो है पदार्थ जो घुला हुआ है यानी विलेय है वो है आपका 7.5 ग्राम। विलायक की मात्रा है हमारे पास 75 ग्राम। जल के हिमांक को 1.2 डिग्री सेल्सियस का अवनमन झेलना पड़ रहा है, यानी ये जो है आपका डेल्टा टी एफ है वो है हमारा कितना है भाई, 1.2 डिग्री सेल्सियस। आगे अच्छा ही लग रहा है ये, है ना, ओके। आगे आगे कह रहा है आपसे कि पदार्थ का अणुभार ज्ञात कीजिए, यानी एम अपने को क्या करना है, निकालना है। आगे देखेंगे जल का अवनमन स्थिरांक यानी के एफ एक दशमलव आठ छह दे रखा है, मात्रा किसने नहीं दे रखा तो अपन अपने मन से लिखेंगे, अपन को तो आता है ना डिग्री सेल्सियस किलोग्राम प्रति मोल, मात्रक सीख लो है ना, बिना मात्रक के कल्याण नहीं होगा। चलो, क्योंकि कभी कभी डायरेक्ट मात्रा की पूछ देता है। चलो अब हम बात करेंगे हिमांक में अवनमन का सूत्र, याद हो गया होगा, नहीं हुआ, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, याद कर लेना। डेल्टा टी एफ बराबर होता है आपका एक हजार के एफ छोटा डब्लू अपॉन बड़ा डब्लू इंटू छोटा एम, ठीक। चलो टी एफ की वैल्यू कितनी है, एक दशमलव दो, एक हजार आपका एक हजार रहेगा। के एफ कितना है, कहाँ है भाई, एक दशमलव आठ छह, छोटा डब्लू कितना है सात दशमलव पांच, बड़ा डब्लू कितना है सेवेंटी फाइव, और, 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 और छोटा एम तो निकालना है। देखो ये इससे दस बार में कटेगा तो दस आएगा, यहां से ऐसे से ऐसे जीरो कैंसिल हो जाएगा। ऐसे ही होता है यहाँ पे, अपने यहाँ ऐसा ही होता है। चलो आगे करते हैं, आगे हम बात करेंगे एम को वहां भेजेंगे इस तरह से, इसे क्या करते हैं सॉल्व करते हैं। तो अगर हम देखें तो ये हो जाएगा एम बराबर एक दशमलव आठ छह मल्टीप्लाइड बाई वन हंड्रेड, तो it will be one eighty six और ये हो जाएगा वन पॉइंट टू। दशमलव हटाओ, बिंदी बढ़ाओ, बारह एकम बारह, छह और छह, बारह पंचे साठ, छह और जीरो, बारह पंचे साठ। तो अगर हम अणुभार देखें तो वो आया आपका एक सौ पचपन ग्राम प्रति मोल। यही होगा आपका क्या आंसर। ओके, चलिए क्लियर ना, चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। बहुत ही शानदार, बहुत ही इजी, बहुत आसान क्वेश्चन होगा, ठीक है। चीनी का जल में एक पांच परसेंट का विलयन बना हुआ है, भार अनुसार है ये, ठीक है। और ये जो है मैं यहाँ पे लिखे दे रहा हूं भार अनुसार, भार अनुसार, ठीक है। हाँ, हिमांक जो है इसका दो सौ इकहत्तर केल्विन है। ग्लूकोज के जल में बने पांच प्रतिशत विलयन के हिमांक की गणना कीजिए। शुद्ध जल का हिमांक कितना दे रखा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलो सबसे पहले जो चीज दे रखी है वो हम लिखेंगे। हमें यहाँ पर कुछ समझ में नहीं आ रहा है, हमें जो चीज समझ में आ रही है वो लिखेंगे। क्या आ रहा है समझ में हमें? हमें समझ में आ रहा है शुद्ध जल का हिमांक कितना दे रखा है। चलो सबसे पहले वही लिखते हैं। तो शुद्ध जल का हिमांक टी एफ, शुद्ध है तो ऊपर नोट लगा दो, कितना है दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पांच केल्विन। चलो अब फिर ढूंढते हैं, कुछ ना कुछ तो समझ में आएगा ही। कह रहा है चीनी का जल में बना एक पांच परसेंट का भार अनुसार विलयन है, मतलब एक विलयन है सौ ग्राम का, उसमें पांच ग्राम क्या है चीनी घुली हुई है, तो जल कितना हो गया पंचानवे ग्राम। तो यहां पर लिखेंगे पांच प्रतिशत भारानुसार चीनी का विलयन, चीनी का कौन सा विलयन, जलीय विलयन। चलो इसका मतलब लिखना पड़ेगा अपन को, है ना। इसका मतलब ये है कि अपने पास जो है पांच ग्राम जो है चीनी घुली हुई है, कितने में, सौ ग्राम विलयन में। तो पांच gram sugar is dissolved, O English में लिख दिया कोई बात नहीं, in hundred gram of solution. Solution मतलब विलयन। अगर मैं बात करूं तो यानी कि चीनी का अगर द्रव्यमान बात करे जाए तो ये है आपका कितना पांच ग्राम, तो छोटा डब्ल्यू आ गया आपका पांच ग्राम। बड़ा डब्ल्यू बताओ आप, बड़ा डब्ल्यू हो जाएगा सौ ग्राम, नहीं सौ में से पांच घटाएंगे तो ये आ जाएगा आपका पंचानवे ग्राम। बड़ा डब्ल्यू होता है आपका विलायक, है ना, यानी सौ ग्राम का आपका पूरा विलयन है और पांच ग्राम चीनी मिली है उसमें, तो भैया विलेय कितना बचा, तो वो बचा आपका विलेय आपका जो है चीनी है, चीनी आपकी पांच ग्राम है, विलायक कितना बचा, विलायक बचा आपका पंचानवे ग्राम, पंचानवे और पांच हो गया आपका सौ। दो चीजें मिल गई, नहीं मिली? कोई डाउट तो होना नहीं चाहिए वैसे। चलो दो चीजें हो गई, चलिए आगे चलते हैं। छोटा डब्ल्यू हो गया, बड़ा डब्ल्यू हो गया, अब अपने को चाहिए छोटा एम, छोटा एम, छोटा एम। चीनी कौन है, चीनी का वैल्यू जानते हैं अपन? नहीं जानते, तो चीनी का सूत्र अपने को पहले पता होना चाहिए। चीनी का सूत्र होता है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, तो बारह इंटू बारह, एक इंटू बाईस और सोलह इंटू ग्यारह, बारह बारह एक सौ चवालीस, बाईस एकम बाईस, और ये हो जाएगा वन हंड्रेड सेवेंटी सिक्स। ये हो जाएगा आपका I think three hundred forty two, I think क्या सही ही होगा, ठीक, क्लियर इतना। तो ये आ गया आपका छोटा एम। चलिए अब अपने को क्या चाहिए, चार लोग आ गए क्या, एक दो तीन चार लोग आ गए, पांचवा निकाल लेंगे अपन, कुछ ना कुछ करके जुगाड़ है ना। चलो आगे आपसे क्या कह रहा है कि हिमांक इतना है, ओके, ग्लूकोज के जल में बने पांच, ओके ओके ओके, ये क्या दे रखा है, विलयन का हिमांक, यानी जब हमने चीनी को जल में मिलाया तो उसका हिमांक हो गया दो सौ इकहत्तर केल्विन। यहां पर लिखेंगे विलयन का हिमांक, यानी अपने पास है टीएफ कितना है दो सौ इकहत्तर केल्विन। ओके, अब हम बात करते हैं डेल्टा टीएफ कितना आएगा, तो डेल्टा टीएफ आएगा आपका T F naught minus T F. तो टी एफ नॉट कितना था आपका दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पांच, घटाएंगे आप दो सौ इकहत्तर को तो ये आएगा आपका दो दशमलव एक पांच। केल्विन में चल रहा है, केल्विन में लिख लो। ओके, अब हम लिखेंगे सूत्र से। सूत्र क्या था, सूत्र था आपका हिमांक का अवनमन का सूत्र। पता है हम इतना पापड़ क्यों बेल रहे हैं? नहीं पता। देखो <clears throat> अपने को क्या करना है, अपने को ये नहीं निकालना, अपने को निकालना है भाई ग्लूकोज वाला। अभी अपन चीनी वाले से क्या निकाल रहे हैं, तो चीनी वाले से अपन निकालेंगे के एफ, ठीक है, उसके बाद फिर ग्लूकोज वाले के पास चलेंगे। हिमांक का अवनमन देखेंगे तो क्या आएगा आपका, आ, डेल्टा टी एफ बराबर होता है आपका एक हजार छोटा डब्लू के एफ बड़ा डब्लू छोटा एम, याद हो गया होगा, यही था एक हजार के एफ छोटा डब्लू अपन बड़ा डब्लू इंटू एम, ठीक है। चल वैल्यू पुट करिए, दो दशमलव एक पांच, एक हजार का आपका एक हजार रहेगा, के छोटा डब्लू कितना है पांच, तो पांच का पांच लिखिए आप। के एफ कितना है आपका, कहाँ है भाई के एफ, के एफ ही तो निकालना है, है ना, वही से तो अपना काम बनेगा। बड़ा डब्लू कितना है, कहाँ है भाई बड़ा डब्लू, पंचानवे, छोटा एम थ्री हंड्रेड फोर्टी टू। अगर हम यहां से के एफ की वैल्यू निकालना चाहते हैं then we will get उन्नीस पना पंचानवे, ठीक है, तो दो दशमलव एक पांच इंटू उन्नीस इंटू तीन सौ बयालीस बटे में आएगा आपका एक हजार। चलिए सॉल्व करिए इनका गुणा करके। चलिए तो जब आप सॉल्व करेंगे तो ये आएगा आपका तेरह दशमलव नौ सात और मात्रक वही आपका केल्विन किलोग्राम। अब हमें बात करनी है ग्लूकोज से, है ना, ये तो अपने को निकालना ही नहीं था, है ना, अपना अभी क्वेश्चन तब तो शुरू होगा। चलो अब ग्लूकोज के बारे में बात करते हैं। ग्लूकोज के जल में बने पांच प्रतिशत विलयन, कितना प्रतिशत, पांच प्रतिशत। तो यहां पर अब बात करते हैं ग्लूकोज से, और यहां पर अपन पेन का कलर चेंज करेंगे और यहां पर अपन लिखेंगे ग्लूकोज के जल में बने, ये भी भार अनुसार है, ठीक है, इसका मतलब क्या है बताते हैं, बताते हैं, चिंता नहीं करना है। देखो भाई इसका मतलब फिर वही है कि भाई पांच ग्राम क्या है ग्लूकोज है आपका, और आपका पंचानवे ग्राम क्या है आपका यहां पर पानी है।
ओके, तो यहां पर अगर हम बात करें छोटा डब्ल्यू की, तो छोटा डब्ल्यू आपका कितना है, पांच ग्राम। बड़ा डब्ल्यू की अगर मैं बात करूं तो बड़ा डब्ल्यू कितना है आपका, तो वो आपका 95 ग्राम है। ओके, क्लियर इतना? चलो मैं यहाँ पे पार्टीशन बना दूं, नहीं तो लड़ जाएंगे ये लोग। चलो <clears throat> दोनों हो गए। हाँ, आगे क्या कह रहा है, के एफ अपने पास आ ही गया था, कितना है के एफ, तेरह दशमलव नौ सात केल्विन किलोग्राम प्रति मोल। ओके, अब क्या बचा, तीन लोग आ गए, चौथा और ढूंढो। ग्लूकोज का मोलर मास एक सौ अस्सी, यहां पर लिख लो, निकालना सिखाया था ना मैंने। ग्लूकोज कितना होता है, C six H twelve O six. चलो फिर से मैं निकालना सिखाई दे रहा हूं, बारह इंटू छह, बारह इंटू एक और छह इंटू कितना है सोलह, बारह छंग बहत्तर प्लस बारह plus ninety six, eighty four plus ninety six, it will equal to the one hundred eighty gram प्रति मोल। तो ग्लूकोज के लिए अगर हम बात करें तो छोटा एम है अपने पास वन हंड्रेड एट्टी ग्राम प्रति। इतना क्लियर ना, कोई दिक्कत? चलिए अब हम बात करेंगे आगे हेमांक में अवनमन के सूत्र से। यहां से लिखता हूं मैं, क्या है हेमांक में अवनमन का सूत्र, तो देख लो यहाँ पे ये लिखा हुआ है डेल्टा टी एफ बराबर एक हजार के एफ छोटा डब्ल्यू अपॉन बड़ा डब्ल्यू इंटू छोटा एम। तो सबकी वैल्यू दे रखी है। डेल्टा टी एफ यहाँ पे निकालेंगे अपन, तो यहाँ पे डेल्टा टी एफ का आप डेल्टा टी एफ रखेंगे, एक हजार का एक हजार रहेगा। अरे यार के एफ कितना है, तो यहाँ से आप के एफ निकालेंगे, कितना है भाई के एफ, तेरह दशमलव नौ सात, छोटा डब्ल्यू कितना है? फाइव ग्राम। बड़ा डब्ल्यू कितना है? 95 ग्राम। ग्लूकोज के लिए एम कितना है? 180, उन्नीस बना पंचानवे। Please solve it. तो ये आया आपका चार दशमलव शून्य आठ चार सात केल्विन करके आएगा। ऐसे ना लिखना हो तो आप थोड़ा और स्टाइलिश लिख सकते हैं। ये ग्लूकोज के लिए आ रहा है भाई केल्विन, यही आ रहा है ना। हमको निकालना था ग्लूकोज के विलयन का हिमांक। ओके चलिए बात करते हैं। यहां पर लिखेंगे we have to calculate freezing point of glucose solution. क्या निकालना है? ग्लूकोज के विलयन का हिमांक, यानी हमें निकालना है टीएफ, बढ़िया वाला। हाँ ठीक, चलो अगर मैं बात करूं कि भाई शुद्ध जल का हिमांक कितना है, तो यहां पर लिखेंगे freezing point of pure water, और वाटर जो है हमारा वो सॉल्वेंट है, तो वो है आपका दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पांच। तो ये जो है हमारा वो है हमारा टी एफ नॉट। ओके ठीक है, ये हमारा शुद्ध जल का हिमांक हो गया और हमें निकालना है टी एफ। चलो तो अगर हम बात करें कि भाई क्या होता है कि जैसे मान लो शुद्ध जल है, हाँ है, उसमें अगर हम कोई अवाष्पशील मतलब मिला देंगे तो हमारा जो हिमांक है वो हो जाएगा, घट जाएगा। ठीक है, तो अगर मैं देखूं तो डेल्टा टी एफ की वैल्यू होती है वो आ जाएगी आपकी टी एफ नॉट से टी एफ को घटाना पड़ेगा। तो डेल्टा टी एफ है आपका चार दशमलव कितना है, शून्य आठ पांच, और ये हमारा दो सौ तिहत्तर दशमलव और टी एफ ये। अगर अब हम टी एफ निकालना चाहते हैं तो टी एफ आप कैसे आएगा, मैथमेटिक्स तो आप जानते ही होंगे, दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच माइनस चार दशमलव शून्य आठ पाँच। घटाते कैसे, यहाँ पर मैं आपको घटा के दिखाई दे रहा हूँ, दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच ये हो जाएगा आपका चार दशमलव शून्य आठ पाँच। दस में से पाँच गया पाँच बचा, हासिल आई एक, पंद्रह में से नौ गया तो नौ छः पंद्रह, हासिल आई एक, एक में से एक गया शून्य आया, तेरह में से आ, पाँच नहीं यार <laughs> आ, तीन में से चार, तेरह में से चार गया तो नौ आया, छः आया, two hundred sixty nine point zero six five. तो ये आया आपका उत्तर, है ना। ये सवाल थोड़ा अच्छा था, अच्छे से आप प्रैक्टिस करिए, किसी प्रकार की कोई दिक्कत हो नीचे कमेंट सेक्शन पे कमेंट करके बताइए। चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, जो कि है आपकी स्क्रीन पे। क्या कह रहा है कि एक सात दशमलव एक ग्राम मतलब सत्रह दशमलव एक ग्राम हमारे पास सुक्रोज है, और आपके आसानी के लिए कि आप थोड़ा दिक्कत में ना पड़े, उसने अणुभार भी दे रखा है कि भाई सुक्रोज का जो अणुभार है तीन सौ बयालीस है, ठीक है। उसको हमने 100 ग्राम जल में घोला है तो हिमांक में zero दशमलव नाइन थ्री डिग्री सेल्सियस का डिप्रेशन हमें क्या हुआ है, फील हो रहा है, पता हुआ है, ठीक है। तो जल का मोलल अवनमन स्थिरांक यानी के एफ निकालना है। तो जो जो चीजें दे रखी है वो वो चीजें पहले लिख लेते हैं, उसके बाद आगे चर्चा करेंगे। तो सत्रह दशमलव एक ग्राम सुक्रोज यानी जो हमारा विलेय है उसकी मात्रा है हमारे पास सत्रह दशमलव एक ग्राम। आगे क्या कह रहा है, इसका अणुभार यानी विलेय का अणुभार यानी छोटा एम तीन सौ बयालीस ग्राम प्रति मोल। आगे कह रहा है सौ ग्राम जल यानी ये क्या है अपना आ, मास ऑफ विलायक यानी कैपिटल डब्ल्यू। आगे आपसे कह रहा है कि घोलने पर हिमांक में जीरो दशमलव नौ तीन डिग्री सेल्सियस की कमी आती है, यानी डेल्टा टी एफ जो है आपका जीरो दशमलव नौ तीन डिग्री सेल्सियस है। ओके, जल के लिए मोलल अवनमन स्थिरांक यानी के एफ की वैल्यू निकालनी है। हिमांक का अवनमन का एक सूत्र था जो कि हम कई सालों से पढ़ते आ रहे हैं, अभी कई बार प्रैक्टिस किया है यहाँ पर दस पंद्रह क्वेश्चन में, तो यहाँ पर लिखेंगे हिमांक के अवनमन के सूत्र से। सब लोग बताएंगे अवनमन का सूत्र क्या है, क्या होता है भैया? हम्म होता है भाई के एफ बराबर के एफ डेल्टा टी एफ बराबर एक हजार के एफ छोटा डब्लू अपॉन बड़ा डब्लू इंटू छोटा एम। यही होता है, एक बार देख लो आप, यही होता है ना, एक हजार के एफ छोटा डब्लू अपॉन बड़ा डब्लू इंटू एम। क्लियर इतना? कोई दिक्कत, कोई समस्या? चलो वैल्यू रखते हैं, डेल्टा टी एफ की वैल्यू जीरो दशमलव नौ तीन, एक हजार आपका सेम एज रहेगा। के एफ आपका कितना है, तो के एफ है अपने को निकालना है, और छोटा डब्लू कितना है तो वो है अपना सत्रह दशमलव एक, और बड़ा डब्लू कितना है तो बड़ा डब्लू है हंड्रेड, और जो हमारा छोटा एम है वो कितना है तीन सौ बयालीस। काटो पहले इससे, इतना क्लियर। दस का गुणा कराइए उस पर, दस का गुणा कराएंगे तो हो जाएगा के एफ एक सौ इकहत्तर बटे तीन सौ बयालीस, एक सौ इकहत्तर दूनी तीन सौ बयालीस, ठीक है। तो के एफ बराबर आएगा आपका जीरो दशमलव नाइन थ्री मल्टीप्लाइड बाई दो, दुत्ती छः और दो नाम अठारह, दो अंक बाद दशमलव, दो अंक बाद दशमलव लगा दो। मात्रक की अगर मैं बात करूं तो मात्रक will be degree Celsius kilogram प्रति मोल। आ रही बात समझ में? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत हो तो आप नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं, आपके जो कमेंट है उसका आंसर दिया जाएगा। चलिए, वैसे ये बहुत ही आसान क्वेश्चन था, इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन हमने क्या है कर रखे हैं। चलिए अब हम आगे चलते हैं, अब हम पढ़ते हैं अपना अगला क्वेश्चन। ये हमारा क्वेश्चन पिछले साल आया है दो हज़ार तेईस के बोर्ड एग्जाम में। पढ़ते हैं, एक वैद्युत अनपघट्य के दो ग्राम को पचास ग्राम बेंजीन में घोलने पर इसके हिमांक में इतने की कमी हो जाती है, बेंजीन के हिमांक का अवनमन स्थिरांक इतना है, तो विलेय का मोलर द्रव्यमान ज्ञात कीजिए। ठीक है, सबसे पहले हमको देखना है क्या क्या दिया हुआ है, और जो जो चीजें दी हुई हैं उनके आधार पर जो हमको निकालना है उसको अपन को क्या करना है, फाइंड आउट करना है। चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं वैद्युत अनपघट्य के दो ग्राम, यानी ये क्या दिया है, ये हमारा विलेय है, विलेय की मात्रा अपने को दे रखी है छोटा डब्लू, और ये हमारा दो ग्राम। आगे क्या दे रखा है, उसने कहा भाई पचास ग्राम बेंजीन पर घोल रहे हैं, तो पचास ग्राम बेंजीन it means ये हमारा क्या है विलायक, तो ये विलायक की मात्रा जो है हमारा पचास ग्राम। आगे इसके हिमांक में जीरो दशमलव चार केल्विन की कमी आती है, यानी this is delta T F.
आगे बेंजीन के हिमांक का अवनमन स्थिरांक दैट is के एफ अपने को दे रखा है पांच दशमलव एक दो, क्या नाम है इसका, केल्विन किलोग्राम प्रति मोल, यहां लिख लो केल्विन किलोग्राम प्रति मोल। आगे विलेय का मोलर द्रव्यमान अपने को क्या करना है, ज्ञात करना है, यानी विलेय का मोलर द्रव्यमान अपने को क्या निकालना है, एम निकालना है। चलिए शुरू करते हैं अपन। अगर हम बात करें सूत्र से तो सूत्र वही है हमारा हिमांक का अवनमन, तो यहाँ पर लिखेंगे हिमांक के अवनमन के सूत्र से। तो बचपन से सुनते आ रहे हैं कि हिमांक का जो अवनमन है उसका सूत्र क्या है, तो हम जानते हैं कि भैया जो आपका डेल्टा टी एफ होता है वो होता है आपका एक हजार के एफ छोटा डब्ल्यू अपॉन बड़ा डब्ल्यू इंटू छोटा एम। याद कर लीजिएगा, ज्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। चलो अब हमको निकालना है छोटा एम, ठीक है। तो छोटा एम निकालेंगे तो छोटा एम यहाँ आएगा और टी एफ आपका नीचे आएगा। तो अगर मैं बात करूं छोटा एम की वैल्यू की तो इट will be one thousand का वन थाउजेंड, ठीक है। के एफ कितना है तो पांच दशमलव एक दो, ठीक है। और छोटा डब्ल्यू कितना है तो वो है आपका दो ग्राम, ओके। बड़ा डब्ल्यू कितना है तो वो है आपका पचास ग्राम, ओके। और डेल्टा टी एफ आपका नीचे आ जाएगा तो ये है आपका जीरो दशमलव चार केल्विन। चलो इस जीरो से ये वाला जीरो कैंसिल हो गया, ठीक है, क्लियर ना इतना। पांच चौको बीस तो ये हो जाएगा दो, इससे दोनों उड़ जाएंगे। तो अगर मैं बात करूं तो यह है आपका सौ गुणे, तो ये आएगा आपका पांच दशमलव एक दो। जब आप इसका गुणा कराएंगे तो यू विल फाइंड पांच सौ बारह और उसका मात्रक वही रहेगा ग्राम प्रति मोल। तो जो आपका आंसर है वो ये रहेगा आपका पांच सौ बारह ग्राम प्रति मोल। क्लियर इतना, कोई दिक्कत? तो ये आएगा इसका मोलर द्रव्यमान। चलिए अब हम आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस। चलिए ये है हमारा क्वेश्चन अगला दो हज़ार बीस में आ चुका है। चलिए पढ़ते हैं। पच्चीस दशमलव छह ग्राम सल्फर को एक हजार ग्राम नेफ्थलीन में घोला गया है, जिसका हिमांक अस्सी दशमलव एक डिग्री सेल्सियस है और हिमांक में अवनमन जीरो दशमलव छह आठ डिग्री सेल्सियस प्रेक्षित किया जाता है। सल्फर के अणुभार की गणना करनी है, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं है क्या क्या। तो हमारा सल्फर है और सल्फर को हमने घोल रखा है नेफ्थलीन में। तो सल्फर क्या है? तो सल्फर है हमारा विलेय और नेफ्थलीन है हमारा विलायक, ओके। तो हमारी जो सल्फर की मात्रा है वो हमारी कितनी है, पच्चीस दशमलव छह ग्राम, यानी छोटा डब्ल्यू जो है हमारा वो है हमारा पच्चीस दशमलव छह ग्राम।
आगे अगर हम बात करते हैं 1000 ग्राम नेफ्थलीन, तो नेफ्थलीन है हमारा विलायक और विलायक की मात्रा हम प्रेजेंट करते हैं कैपिटल डब्ल्यू से, तो कैपिटल डब्ल्यू है हमारा 1000 ग्राम। ओके, जिसका हिमांक 80.1 डिग्री सेल्सियस है उससे मजाक नहीं करेंगे। आगे हिमांक में अवनमन जो है जीरो दशमलव छह आठ डिग्री सेल्सियस है, तो ये है हमारा डेल्टा टी एफ। तो चाहे आप इसे डिग्री सेल्सियस में लिखो अवनमन को, अवनमन या उन्नयन के बारे में मैंने बताया, चाहे आप इसे डिग्री सेल्सियस में लिखिए और चाहे आप इसे केल्विन में लिखिए, दोनों की वैल्यू क्या होती है, बराबर होती है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव सिक्स एट केल्विन लिख लो, ठीक है, बात एक ही है। आगे सल्फर के अणुभार की गणना कीजिए, अपने को क्या निकालना है, एम निकालना है। ओके, आगे हम बात करते हैं के एफ की, तो के एफ जो है हमारा वो है छह दशमलव आठ केल्विन किलोग्राम प्रति मोल। ओके, हमें निकालना है क्या, सल्फर के अणुभार की गणना करनी है, तो सूत्र वही लगाएंगे हिमांक के अवनमन के सूत्र से। तो लिखेंगे हिमांक के अवनमन के सूत्र से, तो क्या होता है भैया हिमांक का अवनमन, तो हिमांक का अवनमन होता है डेल्टा टी एफ बराबर एक हजार के एफ छोटा डब्ल्यू अपन बड़ा डब्ल्यू इंटू छोटा एम। ठीक है, अपने को निकालना है छोटा एम, तो छोटा एम बराबर क्या हो जाएगा, एक हजार आपका सेम एज रहेगा, के एफ, के एफ कितना है सिक्स पॉइंट एट, छोटा डब्ल्यू ट्वेंटी फाइव पॉइंट सिक्स, बड़ा डब्ल्यू एक हजार और छोटा एम तो हो गया था, डेल्टा टी एफ जीरो दशमलव सिक्स एट। ओके, डेसिमल हटाइए यहां से, यहां से, तो ये आपका ये हट जाएगा और एक हजार से एक हजार कैंसिल, अड़सठ से अड़सठ कैंसिल, तो एम की वैल्यू आ गई आपकी 256 ग्राम प्रति मोल। This is your answer. ठीक है, कोई दिक्कत? चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब हम अपना अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 25। ठीक है, ये दो बार आ चुका है बोर्ड एग्जाम में, 2020 में और 2022 में। पढ़ते हैं इसे। 45 ग्राम इथाइलिन ग्लाइकॉल है और उसको 600 ग्राम जल में मिलाया गया है। ठीक है, विलयन के हिमांक में अवनमन एवं हिमांक की गणना करनी है, ठीक है। तो हमें ये बताना है कि हिमांक में अवनमन कितना हुआ विलयन का और उसका हिमांक जो है वो भी बताना है भाई कितना होगा। चलिए अब हम इसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम क्वेश्चन की क्रोनोलॉजी समझते हैं। क्वेश्चन ये कह रहा है आपसे कि जो हमारा विलयन है, ठीक है, वो किस किस से मिलके बना है, वो बना हुआ है आपका इथाइलिन ग्लाइकॉल और जल। तो सबसे पहले हम बात करें इथाइलिन ग्लाइकॉल की, तो इथाइलिन ग्लाइकॉल का अपने को सूत्र पता होना चाहिए, क्योंकि इथाइलिन ग्लाइकॉल जो है वो हमारा विलेय है और अगर हमको विलेय का सूत्र पता नहीं है तो हम विलेय का मोलर द्रव्यमान नहीं निकाल सकते, और अगर हम मोलर द्रव्यमान नहीं निकालेंगे तो छोटा एम कहाँ से लाएंगे, और छोटा एम नहीं लाएंगे तो हमारा जो क्वेश्चन ही वही जो है शुरू ही होने से पहले ही खत्म हो गया, शुरू ही नहीं हो पाएगा। चलिए हम स्टार्ट करते हैं इसको। चलिए, तो आखिर दिया क्या क्या है, तो दिया है सबसे पहले इथाइलिन ग्लाइकॉल। इसके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं कि भाई इथाइलिन ग्लाइकॉल क्या होता है। इथाइलिन ग्लाइकॉल, अब आपके में एक चैप्टर है जिसका नाम है एल्कोहल, ठीक है। अल्कोहल में जो है टाइप्स ऑफ अल्कोहल है और ये आपका सेकेंडरी अल्कोहल है। अगर मैं बात करूं कि अल्कोहल के बारे में तो ये इसका जो सूत्र होता है वो होता है आपका C H two O H, sorry ये डाईहाइड्रिक अल्कोहल है, ठीक है, C H two O H. Clear. ये कौन सा अल्कोहल है, ये आपका डाईहाइड्रिक अल्कोहल है, ठीक है। तो ये होता है इसका सूत्र इथाइलिन ग्लाइकॉल का, ठीक है। अगर हम बात करें इसका आ, क्या नाम है उसका, अगर हम इसके आणविक द्रव्यमान की बात करें या आणविक या मोलर द्रव्यमान की बात करें तो वो कितना होगा, तो यहाँ पर लिख लेते हैं आणविक द्रव्यमान। तो यहाँ पर देखो सी कितने हैं, दो ठो सी है, तो दो इंटू कितने हो जाएंगे बारह, ओके। एच कितने हैं, तो दो दो चार दो छः, तो ये आपके एच छः है तो छः इंटू एक, ओके। ओ कितना है, तो ओ आपके दो है, एक ये है एक ये है, तो ये हो जाएगा आपका दो इंटू सोलह, बारह दूनी चौबीस, छः कम छः और सोलह दूनी बत्तीस, चौबीस छः तीस और तीस और बत्तीस हो जाएगा बासठ, बासठ क्या हो जाएगा ग्राम बासठ। तो ये आ गया आपका आणविक द्रव्यमान। तो इसका अगर हम वो देखें मात्रक तो ग्राम प्रति मोल, तो बासठ ग्राम प्रति मोल आ गया आपका छोटा एम। चलिए अब हम बात करते हैं भाई, ये तो आ गया अपना छोटा एम, ये 45 ग्राम क्या दिया है, तो ये आपका दिया हुआ छोटा डब्ल्यू 45 ग्राम, ओके। आगे मैं बात करूं तो ये 600 ग्राम क्या दे रखा है, तो 600 ग्राम जल यानी कैपिटल डब्ल्यू जो है हमारा वो है 600 ग्राम।
ओके, आगे अगर बात करें तो विलयन के हिमांक में अवनमन, यानी अपने को क्या निकालना है, हिमांक में अवनमन यानी डेल्टा टी एफ। ओके, बस यही निकालना है और क्या है। चलो शुरू करते हैं। के एफ अपने पास प्रोवाइडेड है 1.86, ओके, और केल्विन किलोग्राम प्रति मोल। सबसे पहले हिमांक में अवनमन को देखते हैं, तो यहाँ पर हम सूत्र लगाएंगे हिमांक के अवनमन के सूत्र से। अब तो आपको याद हो गया होगा, 25वां सवाल चल रहा है भाई, है ना। हिमांक के अवनमन के सूत्र से, चलो तो हिमांक का अवनमन का सूत्र अगर हम देखें तो होता है डेल्टा टी एफ बराबर 1000 के एफ छोटा डब्ल्यू अपॉन बड़ा डब्ल्यू इंटू छोटा एम, ठीक है, क्लियर इतना। चलो अब हम बात करते हैं डेल्टा टी एफ ही निकालना है, तो डेल्टा टी एफ बराबर हो जाएगा आपका 1000 सेम एज रहेगा, ठीक है। के एफ कितना है तो आपका 1.86, ओके। छोटा डब्ल्यू कितना है, छोटा डब्ल्यू है 45, बड़ा डब्ल्यू कितना है 600, और ये कितना है भाई 62, ओके। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, चलो गुणा करा देते हैं, ये हो जाएगा आपका अट्ठारह दशमलव छः, forty five, sixty two into six, okay. अगर मैं इसे भाग दूं तो बासठ का ये तीन बार में कटेगा तो जीरो दशमलव तीन आएगा, ठीक है, क्लियर इतना। और ये कटेगा तो जीरो दशमलव एक कर लो यहाँ पे, और ये आ जाएगा आपका दो, ठीक है। तो ये आएगा आपका चार दशमलव पाँच बटे दो। आप इसका डिवाइड देंगे तो आएगा आपका दो दशमलव दो पाँच, तो दो दशमलव दो पाँच केल्विन ये आया आपका डेल्टा टी एफ, यानी हिमांक में जो अवनमन है वो आया आपका दो दशमलव दो पाँच केल्विन, ठीक है। ये क्योंकि ये जो टेम्परेचर डिफरेंस होता है अवनमन, है ना, या उन्नयन, तो अगर मैं इसकी बात करूं तो ये आपका आएगा दो दशमलव दो पाँच डिग्री सेल्सियस भी आप लिख सकते हैं इसे, ठीक। तो ये आया आपका डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट या हिमांक में अवनमन। इतना आपको समझ में आया कि नहीं आया? एक बार अच्छे से देखिए आप इसे, समझ में आ गया ना, कोई दिक्कत तो है नहीं। चलिए अब हम बात करते हैं आगे। आगे कह रहा है कि हमें विलयन के हिमांक की भी गणना करनी है। देखो भाई जो जल है उसका हिमांक कितना होता है, तो शुद्ध जल का जो हिमांक होता है वो होता है हमारा जीरो डिग्री सेल्सियस। यहाँ पर आप लिख सकते हैं शुद्ध जल का हिमांक बराबर जीरो डिग्री सेल्सियस, शुद्ध जल का हिमांक।
हिमांक बेसिकली वह टेम्परेचर होता है जिस पर कोई द्रव जो है हमारा सॉलिड में चेंज हो जाए, तो जीरो डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो अगर हम बात करें तो ये आपका टी एफ नॉट है, अपने को निकालना है टी एफ, है ना, क्लियर इतना। जब हम किसी चीज को विलयन में, विलायक में अगर हम अवाष्पशील विलयन मिला देते हैं तो उसका हिमांक क्या हो जाता है, कम हो जाता है, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं भाई कि टी एफ हमारा कितना आएगा, तो इससे हमारा क्या हो जाएगा, घटना चाहिए, तो ये हो जाएगा आपका दो दशमलव दो पांच। तो you will get two point two five degree Celsius का आएगा माइनस का, है ना। जीरो से आप घटाएंगे तो आपका जो हिमांक में जो आपका अवनमन है तो वो आ गया आपका two point two five degree Celsius and जो विलय, जो आपका <coughs> विलयन का हिमांक हो जाएगा वो हो जाएगा आपका माइनस दो दशमलव दो पांच डिग्री सेल्सियस। अगर आप चाहें इसको तो आप इसे क्या कर सकते हैं, केल्विन में चेंज कर सकते हैं। केल्विन में चेंज करने के लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पांच को क्या करना पड़ेगा, जोड़ना पड़ेगा। ये आपका माइनस दो दशमलव दो पांच है, ठीक है। अब आप इसे सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक, क्लियर इतना, कोई डाउट कोई समस्या नहीं होनी चाहिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब हम बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। ये हमारा प्रश्न पिछले साल आ चुका है दो हज़ार तेईस में, ठीक है। पढ़ते हैं इसे। एक प्रोटीन के 200 सेंटीमीटर क्यूब जलीय विलयन में एक दशमलव दो छह ग्राम प्रोटीन घुला हुआ है। प्रोटीन का मोलर द्रव्यमान अपने को दे रखा है इकसठ दशमलव शून्य दो दो ग्राम प्रति मोल है। तीन सौ केल्विन पर इस विलयन का परासरण दाब क्या होगा, ये अपने को निकालना है, ठीक है। ये भी आपका कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी से रिलेटेड क्वेश्चन है। और अगर मैं बात करूं तो हमको क्या है कि सबसे पहले सूत्र पता होना चाहिए, भैया परासरण दाब वाला क्या होता है सूत्र, है ना। तो कई बार हम बता चुके हैं कि भाई आपको सूत्र याद करना ही पड़ेगा, बिना सूत्र याद किए काम नहीं चलेगा, ठीक है। तो परासरण दाब का फटाक से सूत्र आपको अगर याद हो तो लिखिए, ठीक है, और नहीं याद हो तो देख के लिखिए। चलिए, तो अगर हम बात करें परासरण दाब का सूत्र से, तो यहाँ पर लिखेंगे परासरण दाब के सूत्र से, परासरण दाब के सूत्र से क्या होता है भाई साहब परासरण दाब का सूत्र, तो ये होता है आपका पाई बराबर सी एस टी। ये बढ़िया सूत्र है भाई, इसमें कुछ दिक्कत है नहीं, ठीक है। सी को अगर मैं बात करूं तो ये होता है आपका, क्या होता है सी, सी होता है एन बटे वी एस। एन का अगर मैं बात करूं तो ये आपका ऐसे निकलेगा, छोटा डब्लू बटे छोटा एम इंटू we यहां हो गया और एस टी। तो परासरण दाब का ये अपना सूत्र आ गया। सब चीजें दे रखा है, निकालने में दिक्कत क्या है, ठीक है, ठीक है ना। तो एक प्रोटीन के 200 सेंटीमीटर क्यूब यानी अपने को आयतन दे रखा है कितना, 200 सेंटीमीटर क्यूब। समस्या ये है कि भाई आयतन जो है अपने को चाहिए है लीटर में, ठीक है। तो एक सेंटीमीटर क्यूब में कितने लीटर होते हैं ये अपने को पता होना चाहिए, नहीं पता है तो कहानी खत्म है। तो यहाँ पर प्राचीन काल में गणित पढ़ा करते थे अपन, तो वहां पर अपने को बताया गया था कि भाई जो सेंटीमीटर क्यूब और लीटर में क्या संबंध होता है। तो यहाँ पर होता है एक सेंटीमीटर क्यूब बराबर होता है आपका दस की घात माइनस तीन लीटर, ठीक है। एक और लिख लो, एक मीटर क्यूब बराबर होता है आपका दस की घात, ए भाई दस कैसा बन रहा है, चलो एक मीटर क्यूब बराबर होता है दस की घात तीन लीटर, ठीक है। अभी आपके लिए इतनी जानकारी आवश्यक है। यहां लिखेंगे दो सौ into ten to the power minus three litre, ठीक है, जीरो दशमलव दो लीटर। वी का तो अपना काम चल गया, छोटा डब्लू, छोटा डब्लू मतलब विलयन में प्रोटीन का द्रव्यमान ये है, तो छोटा डब्लू भी अपने को मिल गया कितना, एक दशमलव दो छह ग्राम। अब हम बात करेंगे आगे, आगे अगर हम देखें तो ये क्या है इकसठ दशमलव शून्य दो दो, तो ये है हमारा प्रोटीन का मोलर द्रव्यमान यानी छोटा एम। चलो आगे देखते हैं और क्या है। आगे अगर हम देखें तो 300 केल्विन पर, यानी ये टेम्परेचर है हमारा कितना 300 केल्विन, ओके। आगे अगर हम बात करें तो हमको क्या निकालना है, परासरण दाब अपने को क्या निकालना है, पाई निकालना है, ठीक है। चलो कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। एस की वैल्यू अपने पास दे ही रखी है जीरो दशमलव जीरो आठ तीन। एक बात मैं आपको बताऊं, इनका मात्रक जरूर ध्यान रखिएगा, क्या होता है लीटर बार प्रति प्रति मोल, ठीक। हाँ एस की वैल्यू आपको देगा, आपको टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है, याद रख लीजिए तो बहुत अच्छी बात है। पाई बराबर हो जाएगा आपका कितना, छोटा डब्ल्यू की वैल्यू कितनी है एक दशमलव दो छह, और एस की वैल्यू कितनी है तो जीरो दशमलव जीरो आठ तीन, टी की वैल्यू कितनी है तो तीन सौ, छोटा एम की वैल्यू कितनी है इकसठ दशमलव शून्य दो दो, वी की वैल्यू कितनी है जीरो दशमलव दो। चलिए इसको आप सॉल्व कर लीजिए, जो आंसर आएगा वो आपका परासरण दाब होगा। चलिए कर लेते हैं इसको सॉल्व।
एक दशमलव दो छः, जीरो दशमलव जीरो आठ तीन, तीन सौ डिवाइडेड बाय जीरो दशमलव दो डिवाइडेड बाय इकसठ दशमलव शून्य दो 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 दशमलव पाँच सात। तो हम देखते हैं ये जो डिवाइड करने पर हमारा आंसर आया वो आया है दो दशमलव पाँच सात बार। ठीक, कोई दिक्कत? चले, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन था और ऐसे ही क्वेश्चंस बोर्ड एग्जाम में आपसे पूछे जाते हैं। चलिए अब हम आगे चलते हैं। अगला प्रश्न 27, 27 डिग्री सेल्सियस पर यूरिया जिसका अणुभार 60 है कि 5% डब्ल्यू बटे वी जलीय विलयन का परासरण दाब ज्ञात कीजिए। एस बराबर हमारे पास इतना दे रखा है और ये हमारा जो क्वेश्चन है ये आया था 2023 में सीबी सेट का। ठीक है, चलिए तो अगर हम बात करें कि क्वेश्चन में दिया क्या क्या है, हमको निकालना है क्या क्या है, तो वो देखते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं क्या दिया है। तो सबसे पहले वो कह रहा है 27 degree Celsius, this is temperature. तो टेम्परेचर कितना है, 27 डिग्री सेल्सियस। और टेम्परेचर आपको ध्यान रखना है केल्विन में लिखना है, तो ये डिग्री सेल्सियस में, तो केल्विन में जब लिखेंगे तो 273 आप जोड़ के लिखेंगे तो ये हो जाएगा आपका 300 केल्विन। तो टेम्परेचर तो हो गया अपने पास। आगे यूरिया का अणुभार यानी छोटा एम है अपने पास 60, ओके, ग्राम प्रति मोल। आगे आपसे कह रहा है जलीय विलयन का परासरण दाब ज्ञात करना है, अपने को निकालना है पाई। एस कितना है, तो एस है अपने पास जीरो दशमलव जीरो आठ दो एक लीटर वायुमंडल प्रति केल्विन प्रति मोल। ओके, तो अपने को निकालना है परासरण दाब। ठीक है, परासरण दाब का सूत्र क्या होता है, तो यहां लिखेंगे परासरण दाब के सूत्र से, परासरण दाब के सूत्र से। तो क्या था परासरण दाब का सूत्र, तो पाई बराबर था सी एस टी। ओके, तो अगर हम सी की वैल्यू की बात करें तो भाई सी क्या होता है, है ना, तो सी एस टी। तो सी की अगर हम बात करें तो सी होती है आपकी मोलरता। ठीक है, अगर हम यहाँ पर देखें तो सी को अलग से निकाले ले रहे हैं, चलो यहाँ पर साइड में सी को निकाले ले रहे हैं। तो सी के लिए अगर हम बात करें तो हो जाएगा आपका क्या कि विलेय के मोलों की संख्या, यहाँ पर लिख लो साइड में, विलेय के मोलों की संख्या बटे विलयन का आयतन लीटर में।
ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं, ठीक है। अब ये पांच परसेंट का मतलब ये है कि भैया पांच ग्राम जो हमारा, ये कह रहा है ना पांच परसेंट डब्ल्यू बटे वी, तो पांच परसेंट डब्ल्यू बटे वी का मतलब ये है कि जो पांच ग्राम हमारा यूरिया है कितने में, हंड्रेड एम एल विलयन में, ठीक है। तो अगर हम बात करें यहां पर तो हो जाएगा आपका पांच ग्राम, ठीक है। मोल कैसे निकलेंगे, तो मात्रा बटे अणुभार, अणुभार कितना है साठ, ऐसे ही होगा ना, और आयतन कितना है लीटर में, this is not litre, this is millilitre. अगर हम लीटर में बात करेंगे तो हो जाएगा आपका सौ बटे एक हजार, यानी एक बटे दस। तो यहां पर आप लिखेंगे एक बटे दस, इस जीरो से वाला जीरो कैंसिल, तो ये आ गया आपका पांच बटे छह। और मात्रक अगर हम देखें तो इसका मात्रक हो जाएगा मोल पर लीटर, ठीक है। तो सी की वैल्यू आ गई पांच बटे छह, रखते हैं यहाँ पे, पाई बराबर हो जाएगा आपका, सी की वैल्यू है पांच बटे छह, एस की वैल्यू है जीरो दशमलव जीरो आठ दो एक और टी की वैल्यू है अपना तीन सौ, छह पंचे तीस, पचास आया ये, गुणा कराइए दो पाँच जीरो, जीरो दशमलव जीरो आठ दो एक, करिए सॉल्व इसे, गुणा कराना है केवल। तो यह है आपका बीस दशमलव पाँच दो पाँच वायुमंडल। उम्मीद करते हैं ये आपसे क्वेश्चन बन रहे होंगे, बहुत ही आसान और बहुत ही छोटे छोटे क्वेश्चन है परासरण दाब के, ठीक है। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट। अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की, ये भी आपका पिछले साल बोर्ड एग्जाम में आ चुका है, ठीक है। तो इससे सिद्ध होता है कि जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है इससे लगभग लगभग दो प्रश्न आते ही आते हैं। हमने देखा है कि भाई आ, जो इससे पहले क्वेश्चंस कर रहे थे तो उसमें भी दो हज़ार तेईस में आए हुए थे, ये भी दो हज़ार तेईस में आए हुए हैं, है ना। तो आप अच्छे से इनको पढ़िएगा, बिल्कुल इनको मजाक में मत लीजिएगा, है ना। और बिल्कुल छोटे छोटे सूत्र हैं और बिल्कुल आसान से प्रश्न है, क्या दिक्कत है, दो मिनट में दो नंबर मिल रहे हैं, है ना, तो आराम से ले लो। चलो क्या कह रहा है, सत्ताईस डिग्री सेल्सियस पर एम बटे टेन यूरिया विलयन का परासरण दाब ज्ञात करना है। ओके, तो सबसे पहले हम परासरण दाब का सूत्र लिखते हैं। परासरण दाब के सूत्र से क्या था परासरण दाब का सूत्र, तो पाई बराबर सी एस टी, ठीक।
अब देखो हमारे पास सी होना चाहिए, तो सी हमारे पास है एम बटे टेन, तो एम बटे टेन मतलब वन बटे टेन मोलर। ओके, एस है हमारे पास जीरो दशमलव जीरो आठ दो एक, ठीक है, मात्रक लिखेंगे इसका लीटर वायुमंडल, ठीक है, प्रति केल्विन प्रति मोल। ओके, और टी की अगर मैं बात करूं तो टी हमारे पास 27 डिग्री सेल्सियस, अगर हम इसे देखते हैं तो ये हो जाएगा आपका 27 प्लस दो सौ तिहत्तर यानी 300 केल्विन टी हो गया। तो बस रखना है यहाँ पे और कुछ नहीं है। सी की वैल्यू कितनी है तो एक बटे दस, एस की वैल्यू जीरो दशमलव जीरो आठ दो एक, तो सी एस हो गया, और टी की वैल्यू अगर हम देखें तो तीन सौ, एक जीरो से आपका एक जीरो कैंसिल, तो ये पाई बराबर हो जाएगा जीरो दशमलव जीरो आठ दो एक मल्टीप्लाइड बाई थर्टी। तीस का गुणा कराइए आप, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तीन बटी चौबीस, चार अंक बाद दशमलव तो एक दो तीन चार, तो यहाँ पर आप दशमलव लगाएंगे, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं तो ये आ गया आपका दो दशमलव चार छः तीन वायुमंडल। छोटे छोटे क्वेश्चन है, ठीक है, कोई दिक्कत की बात ही नहीं, आराम से क्वेश्चन करो और नंबर लो, है ना। इसमें तो आपके नंबर कटने भी नहीं है, ठीक है, अगर आप करोगे नहीं तो मिलेंगे भी नहीं। चलिए पढ़ते हैं अपन अगले क्वेश्चन को। एक पदार्थ के 45 ग्राम प्रति लीटर के घोल का 20 डिग्री सेल्सियस पर परासरण दाब अपने को दे रखा है और विलयन के स्थिरांक का मान अपने को क्या करना है, ज्ञात करना है। हमें निकालना है विलयन के स्थिरांक यानी एस का मान निकालना है। दे, दे क्या रखा है तो परासरण दाब दे रखा है तीन दशमलव दो वायुमंडल, तो लिख लेते हैं परासरण दाब बराबर तीन दशमलव दो वायुमंडल। ओके, चलो, पदार्थ 45 ग्राम प्रति लीटर का घोल है। अगर मैं सी की बात करूं, ये अपने को दिया हुआ है आ, <clears throat> ग्राम प्रति लीटर, है ना, मोल प्रति लीटर में निकालना है, तो ये हो जाएगा आपका 45 बटे कौन है भाई 342, ठीक है। इसे आप चाहें तो 9 से काट दीजिए, नौ पना पैंतालीस होता है और नौ का नौ, नौ दूनी अठारह, नौ तिया सत्ताईस, है ना, तो तीन बार में नौ चौको छत्तीस, तीन सत्ताईस सात और दो नौ आठ बहत्तर, तो पाँच बटे अड़तीस, और ये हो जाएगा आपका मोल प्रति लीटर। ओके, तो ये हो गया अपना सी, ठीक है। टी की अगर मैं बात करूं तो टी की बात आप ऐसे कर सकते हैं कि भाई टी जो है हमारा 20 डिग्री सेल्सियस है, तो 20 प्लस दो सौ तिहत्तर केल्विन, तो ये हो जाएगा आपका दो सौ तिरानवे केल्विन।
ठीक, अब बात आती है भाई सी को ऐसे क्यों लिख दिया, है ना, आया विचार नहीं आया? चलो मैं आपके विचार को देखते हैं, सी को वैल्यू देखते हैं। सी जो होती है मोलरता होती है बेसिकली, ठीक है। सी की अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा विलेय के मोलों की संख्या, विलेय के मोलों की संख्या बटे विलयन का आयतन लीटर में। ओके, अगर हम मोल देखें तो ये हो जाएगा आपका विलेय का द्रव्यमान। मैं ये बता रहा हूं कि ये कैसे आया, ठीक है, विलेय का द्रव्यमान और ये हो जाएगा आपका विलेय का मोलर द्रव्यमान इंटू विलयन का आयतन लीटर में। एक चीज सुनो आप, देखो उसने ये दे रखा है कि भाई विलेय का द्रव्यमान और विलयन का आयतन, यानी ये मैं कलर चेंज कर दूं थोड़ा अच्छे समझ में आए। उसने दे रखा है कि ये वाला पोर्शन और ये वाला पोर्शन, इसकी वैल्यू दे रखी है उसने 45, तो 45 ये आ गया आपका ये। और विलेय का मोलर द्रव्यमान है आपका या अणुभार, वो है आपका 342, तो ये आपका यहां से आया C. Are you getting my point? ठीक है, समझ में आ गया होगा वैसे, उम्मीद है मुझे आप पर इतनी। चलिए आगे चलते हैं, वही परासरण दाब का सूत्र लगाएंगे। यहां पर लिखते हैं परासरण दाब के सूत्र से क्या होता है भाई, पाई बराबर सी एस टी। ठीक, पाई अपने पास है 3.2, सी अपने पास है पांच बटे अड़तीस, एस अपने को निकालना है और टी हो जाएगा 293। चलो गुणा सुना कराते हैं, तो एस बराबर आएगा आपका 3.2 मल्टीप्लाइड बाई 38 अपॉन 5 इंटू 293। गुणा कराइए और जो आएगा उसको लिखिए। जब आप गुणा कराएंगे और जो आएगा वो आएगा आपका नियर अबाउट जीरो दशमलव जीरो आठ तीन। ठीक है, क्लियर इतना?
अब मात्रक क्या लिखेंगे, तो मात्रक वही है आपका, लीटर वायुमंडल प्रति केल्विन प्रति मोल। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। तो ये कह रहा है आपसे कि यदि जल का परासरण दाब 27 डिग्री सेल्सियस पर इतना है तो टेम्परेचर अपने को कितना दे रखा है, 27 डिग्री सेल्सियस। अगर मैं बात करूं इसकी केल्विन में तो 27 प्लस दो सौ तिहत्तर यानी ए भाई 27 प्लस दो सौ तिहत्तर यानी 300 केल्विन। ओके, कितना है, जीरो दशमलव सात पांच वायुमंडल, यानी ये आपका पी, ये है आपका पाई जीरो दशमलव सात पांच वायुमंडल। ओके, आगे कह रहा है आपसे कि ढाई लीटर जल में घुले, यानी आयतन कितना है आपका ढाई लीटर जल में घुले सी ए सी एल टू, उसके लिए आई जो है आपका दे रखा है उसने दो दशमलव चार सात। ठीक है, मात्रा परिकलित करनी है कि भाई कितना, कितने ग्राम ये क्या है इसमें घुला हुआ है, यानी अपने को क्या निकालना है, डब्ल्यू निकालना है। ओके, कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब क्वेश्चन को समझते हैं, क्वेश्चन के आ, कहने का तात्पर्य समझते हैं भाई क्वेश्चन क्या बोल रहा है ना। आ, तो चलिए शुरू करते हैं भाई। तो सबसे पहले हमें क्या है, परासरण दाब का सूत्र आना चाहिए। तो परासरण दाब के सूत्र से यहाँ पर लिखेंगे परासरण दाब का जो हमारा सूत्र था वो क्या था आपका, तो वो अरे भाई साहब कहाँ गया, परासरण दाब का जो हमारा सूत्र था वो था पाई बराबर सी एस टी, यहाँ पर लिखेंगे आई सी एस टी। ठीक है, ये आर या एस एक ही चीज होती है। अब हम यहाँ पर पाई की वैल्यू है तो वो रख देंगे जीरो दशमलव सात पांच। आई कितना है, तो आई है हमारे पास दो दशमलव चार सात, एस एस कितना है तो जीरो दशमलव जीरो आठ दो एक, वो सी रह गया है, सी की बात में चर्चा कर लेंगे। टी कितना है तीन सौ। अब रह गया हमारा सी, तो सी को हमने अलग कर लिया। ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं। सी है मोलरता, अगर हम सी की बात करें तो हो जाएगा नंबर ऑफ मोल्स बटे आयतन लीटर में। क्लियर इतना, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। चलो, अगर नंबर ऑफ मोल्स को भी अगर हम उड़ा दें तो ये हो जाएगा आपका विलेय की मात्रा, यहां पर लिखेंगे सी ए सी एल टू की मात्रा बटे सी ए सी एल टू का मोलर द्रव्यमान या अणुभार ठीक है, और आयतन किसका, विलयन का, तो यहां पर लिखेंगे विलयन का आयतन लीटर में। आ रहा है समझ में कि नहीं आ रहा? ये जो चीज है ये हमारी सी के बदले में लिखी है, किसके बदले में लिखी है, सी के बदले में। ओके हाँ ठीक है, चलो जीरो दशमलव सात पांच आप सेम एज लिखेंगे, इससे भी आप मजाक नहीं करेंगे, जैसा लिखा है वैसा लिखेंगे। दो दशमलव चार सात, जीरो दशमलव जीरो आठ दो एक, तीन सौ। सी ए सी एल टू की मात्रा यही अपने को निकालनी है। सी ए सी एल टू का अणुभार, तो सी ए सी एल टू का अणुभार के लिए अगर हम देखें तो C A C L two ऐसे अणुभार देखें तो सी ए का कितना होता है चालीस और सी एल का होता है साढ़े पैंतीस, लेकिन ये दो लोग हैं तो इंटू दो कर दो, तो हो जाएगा आपका चालीस और ये हो जाएगा आपका सेवेंटी वन, सात चार ग्यारह, एक सौ दस, एक सौ ग्यारह, ठीक। तो एक सौ ग्यारह ग्राम प्रति मोल ये आया आपका। तो यहां पर आप लिखेंगे अणुभार जो है आपका एक सौ ग्यारह, ठीक है। विलयन का आयतन लीटर में कितना है भाई, ढाई लीटर, ठीक। अब हमें निकालना है डब्ल्यू, ओनली डब्ल्यू, तो ओनली डब्ल्यू निकालना है तो डब्ल्यू बस को ऐसे सर्किल लगा लो और इसे थोड़ा साइड कर दो, तो ये वहां जाएंगे, तो यहां पर लिखेंगे डब्ल्यू इक्वल टू एक सौ ग्यारह मल्टीप्लाइड बाई ढाई मल्टीप्लाइड बाई एक सौ ग्यारह मल्टीप्लाइड बाई ढाई मल्टीप्लाइड बाई जीरो दशमलव सात पांच, ओके, अपॉन दो दशमलव चार सात मल्टीप्लाइड बाई जीरो दशमलव जीरो आठ दो एक मल्टीप्लाइड बाई थ्री हंड्रेड। चलिए सॉल्व करिए इसे, और जो सॉल्व करने के बाद आंसर आएगा ग्राम में, वही आपकी क्या होगी, मात्रा होगी। करिए सॉल्व, तो ये अपना हल करने पे आया थ्री पॉइंट टू फोर ग्राम, ठीक है, क्लियर इतना। तो यहाँ पर आपके जो बहुत इंपॉर्टेंट न्यूमेरिकल्स थे जो प्रीवियस ईयर में आ चुके थे, ये विलयन चैप्टर के खत्म हुए। अब हम आगे चलते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। निम्न अभिक्रिया वाले सेल का विद्युत वाहक बल ज्ञात करना है। Zn plus two A G plus after reaction Zn dipositive plus two A G. Okay, सबसे पहले हम समझते हैं कि क्वेश्चन क्या कह रहा है और हमको निकालना क्या है। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए तो अब हम आसानी से समझने का प्रयास करेंगे हमको निकालना क्या है। हमको निकालना है सेल का विद्युत वाहक बल। ओके, समझना मेरी बात को अच्छे से कि सबसे पहले हमें सेल के विद्युत वाहक बल का पता होना चाहिए, भाई होता है क्या है, ठीक है। तो हम बात करते हैं सेल के विद्युत वाहक बल का सूत्र, तो ये होता है E naught of cell equal to the E naught of cathode और E naught of anode. Okay, यानी reduction potential of cathode minus reduction potential of anode. पहला काम हमारा यह है कि इसमें से हमें यह पता करना है कि भाई कैथोड का कौन सा है और एनोड का कौन सा है, इनमें से कैथोड कौन सा है और एनोड कौन सा है। अगर हम ये पता कर पाते हैं तो हमारा पूरा काम बन गया। अब हमें ये नहीं है पता कि भाई एनोड वाला ये है कि ये है कि ये है, अब समझ में नहीं आ रहा भाई, समझना तो पड़ेगा ना। तो देखो ये जो रिएक्शन दे रखी है उसे हम फिर से रीराइट करेंगे। तो यहाँ पर आपका रिएक्शन कुछ इस तरह से दे रखा है, टू ए जी, अच्छे समझना नहीं, समझ में नहीं आएगा फिर नहीं कहना आप, ठीक है। और बहुत आसान क्वेश्चन है और मतलब बहुत ही कम कैलकुलेशन वाला है, तो आपका समझना बड़ा ही अनिवार्य हो जाता है ऐसे में, क्योंकि ये फ्री के नंबर है, अगर आप नहीं लेंगे तो गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। चलो यहां पर चल क्या रहा है एक्चुअली, एक्चुअली हो ये यहां पर ये रहा है कि जिंक जो था आपका इस तरह से टूट फूट गया, ओके। और दूसरी कहानी ये हो रही है आपकी कि ये जो एजी था इसने आपने क्या कर लिया कि दो इलेक्ट्रॉन ये वाले ले लिए और ये आपका इस तरह से बन गया। समझना मेरी बात को। अब ये क्या हो रहा है, ये हो रहा है यहां पर इलेक्ट्रॉन का त्याग कर रहा है, है ना। तो इलेक्ट्रॉन का त्याग करना क्या कहलाता है, लॉसिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। बोलो भाई क्या होता है इलेक्ट्रॉन का त्याग करना? इलेक्ट्रॉन का त्याग करना होता है ऑक्सीडेशन। क्या होता है? ऑक्सीडेशन। और इलेक्ट्रॉन का ग्रहण करना क्या होता है? तो रिडक्शन होता है। एक चीज आप ध्यान रखेंगे कि रिडक्शन हमेशा कैथोड पे होना है। कहां पे होता है हमेशा रिडक्शन? कैथोड पर। तो ऑक्सीडेशन हमेशा कहां पे होगा? एनोड। यानी अगर हमसे कहा जाए कि भैया Zn वाला कौन है, तो Zn वाला एनोड का दिया है, मतलब ये जो सिस्टम है आपका Zn di positive से आपका जो Zn का दे रखा है ना उसने कितना, माइनस जीरो पॉइंट सेवन सिक्स, तो ये आपका क्या है, एनोड वाला है, और ये वाला क्या है, कैथोड वाला है। तो यानी ये क्या है, ये एनोड का है और ये वाला क्या का है, ये वाला आपका कैथोड का है। इतना समझ में आया कि नहीं आया? हाँ या ना? आ गया? चलिए आगे चलते हैं। <clears throat> बस हमें यहाँ पे रखना है बस। जो जो सेल का विद्युत वाहक बल होगा यानी ई not of cell, वो हो जाएगा E naught of cathode. Cathode वाला कौन है भाई? कैथोड वाला है हमारा आ, ये, तो यहां पर लिख लो E naught of Ag positive से Ag minus E naught of Zn di positive से Zn, ठीक है। तो Ag positive से Ag कितना है आपका जीरो दशमलव आठ शून्य और यह है आपका माइनस जीरो दशमलव सात छह, आठ सात पंद्रह। आया मजा? आसान क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा छोड़ना नहीं, ठीक है। चले चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। ये हमारा क्वेश्चन 2020 में आया था, पढ़ते हैं इससे पहले। क्या कह रहा है कि निम्नलिखित सेल के विद्युत वाहक बल की गणना करनी है। सीडी, सीडी से CD di positive one molar और AG di positive, sorry AG positive से एजी, जिनमें अर्ध अभिक्रियाओं के मानक अपचयन विभव अपने को दे रखे हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहले देखते हैं आखिर चल क्या रहा था। तो सीडी से हमारा सीडी डाई पॉजिटिव बन रहा था, यानी हमारा सिस्टम ये चल रहा था, सीडी से बन रहा था हमारा सीडी डाई पॉजिटिव, दो इलेक्ट्रॉन हमारे निकले, ठीक। क्या हुआ ये? I think, uh, ये हुआ हमारा ऑक्सीडेशन। तो ये कहां पे होगा? एनोड पर। ऑक्सीडेशन हमेशा एनोड पर होता है और रिडक्शन हमेशा किस पे होता है? कैथोड पर होता है, ठीक। यानी ये जो हमारा पोटेंशियल दिया हुआ है, ये जो हमारा रिडक्शन पोटेंशियल दिया हुआ है, ये एनोड का दे रखा है, ठीक। अब हम बात करते हैं दूसरा, तो ये जो हमारा एजी है, ठीक है, एजी क्या करेगा, तो एजी की भी चर्चा कर लेते हैं कि एजी जो पॉजिटिव है ये दो इलेक्ट्रॉन लेगा और ये बनाएगा हमारा एजी। अब लेकिन बैलेंस नहीं है, तो बैलेंस करने के लिए हम यहाँ से दो पर इस तरह से कर दें, सॉल्व करते हैं, दो इलेक्ट्रॉन से दो इलेक्ट्रॉन कैंसिल आउट हो गए, तो हमारी जो रिएक्शन आई वो इस तरह से रिएक्शन आती है। सीडी यहाँ सॉलिड था, टू ए जी पॉजिटिव, ये हमारा एक्वस पोजीशन पे था, ठीक है। यहां पर देखेंगे तो ये हमारा सीडी, ए भाई सीडी डाई पॉजिटिव, ये हमारा एक्वस है और ये हमारा टू ए जी सॉलिड। इतना क्लियर? रिएक्शन ये आ गई। हमको निकालना है सेल का विद्युत वाहक बल, ओके, ठीक है। तो हम यूज करेंगे नर्न्स्ट इक्वेशन से। तो यहां पर लिखेंगे by Nernst equation, N E R N S T, याद तो होगी नहीं। <laughs> चलिए लिखते हैं। ई ऑफ सेल, ये अपने को निकालना है, ठीक है। ई नॉट ऑफ सेल, इसका भैया डेरिवेशन भी सीख लेना और ये आपको निकालनी भी आनी चाहिए। लॉग बेस टेन, इस साइड वाला बटे इस साइड वाला, इस साइड वाला कौन है और इस साइड वाला कौन है, एजी। अरे भाई कहाँ जा रहे हो, इधर ध्यान है, इस तरह से। ओके चलिए तो करते हैं शुरू, काहे का है, ठीक है। तो चलो यहाँ पे शुरू करते हैं। तो E naught of cell minus zero दशमलव जीरो पांच नौ, ये एन होता है जितने इलेक्ट्रॉनों के साथ मजाक हो रहा हो। कितने इलेक्ट्रॉनों के साथ मजाक हो रहा है, दो इलेक्ट्रॉनों के साथ। Concentration of CD one molar, concentration of Ag one molar. तो लॉग बेस टेन इंटू वन की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। फिर भी हम लिखेंगे लॉग वन, ठीक है, क्लियर इतना। तो लॉग वन की वैल्यू कितनी होती है, जीरो। तो ये जीरो हो जाएगा तो ये कहानी खत्म हो जाएगी। यहाँ पे लिखो ई नॉट ऑफ सेल, ठीक, क्लियर इतना। ये क्यों, तो यहाँ पर हम लिखेंगे प्राचीन काल में मैथमेटिक्स में एक लॉगरिथम नाम का चैप्टर होता था, लघुगणक नाम का, ठीक है। तो उसमें अगर लॉग बेस टेन वन की वैल्यू देखते थे तो उसकी वैल्यू जीरो आती थी। तो ये अपन ने यहाँ पे लिख लिया। चलो अब हम बात करते हैं ई ऑफ सेल की। तो ये आया आपका ई नॉट ऑफ सेल के बराबर, ठीक है। ई नॉट ऑफ सेल अपन पहले निकाल चुके, कैसे निकालते थे, तो निकालते थे अपन E naught of reduction potential of cathode minus reduction potential of anode. तो कैथोड का रिडक्शन पोटेंशियल कितना है, जीरो दशमलव आठ शून्य। तो कैथोड के बारे में भी लिख दो अगले स्टेप में, बात के अपन अगले चर्चा करेंगे। तो कैथोड की तरह कौन काम कर रहा है, तो कैथोड की तरह ऑब्वियसली ये काम करेगा। तो यहां पर बात करेंगे E naught of AG positive से AG minus E naught of CD di positive से सीडी।
ओके, इसकी अगर मैं वैल्यू की बात करूं तो ये है हमारा जीरो दशमलव आठ शून्य और ये है आपका जीरो दशमलव चार शून्य। आठ चार बारह होता है तो हो जाएगा वन पॉइंट टू शून्य। तो अगर हम बात करें सेल का विद्युत वाहक बल तो आएगा आपका एक दशमलव दो शून्य वोल्ट, काय में, प्लस में। चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। ये हमारा क्वेश्चन 2023 में आ चुका है और 2019 में। पढ़ते हैं। निम्नलिखित सेल का मानक विद्युत वाहक बल की गणना करनी है और कई जगह विद्युत वाहक बल की जगह ईएमएफ लिख के आ जाएगा, तो आप तो उतना समझदार है, ठीक है। चलिए विद्युत वाहक बल की गणना करनी है जेड एन जेड एन से Z N di positive one molar और ये सॉल्ट ब्रिज बना हुआ है सी यू डाई पॉजिटिव से सी यू और ये अपने को दे रखा है, ठीक है। चलिए हमको निकालना है क्या, सेल का मानक विद्युत वाहक बल, मतलब ई not of cell निकालना है, ठीक। पहले हम सेल के बारे में समझते हैं। वो कह रहा है जेड एन से जेड एन डाई पॉजिटिव बन रहा है, जेड एन से बनाओ जेड एन डाई पॉजिटिव, ठीक। क्या हो रहा है, loss of electron is called oxidation, ये हो रहा है हमारा oxidation. Oxidation always happen on anode, ठीक। अब बात आती है सी यू डाई पॉजिटिव से हमारा बन रहा है सी यू, तो C U di positive S F two electron make C U, और ये है हमारा गेनिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, ये क्या होता है रिडक्शन, कि इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करना कहलाता है हमारा रिडक्शन। रिडक्शन मतलब अपचयन, अपचयन होता है हमेशा कैथोड पर। समझ में आई बात इतनी कि नहीं आई? चलो अब हम बात करते हैं आगे, आ, तो इसे हम ऐसे कर लें, काट पीट देते हैं, इससे कट गया, तो यह है हमारा जेड एन, थोड़ा अच्छे से लिख लो तो ऐसे लिख लो, है ना, थोड़ा सुंदर बना रहेगा। सी यू डाई पॉजिटिव, ये आपका A Q aqueous after reaction, Z N di positive, ये हमारा एक्वस हो गया, ठीक है, और ये हमारा सी यू है तो ये हमारा सॉलिड हो गया, हाँ ठीक है। अब आखिर चल क्या रहा है, तो ये जो है हमारा ऑक्सीडेशन वाला देख लेते हैं। तो ऑक्सीडेशन वाला क्या है कि वो कह रहा है ये है, ठीक है। चलो ई not of cell क्या कहता है, तो ई not of cell कहता है बराबर E naught of cathode minus E naught of anode.
चलो कैथोड की जगह अगर हम देखें तो कैथोड की जगह कौन काम कर रहा है, तो भाई काम कर रहा है कैथोड की जगह Cu वाला। तो यहाँ पर लिखो E naught of Cu di positive से Cu, और एनोड की जगह कौन काम कर रहा है, तो वो कर रहा है आपका Zn वाला, तो Zn di positive से Zn। चल ऐसे ही आसान आसान क्वेश्चन आते हैं बोर्ड एग्जाम में, ध्यान रखना, ठीक है। चलिए अब Cu di positive से Cu वाले की वैल्यू कितनी है, इसकी वैल्यू है प्लस जीरो दशमलव तीन चार, ठीक। Zn di positive से Zn वाले की वैल्यू कितनी है, तो वो है आपकी वैल्यू जीरो दशमलव सात छह। यहां पर आप थोड़ा इसे, थोड़ा प्रिंटिंग मिस्टेक हो गई है, थोड़ा सा आप इसे देख लीजिएगा, ठीक। Zn से Zn di positive हमारा इतना दे रखा है। अब Zn di positive से Zn की अगर हम बात करें तो आ जाएगा आपका माइनस में, तो इसका जस्ट अपोजिट आएगा। तो इसका अगर हम जस्ट अपोजिट की बात करें, अगर मैं बात करूं यहां से कि Zn di positive से Zn की वैल्यू की बात करूं तो ये हो जाएगा हमारा माइनस जीरो दशमलव सात छह। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। तो आप यहां पर लिखेंगे क्या, माइनस जीरो दशमलव सात छह, ठीक। चलिए तो हो जाएगा आपका प्लस जीरो दशमलव तीन चार प्लस जीरो दशमलव सात छह, जोड़िएगा इसे तो छह चार दस, हासिल आई एक, सात तीन दस, दस एक ग्यारह, दो अंक बाद दशमलव, तो ये आएगा हमारा। तो अगर हम बात करें standard EMF of the cell, ये आ जाएगा आपका एक दशमलव एक शून्य वोल्ट। ये हमारा क्या है आंसर। बड़ा ही आसान, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसे आप अच्छे से देखिएगा, छोड़िएगा मत इस प्रकार के क्वेश्चंस को, क्योंकि ये आपके क्वेश्चन जो है वरदान टाइप के हैं, है ना, छोटे से हैं और आते बहुत हैं और आसान भी है। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर के पास। तो Zn से Zn di positive one molar और ये अपना सॉल्ट ब्रिज बना हुआ है, Cu di positive से Cu, cell का ईएमएफ ज्ञात करना है, जबकि इस सेल के लिए ई नॉट की जो वैल्यू है वो अपने को दे रखी है, इसकी सांद्रता वन मोलर है, ठीक है। चलिए चर्चा करते हैं इसे। तो <clears throat> इस प्रकार के क्वेश्चन हम कर ही रहे हैं, तो सबसे पहले हम चर्चा करते हैं क्या क्या दे रखा है। तो सबसे पहले अपने को सेल दे रखी है, कैसी दे रखी है, तो Zn से Zn di positive one molar salt bridge Cu di positive से Cu one molar, okay. यहां पर वन मोलर लगाना था, चलो ठीक है, छोड़ दिया तो छोड़ दिया, वो दिखा हुआ है, ठीक है। अब सेल की अर्ध अभिक्रिया लिखते हैं, तो पहले अपना Zn से क्या बन रहा है, Zn di positive, दो इलेक्ट्रॉन त्याग रहा होगा। Loss of electron is called oxidation, मतलब इलेक्ट्रॉनों का त्याग जो क्या कहलाता है, ऑक्सीकरण। यहां पर लिख ले रहे हैं अपना ऑक्सीडेशन चल रहा है। Oxidation always happens on anode, यहां पर आप लिख लीजिए ये कहाँ चल रहा है, एनोड पे चल रहा है, ठीक है। अब बात आती है Cu di positive की, तो Cu di positive क्या करेगा, दो इलेक्ट्रॉन ले लेगा और दो इलेक्ट्रॉन लेके बनाएगा आपका Cu, ठीक है।
और ये कहाँ पे हो रहा है, ये अपना रिडक्शन हो रहा है, और रिडक्शन कहाँ पे होता है, हमारा कैथोड पर होता है। कहाँ पे होता है आपका, कैथोड पे, ठीक। अब आप इसे क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, तो इससे आपका ये कैंसिल, ये बना आपका जेड एन, ये आपका सॉलिड है तो यहाँ सॉलिड लिख लो, सीओ डाई पॉजिटिव, ये आपका एक्वस है तो एक्वस लिख लो। After reaction Z N di positive, aqueous है तो आप एक्वस लिखेंगे, और सीओ सॉलिड है तो सॉलिड लिखेंगे, ठीक। यहां तक कोई समस्या नहीं थी, कोई दिक्कत नहीं थी, ठीक है। चलो चलिए लगाते हैं नर्न्स्ट इक्वेशन का है। तो नर्न्स्ट इक्वेशन से बात करते हैं। तो नर्न्स्ट इक्वेशन क्या थी, E of cell equal to the E naught of cell minus zero point zero five nine one upon N log base ten, उस साइड वाला, उस साइड वाला कौन है, जेड एन डाई पॉजिटिव बटे इस साइड वाला सी डाई पॉजिटिव, ठीक। दोनों की जो सांद्रता है वन मोलर है, और ये आपका ई not of cell रहेगा भैया zero point zero five nine one, दो इलेक्ट्रॉनों के साथ मजाक हो रहा है, लॉग बेस टेन, ठीक है। इनकी सांद्रता है अपनी वन मोलर, तो यहाँ वन लिखेंगे, नीचे भी वन आएगा, लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है, और ई not of cell को अगर मैं देखूं तो ये आ जाएगा आपका E naught of cathode minus E naught of anode, अरे यार क्या हो रहा है, ठीक है, minus zero point zero five nine one upon two का टू रहेगा, और इसकी अगर मैं वैल्यू की बात करूं लॉग वन की वैल्यू जीरो होती है। E naught of cathode minus E naught of anode, अब कैथोड पे कौन काम कर रहा था, तो कैथोड वाला था अपना सीओ वाला, यहाँ पे लिखेंगे E naught of CO di positive से आपका CO minus E naught of Z N di positive से आपका जेड एन, ठीक है। आगे हम चर्चा करते हैं, ये तो अपना यही बचा है ना, तो यहां पर लिखेंगे E of cell equal to E naught of CO di positive से सीओ, कहाँ गया, ये है आपका जीरो दशमलव दो आठ और ये है आपका माइनस जीरो दशमलव सात छः, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो यहाँ लिखेंगे जीरो दशमलव दो आठ प्लस जीरो दशमलव सात छः, आठ छः चौदह, सात दो नौ एक दस, दो अंक बाद दशमलव। तो अगर हम बात करें कि सेल का विद्युत वाहक बल कितना आया तो वो आएगा आपका एक दशमलव शून्य चार वोल्ट। तो सेल का विद्युत वाहक बल आया एक दशमलव शून्य चार वोल्ट। कोई दिक्कत यहाँ पर, कोई समस्या? दशमलव नहीं दिख रहा है क्या? ठीक, हाँ आप सही है। तो अगला हमारा क्वेश्चन है ये एम जी सॉलिड से एम जी डाई पॉजिटिव, और ये आपकी सेल दे रखी है और इसके ई एम एफ की गणना करनी है। चलिए ठीक, कोई दिक्कत की बात नहीं, निकालते हैं अपन, प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं क्या है पहली अर्ध सेल। तो पहली अर्ध सेल है आपकी एम जी एस से हमारा बन रहा है M G di positive, okay. फिर आपका सॉल्ट ब्रिज लगा हुआ है, सी यू डाई पॉजिटिव से हमारा बन रहा है सी you solid. चलो हम इसकी इक्वेशन लिखते हैं, तो ये हमारा क्या है एम जी, ओके, और इससे बन रहा है हमारा एम जी डाई पॉजिटिव, यानी इसने इलेक्ट्रॉन त्यागे, इलेक्ट्रॉन त्यागने की घटना कहलाती है ऑक्सीकरण। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ऑक्सीकरण यानी ऑक्सीडेशन, और ऑक्सीडेशन के बारे में हम पढ़ चुके हैं भैया, ऑक्सीडेशन कहाँ होता है हमेशा एनोड पर, ओके। अब हम बात करते हैं दूसरे वाले की, तो ये हमारा सी यू डाई पॉजिटिव, ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन ले रहा है, और ये इलेक्ट्रॉन लेने के बाद क्या बन रहा है सी यू. तो ये अगर मैं देखूं तो ये हो रहा है हमारा रिडक्शन। तो रिडक्शन कहाँ पे होता है, तो ये होता है हमारा कैथोड पे। मिलाओ इन्हें, तो ये बना हमारा M G C U di positive, यहाँ पे आप एक्वस लिख सकते हैं, और यहाँ पे आप लिखेंगे एम जी डाई पॉजिटिव, यहाँ पर एक्वस आ जाएगा, और ये हो गया आपका सी you solid. ठीक, चलो आगे चलते हैं। आगे अगर मैं बात करूं तो भाई ये ऊपर चल रहा है एनोड वाला, तो एनोड वाला कौन है, तो मैग्नीशियम वाला एनोड वाला है, ठीक है। तो ये वाला हमारा काम करेगा एनोड का, और, और ये वाला भाई साहब काम करेगा हमारा कैथोड का, ठीक। बात की निपटेंगे उससे। हमें निकालना है सेल का इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, तो यहाँ पर लिखेंगे सेल का विद्युत वाहक बल। तो समीकरण एक व्यक्ति ने दी थी जिसका नाम था नष्ट, सेल के विद्युत वाहक बल के लिए एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था नष्ट। तो यहां पर लिखेंगे नष्ट की समीकरण से, हिंदी में लिख दूं, कैसे लिखते हैं भाई, चलो नष्ट समीकरण से, स्पेलिंग लिख लो थोड़ा नष्ट की, N E R N S T, Nernst equation.
तो नष्ट की समीकरण क्या थी, तो वो लिखते हैं E of cell equal to the E naught of cell minus zero point zero five nine upon two, two काय को एन लॉग बेस टेन, इस साइड वाला बटे इस साइड वाला, इस साइड वाला बटे इस साइड वाला। ओके, कितने इलेक्ट्रॉनों के साथ मजाक हो रहा है, दो इलेक्ट्रॉनों के साथ, तो एन की वैल्यू दो हो जाएगी यहाँ पर। ई नॉट ऑफ सेल का मतलब E naught of cathode minus E naught of anode minus zero दशमलव zero five nine one two log base ten का लॉग बेस टेन रहेगा। और मैग्नीशियम डाइपॉजिटिव की अगर मैं बात करूं तो भाई साहब इसकी जो मोलैरिटी दे रखी है वो कितनी है, जीरो दशमलव एक, और नीचे वाली की भी जीरो दशमलव एक है, तो ये दोनों तो कट जानी है, एक ही आएगा आंसर, ठीक है। Log base ten into sorry log base ten one की वैल्यू जो होती है वो वन, अ, जीरो होती है। तो ई ऑफ सेल अगर मैं देखूं, अब कैथोड की तरह कौन काम कर रहा है, तो ऊपर लिखा है मैंने कैथोड की तरह ये काम करेगा, तो कैथोड वाले की वैल्यू कितनी है, प्लस जीरो दशमलव तीन चार माइनस एनोड की तरह कौन काम कर रहा है, तो एनोड की तरह ये काम कर रहा है, इसकी वैल्यू क्या है, माइनस दो दशमलव तीन सात, तो यहां पर लिखेंगे माइनस दो दशमलव तीन सात, ओके। और लॉग वन की वैल्यू तो जीरो होती है, तो इसकी तो कहानी ही खत्म हो गई, जीरो प्लस जीरो दशमलव तीन चार, और ये आएगा तो प्लस दो दशमलव तीन सात, सात चार ग्यारह हासिल आई एक, तीन तीन छह एक सात, और ये हो जाएगा आपका दो। तो अगर मैं बात करूं सेल का विद्युत वाहक बल, तो ये आया आपका दो दशमलव सात एक वोल्ट। चलिए चलिए पढ़ते हैं अपन अगला क्वेश्चन। दो सौ अंठानवे केल्विन ताप पर निम्नलिखित सेल के लिए नष्ट इक्वेशन लिखिए, ठीक है। अपने को सेल दे रखी है और इसके नष्ट समीकरण लिखिए, लिख लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। आगे कह रहा है यदि उपर्युक्त सेल का ईएमएफ जीरो दशमलव पांच नौ वोल्ट है तो सेल के मानक ईएमएफ की गणना कीजिए, ठीक है। चलिए तो करते हैं इसे शुरू, ठीक है। देखो नष्ट इक्वेशन होती क्या है, तो नष्ट इक्वेशन होती है आपकी E of cell equal to E naught of cell minus R T बटे N F log base E लिख लो, चाहे इसे एल एन लिख लो, है ना, बात बराबर होती है। तो हम लिखेंगे एल लॉग बेस ई, ठीक है, चाहे एल एन लिख लो, बात एक ही है, ठीक है। और इस साइड वाला बटे इस साइड वाला, अब इस साइड वालों को देख लो भाई, तो पहले क्या बन रहा है आपका एन आई डाई पॉजिटिव, तो यहाँ पर आप लिखेंगे एन आई डाई पॉजिटिव और नीचे क्या आएगा आपका सी यू डाई पॉजिटिव। तो ये आ गई इसके लिए क्या है, नष्ट समीकरण, ठीक। अब हम देखते हैं कि इसमें क्या क्या चेंजेस लाने हैं, क्या क्या करना है। तो देखो इस सेल को देख तो देखो भाई, एन आई से आपका बन रहा है एन आई डाई पॉजिटिव और ये आपको कुछ इस तरह से सी यू डाई पॉजिटिव से आपका बन रहा है सी यू. अगर मैं इसकी इक्वेशन लिखूं तो आखिर इक्वेशन में क्या हो रहा है, तो एन आई जो है आपका दो इलेक्ट्रॉन त्याग कर एन आई डाई पॉजिटिव बन रहा है और दो इलेक्ट्रॉन का त्याग यानी इलेक्ट्रॉन का त्याग मतलब यहाँ पे हो रहा है ऑक्सीकरण, तो यहाँ पर हो रहा है हमारा ऑक्सीडेशन। ऑक्सीडेशन कहाँ पे होता है, तो ऑक्सीडेशन हमेशा होता है एनोड पर। तो यहाँ पर आप लिखेंगे, यहाँ पर क्या हो रहा है भैया, यहाँ पर हो रहा है ऑक्सीडेशन और ऑक्सीडेशन होता है हमेशा एनोड पर। पचास बार बता चुका हूं मैं यहाँ पे अब। और अगर बात करें सी यू डाई पॉजिटिव की, तो ये क्या कर रहा है, दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण कर रहा है और दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करके क्या बन रहा है सी यू. और इलेक्ट्रॉन का ग्रहण करना ये कहलाता है आपका रिडक्शन, और रिडक्शन होता है हमेशा कहाँ पे, कैथोड पर। तो ये हमारा कैथोड वाला सिस्टम है। इसको थोड़ा अच्छे से मिला के लिख देते हैं। तो ये बना आपका क्या, एन आई सॉलिड था, ठीक है, सी यू डाई पॉजिटिव, तो ये हमारा क्या था, एक्वस था, और ये बना आपका एन आई डाई पॉजिटिव एक्वस, और सी यू क्या बना हमारा सॉलिड। ठीक, यहां तक तो मुझे कोई समस्या लग नहीं रही। कितने इलेक्ट्रॉनों के साथ मजाक हो रहा है, दो इलेक्ट्रॉनों के साथ। तो एक बार और इसे अच्छे से लिखूं, E of cell equal to E naught of cell minus, इसे लिखेंगे आप जीरो दशमलव जीरो पांच नौ एक बटे दो, और ये हो जाएगा हमारा लॉग बेस टेन, है ना, एक इसका सूत्र ये भी होता है, ठीक है, और ये हो जाएगा एन आई डाई पॉजिटिव बटे सी यू डाई पॉजिटिव की कॉन्सेंट्रेशन, ठीक। चलो अगर मैं बात करता हूं यहां पर तो क्या आएगा, कुछ नहीं, बस वैल्यू रखिए क्या है। <clears throat> चले ई नॉट ऑफ सेल को अगर मैं देखूं तो यहाँ पे लिख जाएगा, हाँ चलो ई नॉट ऑफ सेल को लिखेंगे E naught of cathode minus E naught of anode, ठीक। इससे आप सेम एज लिखिए zero दशमलव zero five nine one, two का टू रहेगा, log base ten, concentration of Ni di positive zero point zero one, concentration of Cu di positive zero point one, okay. चलिए ई not of cathode, तो कैथोड की तरह कौन काम कर रहा है, कैथोड की तरह काम करेगा Cu वाला, तो यहां पर आप लिखेंगे E naught of Cu di positive से आपका, ए भाई क्या हो रहा है, Cu di positive से Cu minus E naught of, और कौन है, Ni, तो यहां पर लिखेंगे Ni di positive से Ni, ठीक। इसको अगर मैं देखूं तो ये कटेगा तो ऊपर आएगा 0.1, तो यहां पर होगा आपका zero दशमलव zero five nine one upon two, और यहां आप लिखेंगे लॉग बेस टेन और यह आ जाएगा आपका 0.1, ठीक। 0.1 को अगर मैं बात करूं तो इसे लिख सकते हैं 10 की घात माइनस एक, ठीक। तो यहां पर आप लिखेंगे E of cell equal to the, अरे इतनी मेहनत करने की जरूरत ही नहीं है, क्यों इतनी मेहनत कर रहा हूं मैं, तो मुझे तो समझ में नहीं आ रहा, इतनी मेहनत नहीं करनी, चलो इसे सेम टू सेम लिखते हैं ऊपर वाला। ई not of cell, अपने को यही तो निकालना है, ई not of cell, ठीक। <clears throat> अरे ये मेहनत करने की जरूरत नहीं है, इसे ऐसे ही बना रहने दो, ठीक है, अपने को यही चाहिए ई not of cell, ठीक है। चलिए E naught of cell minus zero point zero five nine one upon two, और इसको अगर मैं देखूं तो ये हो जाएगा आपका लॉग बेस टेन और ये हो जाएगा आपका ten to the power minus one, ठीक। और वो कह रहा है कि उपर्युक्त सेल का विद्युत वाहक बल जीरो दशमलव पांच नौ है, तो यहां पर अगर मैं बात करूं तो यह है आपका जीरो दशमलव पांच नौ। ई not of cell ये हो गया आपका जीरो दशमलव जीरो पांच नौ एक, ये हो गया आपका दो का दो रहेगा, और इसको अगर हम बात करूं तो ये आपका माइनस आ गया जाएगा और लॉग बेस टेन ऊपर टेन, ठीक। ये लॉग के नियम है, इतना तो आप जानते ही होंगे, ठीक है, नहीं जानते कोई बात नहीं, सीखने की कोई जरूरत नहीं है। फिर आगे चलेंगे, ई not of cell ये हो जाएगा plus zero point zero five nine one upon two, और ये हो जाएगा आपका लॉग बेस टेन ऊपर टेन। चलो चिंता नहीं करो, मैं बता रहा हूं, ठीक है। देखो लॉग में एक नियम होता है कि लॉग ऐसे लिखा है और यहाँ पे अगर एम लिखा है, यहाँ एन लिखा है, तो पावर आपके ऊपर आ जाती है, ठीक है, तो वही किया है, ठीक है। तो यहाँ पर पावर थी माइनस वन, तो माइनस वन आके आगे आ जाएगी, तो माइनस वन आगे आ गया। अब देखो लॉग में एक नियम और होता है कि अगर आपका बेस और ये वैल्यू समान है तो उसकी वैल्यू वन होती है, घात नहीं है वो, दस की घात दस नहीं लिखा है, लॉग बेस टेन टेन लिखा हुआ है, ठीक है, दिस इज नॉट दस की घात दस, ठीक है। अगर यहाँ पर घात लगी वो कह रहा है कि दस की घात दस, जीरो पॉइंट पांच नौ E naught of cell plus zero point zero five nine one upon two और इसकी वैल्यू एक, ठीक। इसको अगर मैं देखूं तो यह आ जाएगा जीरो पॉइंट पांच नौ ई not of cell और भाग दीजिएगा तो आ जाएगा जीरो दशमलव जीरो दो एक नौ, तो दो नाम अठारह है ना, एक एक दो पंचे दस, दो पंचे दस, ठीक, ऐसा ही आता है अपना। अगर हम बात करें ई not of cell की तो it will be zero point five nine minus zero point zero two nine five five, ठीक, घटा दो। तो घटाते कैसे, तो घटाने का सिस्टम यहाँ पे अपना बड़ा पुराना वाला सिस्टम है, वही वाला जीरो दशमलव पाँच नौ, यहाँ पे लिखेंगे जीरो दशमलव दो नौ पाँच पाँच, यही आया था नहीं आया था? आ, दो पंचे दस, दो दूनी चार, एक नौ दो नाम अठारह, एक एक दो पंचे दो, ठीक। दस में से पांच गया पांच बचा, दस में से छह गया चार बचा, ओके, अठारह में से नौ गया तो नौ बचेगा, है ना, और पांच में से तीन गया तो आपका दो बचेगा, ठीक, क्लियर इतना। तो ये आएगा आपका E naught of cell equal to the zero दशमलव टू नाइन फोर फाइव। नहीं गलत हो गया ये, थोड़ा सा घटाना गलत कर दिया यार। तो घटाएंगे इसको ऐसे, वही पुराने पारंपरिक तरीके से, पांच नौ जीरो दशमलव जीरो दो नौ पाँच पाँच, ऐसे। दस में से पाँच गया पाँच, दस में से चार गया तो सॉरी नौ में से पाँच गया तो चार बचा, और यहाँ पे अगर बात करें नौ में से नौ गया तो शून्य बचा, और अगर हम बात करते हैं यहाँ पर तो आठ में से दो गया तो आपका छः बचा, और यहाँ पर अगर हम बात करें तो पाँच बचा।
ठीक, चलिए तो यह आया हमारा आंसर जीरो दशमलव पांच छह शून्य चार पांच वोल्ट। तो सेल का मानक विद्युत वाहक बल आ गया आपका जीरो दशमलव पांच छह शून्य चार पांच वोल्ट, ठीक है। इतना बड़ा मैं लिख रहा हूं तो इतना लिख देना जीरो दशमलव पांच छह, ठीक है। <coughs> चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की, जो कि आपका स्क्रीन पे दे रखा है। क्या कह रहा है, सी यू एस ओ फोर यानी कॉपर सल्फेट, इसका एक विलयन है और उसकी अगर हम बात करें तो एक एम्पियर की धारा से 900 सेकेंड तक विद्युत अपघटित कराया जाता है। ओके, कैथोड पर निक्षेपित कॉपर के द्रव्यमान की गणना कीजिए। बहुत ही आसान, बहुत ही शानदार प्रश्न है, अच्छे से देखिएगा तो समझ में आएगा, नहीं देखेंगे तो समझ में नहीं आएगा, ये बात बिल्कुल अटल सत्य है, ठीक है। चलिए तो अगर हम बात करें यहाँ पर कि सी यू एस ओ फोर का सिस्टम देखते हैं तो भाई सी यू एस ओ फोर को अगर मैं देखूं तो सी यू डाई पॉजिटिव है ना, ये वाला सिस्टम चल रहा है और इसको निक्षेपित कराना है तो निक्षेपित कराने का मतलब ये है कि इसकी जो सिस्टम चलेगा, इसका जो हाँ सिस्टम वही वाला, इसका अगर सिस्टम चलेगा तो कैसे चलेगा, सी यू डाई पॉजिटिव एक्वस ये दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा और ये जो है कैथोड पे जाकर इस तरह से रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका रिड्यूस। ओके, तो कितने इलेक्ट्रॉनों ने मजाक किया, तो दो इलेक्ट्रॉनों ने, ठीक है। अगर मैं बात करूं कि एक मोल कॉपर को अगर मैं रिड्यूस कर रहा हूं, अगर एक मोल कॉपर को मुझे निक्षेपित करना है तो मेरे को कितना चाहिए, तो चाहिए अपन को दो, दो इलेक्ट्रॉन, है ना। यानी कहने का मतलब अगर मैं एक मोल कॉपर को रिड्यूस कर रहा हूं तो मुझे क्या चाहिए, चाहिए मुझे टू एफ, मतलब दो इंटू नाइन, दो गुणे एफ जो है हमारा आवेश की आवश्यकता होगी। तो अपने को यहाँ पे लिखना है, जितने यहाँ पर इलेक्ट्रॉन होते हैं ना उसी हिसाब से आता है। तो यहाँ पर लिखेंगे, अब यहाँ पर कितना मोल है तो एक मोल, तो यहाँ पर लिखेंगे एक मोल, एक मोल कॉपर को निक्षेपित करने के लिए, निक्षेपित you know ना, एक मोल कॉपर को निक्षेपित करने के लिए, एक मोल कॉपर को अगर हमें निक्षेपित करना है तो हमें कितने की जरूरत पड़ेगी, तो हमें जरूरत पड़ेगी दो गुणे छियानवे हजार पांच सौ, यानी टू एफ की अपने को जरूरत पड़ेगी, टू एफ आवेश की, तो टू एफ कूलाम आवेश की अपने को आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है। अगर मैं एक मोल कॉपर की बात करूं तो एक मोल कॉपर यानी कितने ग्राम कॉपर होता है, तो इसका मतलब यह है कि 63 ग्राम ऑफ कॉपर अगर हमें निक्षेपित करना है तो अपने को क्या चाहिए कि छियानवे हजार पांच सौ कूलाम इंटू टू इतना आवेश चाहिए, ठीक है। अब अपन बात करते हैं कि भैया क्या हो रहा है, वो कह रहा है एक एम्पियर की धारा, यहाँ पर लिखते हैं एक एम्पियर की जो धारा है, एक एम्पियर की धारा यानी करंट क्या कर रही है, 900 सेकंड तक, 900 सेकंड तक चल रही है, ठीक है। तो इसका मतलब अगर मैं चार्ज की बात करूं, आवेश की, तो ये हो जाएगा आपका I into T के बराबर, और I कितनी है, तो I है हमारी एक एम्पियर और ये कितना है आपका 900 सेकंड। तो अगर हम देखें तो ये क्या आ जाएगा आपका 900 कूलाम। तो अगर हम बात करें कि भाई 900 कूलाम आवेश के लिए हमको कितनी कॉपर की मात्रा निक्षेपित होगी, समझ लो बात को। देखो अगर हम बात करते हैं कि इतना कूलाम आवेश है हमारा, तो हमारा कितना कॉपर निक्षेपित होता है, तो हमारा निक्षेपित होता है तिरसठ ग्राम। तो यहाँ पर लिखेंगे चूंकि दो इंटू छियानवे हजार पांच सौ कूलाम आवेश से निक्षेपित कॉपर की मात्रा कितना है, तो वो है आपका तिरसठ ग्राम। ओके, अब हमें बताना है भैया कि नौ सौ कूलाम से कितना निक्षेपित होगा, तो इसीलिए अपन एक पे बात करते हैं। तो यहाँ पर लिखते हैं एक कूलाम आवेश से कितना निक्षेपित होगा, तो यहाँ पर लिखते हैं एक कूलाम के लिए। अगर मैं एक कूलाम की बात करूं तो वो आ जाएगा आपका तिरसठ gram divided by two into nine six five double zero. Okay, अगर मैं बात करूं भाई किसकी, नौ सौ कूलाम के, तो यहां पर लिखेंगे नौ सौ कूलाम के लिए, तो इसका अपन डिवाइड मल्टीप्लाई कराएंगे तो तिरसठ इंटू नौ सौ दो इंटू छियानवे हजार पांच सौ, दो जीरो से ये दो जीरो कैंसिल। तो अब यहाँ पे आप गुणा करा सकते हैं, तो नौ तिया सत्ताईस और नौ छक चौवन पचपन छप्पन, दो का गुणा यहाँ भी कराएंगे, दो पंचे दस और दो छक बारह एक तेरह, दो नाम अठारह एक उन्नीस, भाग दे दीजिए और वही आपका आंसर होगा। तो ये हमारा आएगा जीरो दशमलव दो नौ चार ग्राम, ठीक है। तो अगर हम बात करें कि भाई 900 कूलाम से कितना हमारा जो आवेश, कितना कॉपर हमारा निक्षेपित हो जाएगा, तो वो हो जाएगा आपका जीरो दशमलव दो नौ चार ग्राम। चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। क्या कह रहा है, निम्नलिखित रिएक्शन चल रही है two F E tri positive plus Two I negative after reaction two F E di positive plus I two solid. और ये दे रखा है उसने कि भाई सेल का स्टैंडर्ड ईएमएफ जो है हमारा जीरो दशमलव दो तीन छह वोल्ट है और सेल की जो है स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी अपने को क्या करनी है, निकालनी है, ठीक है। अपन पहले से पढ़ चुके हैं भाई स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी क्या होती है, इसका फॉर्मूला क्या होता है। जैसा कि मैं आपको बार बार बताते आ रहा हूँ न्यूमेरिकल वाली सेक्शन में कि भाई साहब अगर आपको फॉर्मूला याद नहीं है तो आप सवाल नहीं कर पाएंगे, इसीलिए यह एक कड़वा सत्य है, अटल सत्य है कि आपको फॉर्मूले याद करने ही पड़ेंगे, इसका और कोई विकल्प नहीं है, ठीक है। तो you have to learn all these फॉर्मूले, ठीक है, there is no another way. चलिए अब हम यहाँ पर चर्चा करते हैं इन वाले भाई साहब की क्या चल रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पर देखो चल रहा है कि भाई साहब टू एफ ई जो है हमारा ट्राई पॉजिटिव है, ओके। ये क्या कर रहा है भैया, दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण करेगा और ये क्या बनाएगा, टू एफ ई डाई पॉजिटिव, दोनों एक्वस है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये रिएक्शन चल रही है कैथोड पे। अगर मैं एनोड पे देखूं तो क्या चल रहा है कि टू आई जो नेगेटिव है ये क्या करेगा, आई टू सॉलिड बनाएगा अपना और दो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, त्यागेगा। यानी कितने इलेक्ट्रॉनों के साथ मजाक हो रहा है, तो मजाक हो रहा है दो इलेक्ट्रॉनों के साथ, तो एन की वैल्यू आ गई अपनी दो। गिब्स फ्री एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है वहां पर लिखेंगे, स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है लिखेंगे स्टैंडर्ड, मैंने आपको थ्योरी पढ़ाते समय पढ़ाया भी है कि स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी का फॉर्मूला क्या होता है, है ना, तो याद होगा आपको, और नहीं याद है तो आप यहाँ पर देख लीजिए। जी नॉट इक्वल टू होता है, यहाँ डेल्टा जी लगा सकते हो, है ना, अगर आपको मन नहीं लग रहा है ना, minus N F E naught. F वही है अपना छियानवे हजार पांच सौ कूलाम, है ना। चलिए एन कितना है, तो एन है हमारा दो, क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन के साथ मजाक हो रहा है। एफ कितना है, तो छियानवे हजार पांच सौ। और कौन बचा, और ये हमारा जीरो दशमलव दो तीन छह। चलो भाई साहब इनको थोड़ा निपटाते हैं। तो दो का पहले गुणा कराओ, दो छक बारह, दो तीन छह एक सात और दो दूनी चार। और ये जो तीन अंक बाद है तो यहाँ पे आप दो अंक बाद दशमलव लगा लो, ये आप हटा देना, यहाँ पे लिखो नाइन सिक्स फाइव। अब आप इसे गुणा कराएंगे तो ये आ जाएगा आपका गिब्स फ्री एनर्जी। तो गिब्स फ्री एनर्जी आ जाएगी डेल्टा जी बराबर, गुणा कराइए इन दोनों का, सैंतालीस दशमलव दो और नौ सौ पैंसठ का। तो यहां पर मैंने देखा तो यह आया आपका चार पांच पांच चार आठ, माइनस में रहेगा, ठीक है। और इसका अगर मैं मात्रक देखूं तो इसका मात्रक होता है आपका जूल प्रति mole. This is your answer.
चलिए, कोई दिक्कत? दिक्कत कहीं कुछ नहीं है, आपको एक फॉर्मूला ध्यान ध्यान रखना है। बेसिकली डेल्टा जी बराबर minus N F E naught. Sorry, चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले प्रश्न की। क्या कहता है अगला प्रश्न? डेनियल सेल के लिए मानक इलेक्ट्रोड विभव 1.1 वोल्ट है। ओके, तो ये अपने को क्या दे रखा है? मानक इलेक्ट्रोड विभव यानी ई नॉट कितना है? 1.1 वोल्ट। आगे आगे कह रहा है निम्न अभिक्रिया के लिए मानक गिब्स मुक्त ऊर्जा बतानी, यानी ये अपने को क्या बताना है? डेल्टा जी नॉट की वैल्यू बतानी है। ओके, ये अपने को अभिक्रिया दे रखी है। ओके, चलिए तो हम बात करते हैं, तो यहाँ पर लिखेंगे मानक गिब्स मुक्त ऊर्जा यानी स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी क्या हो जाएगा आपका? तो यहाँ पर लिखेंगे डेल्टा जी नॉट बराबर minus N F E naught. Okay, तो डेल्टा जी नॉट की अगर मैं बात करूं, माइनस का माइनस रहेगा, कितने इलेक्ट्रॉनों के साथ मजाक हो रहा है? तो दो इलेक्ट्रॉनों के साथ। एफ की वैल्यू रखेंगे छियानवे हजार पांच सौ और ई नॉट की वैल्यू कितनी है? तो ये है आपकी वन पॉइंट वन। आप कहेंगे कहाँ से लिख रहे हो आप, है ना? तो यहाँ पर देखो भाई, जो एफ होता है वो ऑलवेज छियानवे हजार पांच सौ कूलाम प्रति मोल होता है, ठीक है। आगे चलते हैं, जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो ये आप प्राप्त करेंगे कि इसकी जो वैल्यू आई हुई है, आ, ये हो जाएगा माइनस छियानवे हजार पाँच सौ इंटू टू पॉइंट टू, गुणा कराइएगा और आपका आंसर आ जाएगा। अगर हम इसे देखें तो ये आएगा आपका two one two three double zero joule. अगर हम इसे किलो जूल में लिखना चाहते हैं तो हो जाएगा minus two one two point three kilo joule. Clear इतना? कोई दिक्कत? चलिए, तो स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी का ये सूत्र था और ये स्टैंडर्ड गिब्स फ्री एनर्जी के ऊपर कुछ क्वेश्चन थे। चलिए अब हम चलते हैं अगले टाइप के क्वेश्चंस की तरफ। चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। क्या कह रहा है? निम्नलिखित सेल का दो सौ अंठानवे केल्विन पर नष्ट इक्वेशन लिखिए और विद्युत वाहक बल की गणना करनी है। ये अपने को सेल दे रखी है, तो सेल के बारे में हम लिखेंगे कि क्या लिखा है अपने सेल को। तो सेल ये है हमारी एफ ई सॉलिड, ये बन रहा है आपका F E di positive aqueous, ठीक है। ये आपका कितना है? जीरो दशमलव जीरो जीरो वन मोलर, ओके। और ये आपका डबल ब्रिज, और यहाँ पर देखूं तो H positive aqueous one molar H two gas और ये है आपका वन बार पीटी सॉलिड। चलिए हम पहले इसकी इक्वेशन लिखते हैं। तो इसकी अगर हम इक्वेशन की बात करें तो इसकी इक्वेशन आएगी भैया, क्या आएगी, F E plus two H plus after reaction F E di positive, यहां पर एक्वस आप लिख सकते हैं, तो यहां पर आप एक्वस लिख सकते हैं, प्लस एच टू। ओके, कोई दिक्कत तो है नहीं, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए वैसे तो, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि चल क्या रहा है। तो पहले ही अगर मैं बात करूं तो ये हो रहा है काय पे ऑक्सीडेशन हो रहा है इसका, तो ये हमारी एनोड पे काम चल रहा है। और अगर मैं बात करूं तो ये काय की तरह काम कर रहा है, तो ये हमारा कैथोड की तरह काम कर रहा है। ओके, अगर मैं सबसे पहले ई not of cell की बात करूं, सेल का स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स की बात करते हैं या सेल का स्टैंडर्ड विद्युत वाहक बल की अगर मैं बात करूं तो वो कैसे निकलेगा, तो वो हम कई बार पढ़ चुके हैं। तो ये होता है आपका ई not of cathode मतलब reduction potential of cathode minus standard reduction potential of anode. चलिए अगर हम बात करते हैं कैथोड की कहानी, तो कैथोड का पे कौन है, तो आपका हाइड्रोजन वाला सिस्टम चल रहा है। यहाँ पर आप लिख सकते हैं टू एच प्लस से आपका क्या बन रहा है, आपका एच टू। और यहाँ अगर मैं देखूं तो एनोड पे क्या चल रहा है, एनोड पे है आपका एफ ई से एफ ई, तो यहाँ पर लिखेंगे एफ ई डाई पॉजिटिव से आपका क्या बन रहा है, एफ ई। चलिए अब अगर मैं यहाँ पर देखूं तो इसकी अगर वैल्यू है तो इसकी जो वैल्यू होती है हमेशा जीरो होती है, और इसकी अगर मैं वैल्यू देखूं तो इसकी वैल्यू क्या है, तो इसकी वैल्यू इसने दे रखी है कितनी है, माइनस जीरो दशमलव चार चार, तो यह आएगा आपका प्लस जीरो दशमलव चार चार वोल्ट। तो ये आ गया आपका ई not of cell. तो ई not of cell कितना आ गया, जीरो दशमलव चार चार वोल्ट। इतना क्लियर, कोई डाउट तो नहीं होना चाहिए वैसे, ठीक है। अब हम बात करते हैं आगे, तो यहाँ पर लिखेंगे नस्ट की इक्वेशन से, तो यहाँ पर लिखेंगे नस्ट इक्वेशन से। अगर मैं नस्ट इक्वेशन देखूं तो क्या होता है आपका ई बराबर या E of cell equal to E naught of cell minus छियानवे हजार पांच सौ बटे एन, एन कितना है आपका, तो दो इलेक्ट्रॉन के साथ मजाक चल रहा है, ठीक है। ओ सॉरी सॉरी सॉरी, ये होता है जीरो दशमलव zero five nine one upon N log base ten, और यहाँ पे होता है ये वाला व्यक्ति, तो ये वाला व्यक्ति कौन है आपका, एफ ई डाई पॉजिटिव, और नीचे रहेगा आपका ये वाला व्यक्ति और यहाँ पर इसकी जो पावर है वो क्या आ जाएगी आपकी दो आ जाएगी, ठीक। चलिए ई ऑफ सेल अगर हम देखें तो ई ऑफ सेल अपना निकल क्या है जीरो दशमलव चार चार, तो यहाँ लिखेंगे जीरो दशमलव चार चार, यह जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो फाइव नाइन वन, तो जीरो दशमलव जीरो फाइव नाइन वन। कितने इलेक्ट्रॉनों के साथ मजाक हो रहा है, तो दो इलेक्ट्रॉनों के साथ मजाक हो रहा है, तो यहाँ पर आप दो लिखेंगे। लॉग बेस टेन को आप लॉग बेस टेन लिखेंगे। और अगर हम देखें यहाँ पर एफ ई डाई पॉजिटिव के बारे में, तो एफ ई डाई पॉजिटिव की जो मोलरता है वो कितनी रखी है, तो वो है आपकी जीरो दशमलव जीरो जीरो वन, तो यहाँ पर आप लिखेंगे जीरो दशमलव जीरो जीरो वन, ओके। नीचे वाले की बात करें तो उसकी वन है, तो वन का स्क्वायर कर दो आप। आगे चलते हैं, ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव चार चार, ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो फाइव नाइन वन, नीचे आपका दो आपका सेम रहेगा। यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये आ जाएगा लॉग बेस टेन, और इसको अगर मैं देखता हूँ तो हो जाएगा आपका दस की घात माइनस तीन, सही है ना, सही ही होगा। चलो माइनस तीन आगे आएगा तो ये प्लस हो जाएगा, तो हो जाएगा आपका जीरो दशमलव चार चार प्लस जीरो दशमलव जीरो फाइव नाइन वन upon दो, और ये हो जाएगा आपका तीन, और ये हो जाएगा आपका लॉग दस दस, तो ये हो जाएगा आपका एक, ऐसे लिख लो। लॉग दस दस की वैल्यू कितनी होती है, एक होती है, तो यहाँ इसकी कहानी खत्म। तो अगर हम इसे देखें तो ये हो जाएगा बेटा आपका, ए भाई क्या हो रहा है, जीरो दशमलव चार चार, ठीक है। अब आप इसका क्या करिए, सॉल्व करिएगा, तो ये आएगा आपको जीरो दशमलव जीरो दो दूनी चार, दो नाम अठारह, दो पंचे दस, दो पंचे दस इंटू तीन, ठीक, जीरो दशमलव चार चार गुणा कराइए, तीन पच्चीस पंद्रह, हाथ से लाए एक, तीन नाम सत्ताईस एक अट्ठाईस, हाथ से लाई दो, तीन दूनी छह दो आठ, ठीक है। अब आप इसे जोड़िए, तो जोड़ेंगे कैसे, तो जोड़ेंगे वही पारंपरिक तरीके से। क्या आएगा, पांच का पांच रहेगा, आठ का आठ रहेगा, आठ चार बारह, चार एक पांच, तो ये आएगा आपका आंसर कितना, जीरो दशमलव पांच दो आठ पांच। और मात्रक अगर मैं देखूं इसका क्या आएगा, इसका मात्रक तो वोल्ट। यही हमारा आंसर है। कोई दिक्कत तो नहीं है, कोई दिक्कत हो तो आप कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर सकते हैं, ठीक है। यथासंभव प्रयास किया जाएगा आपकी सभी समस्याओं का निस्तारण करने के लिए। चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। ये हमारा 2022 में आ चुका है, चलिए पढ़ते हैं इसे। निम्नलिखित सेल का 298 केल्विन पर नर्न्स्ट इक्वेशन लिखे और विद्युत वाहक बल की गणना करनी है। ये अपने को दे रखा है E naught of C U positive upon C U, यानी सी you positive जो कॉपर है उसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल दे रखा है आपको जीरो दशमलव तीन चार वोल्ट। चलिए अब हम बात करते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 41 की, जो कि हमारा 2022 में आ चुका है। बहुत महत्वपूर्ण सवाल है और बहुत ही आसान क्वेश्चन है, नर्न्स्ट इक्वेशन के ऊपर बेस्ड है। तो वो कह रहा है कि ये हमारी सेल है एम जी सॉलिड से एम जी डाइपॉजिटिव एक्वस, ये आपकी सेल दे रखी है, ठीक है। और वो उसने ये सब चीजें दे रखी है और कह रहा है विद्युत वाहक बल निकालना है सेल का। सबसे पहले हम सेल को देखते हैं आखिर चल क्या रहा है सेल पे। तो सेल का अगर मैं सिस्टम देखूं तो ये आपका क्या बन रहा है, पहले एम जी सॉलिड से बन रहा है आपका एम जी डाई पॉजिटिव और दो इलेक्ट्रॉन त्यागे जा रहे हैं। क्या हो रहा है, इलेक्ट्रॉन का त्याग हो रहा है। तो इलेक्ट्रॉन का त्याग मतलब ऑक्सीकरण, ऑक्सीकरण मतलब oxidation, oxidation always happen on anode. इतनी देर से बताते आ रहे हैं भाई, ऑक्सीडेशन कहाँ पे होता है, एनोड पर होता है। चलिए ये क्यों लिख रहे हैं अभी आपको समझ में आएगा। फिर क्या है कि सी यू डाई पॉजिटिव जो है आपका एक्वस, वो जो आपका दो इलेक्ट्रॉन लेके बन रहा है आपका सी यू, निक्षेपित हो रहा है, सॉलिड बन रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है भैया, रिडक्शन हो रहा है। तो reduction always happen on cathode. Okay, अब मैं इसे देखूं तो ये आपका कुछ इस तरह से होगा, काटा पीटी करो इसे, तो you will find M G, अरे यार सही क्यों नहीं आ रहा, M G solid plus C U di positive aqueous, after reaction M G di positive aqueous plus C U solid. Okay, चलिए इतना क्लियर ना, कोई डाउट तो होना नहीं चाहिए वैसे। चलिए अब हम बात करते हैं नर्न्स्ट इक्वेशन की। तो यहां पर लिखेंगे नर्न्स्ट इक्वेशन से। तो नर्न्स्ट इक्वेशन की अगर हम बात करें तो वो होता है आपका E of cell equal to E naught of cell minus zero point zero five nine one, और इसमें कितना है एन, एन लिख लो अभी तो बात की बात करेंगे, लॉग बेस टेन, और यहाँ पे अगर मैं देखूं तो यहाँ पर लेफ्ट राइट हैंड साइड वाला कौन है, मैग्नीशियम, तो एम जी डाई पॉजिटिव की कॉन्सेंट्रेशन, और लेफ्ट हैंड साइड पे है हमारा कॉपर, तो सी यू डाई पॉजिटिव की कॉन्सेंट्रेशन। चलो सबसे पहले मुझे सेल का निकालना पड़ेगा विद्युत वाहक बल स्टैंडर्ड वाला, तो मैं इसकी बात करूं तो ये हो जाएगा आपका E naught of cathode minus E naught of anode, ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो फाइव नाइन वन, और ये हो जाएगा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन दो है, लॉग बेस टेन का लॉग बेस टेन रहेगा। एम जी डाई पॉजिटिव को अगर मैं देखूं तो इसकी जो वैल्यू है जीरो दशमलव जीरो जीरो एक है, और इसकी अगर मैं वैल्यू देखूं बगल वाले की तो वो आ जाएगी आपकी जीरो दशमलव जीरो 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 एक। ओके, चलो E naught of cathode minus E naught of anode, अगर हम इसे अच्छे से देखते हैं तो ई नॉट ऑफ कैथोड की तरह कौन काम कर रहा है, तो कैथोड की तरह काम कर रहा है अपना कॉपर वाला व्यक्ति, तो ये आ जाएगा आपका जीरो दशमलव तीन चार, माइनस लगाइए। एनोड की तरह कौन काम कर रहा है, माइनस दो दशमलव तीन सात, ठीक, माइनस आ जाएगा जीरो दशमलव जीरो फाइव नाइन वन, बटे दो का बटे दो रहेगा, लॉग बेस टेन का लॉग बेस टेन रहेगा। अगर हम इसे अच्छे से देखें तो ऊपर आएगा आपका जीरो दशमलव एक नीचे। ओके, समझदार हैं आप, इतना तो जानते ही हैं, नहीं जानते तो सीखे बैठ के, है ना, उसमें मैं कुछ नहीं कर सकता। चलिए यहाँ पर आप देखेंगे कि तीन अंक चार अंक बाद दशमलव है, ऊपर तीन अंक बाद दशमलव तो नीचे एक अंक बाद दशमलव बचेगा, जाहिर सी बात है, ठीक है। चलिए अगर हम इसे सॉल्व करेंगे तो you will get zero दशमलव तीन चार minus minus plus two point three seven और ये हो जाएगा minus zero point zero five nine one upon two का टू रहेगा भैया। चलिए अब हम बात करते हैं आगे, तो ये हो जाएगा, अगर हम इसे देखें तो 10 की घात नीचे आएगा आपका माइनस एक, अगर हम इसे सही से देखें तो दशमलव आप हटा दीजिए, बिंदी आपके ऊपर बढ़ जाएगी, तो ये आ जाएगा आपका लॉग बेस टेन और ये आ जाएगा टेन। तो लॉग बेस टेन इंटू टेन इसकी जो sorry log base ten ten की वैल्यू हो जाएगी आपकी वन, ये हो जाएगा आपका कितना दो दशमलव सात एक, ठीक है, ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव zero five nine one upon two, ठीक है। दो दशमलव सात एक का आपका दो दशमलव सात एक रहेगा, यह आ जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो दो नौ पाँच पाँच, घटाइए इसे, दो दशमलव सात एक जीरो दशमलव जीरो दो नौ पाँच पाँच, दस में से पाँच गया पाँच बचा, दस में से पाँच गया दस में से छः गया तो क्या बचा, चार बचा, है ना, और अठारह में से नौ गया तो नौ बचा, और ग्यारह में से तीन गया तो आठ बचेगा, और छः बचेगा, दो बचेगा। तो यह है हमारा आंसर दो दशमलव छः आठ नौ चार पाँच। चलिए अब हम इसे घटाते हैं तो यह आएगा आपका दो दशमलव सात एक का दो दशमलव सात एक, तो यह हो जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो दो नौ पाँच पाँच। घट क्यों नहीं रहा है यार मुझसे, चलो चलो घटाते हैं इसे। तो ये घटाएंगे तो दस में से पाँच गया तो पाँच बचा, ठीक है, दस में से छः गया तो चार बचा, है ना, तो दस में से छः गया चार बचा, ठीक है, और अगर मैं इसे नौ मान लूँ, ठीक है, नौ में से नौ गया, दस में से दस गया जीरो बचा, ठीक है, और ग्यारह में से तीन गया तो अपना आठ बचेगा और छः बचेगा, और ये आएगा आपका दो, पाँच पाँच दस, पाँच पाँच दस, नौ एक दस, आठ दो दस ग्यारह, ठीक है, क्लियर इतना। तो ये आएगा आपका दो दशमलव छः आठ शून्य चार पाँच। तो अगर हम देखें तो ई ऑफ सेल जो हमको निकालना है वो आ जाएगा आपका दो दशमलव छः आठ शून्य चार पाँच वोल्ट।
चलिए ये क्वेश्चन जो है आपका पिछले साल आ चुका है, चलिए पढ़ते हैं इसे। किसी प्रथम कोटि की अभिक्रिया है और उसका वेग स्थिरांक अपने को दे रखा है छह दशमलव नौ तीन गुणे दस की घात माइनस वन मिनट इनवर्स, ठीक है। इस अभिक्रिया की अर्धायु की गणना कीजिए। तो जैसा कि हम थ्योरी में पढ़ चुके हैं कि कोई अभिक्रिया प्रथम कोटि की अभिक्रिया कब कहलाती है, शून्य कोटि की अभिक्रिया कब कहलाती है, तो उस पर हम ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। अब हम यहाँ पर चर्चा करेंगे कि भाई जो हमारा प्रथम कोटि की अभिक्रिया है उसका वेग स्थिरांक अपने को दे रखा है और हमें इसकी अर्धायु निकालनी है। तो हम दोनों की चर्चा करते हैं कि भैया वेग स्थिरांक क्या है और अर्धायु क्या है। वेग स्थिरांक और अर्धायु में अगर मैं बात करूं, रिलेशन की बात करता हूं, ठीक है, कि भैया इनमें रिलेशन क्या है, तो इनमें जो रिलेशन है वो है आपका जीरो दशमलव छह नौ तीन बटे टी हाफ इक्वल टू के। तो यहां पर लिखेंगे प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक एवं अर्धायु में संबंध। क्या होता है वेग स्थिरांक और अर्धायु में संबंध? तो इसका अगर मैं संबंध देखूं तो ये होता है आपका भैया टी हाफ इक्वल टू जीरो दशमलव छह नौ तीन बटे के, ठीक है। अगर मैं टी हाफ की वैल्यू की बात करूं तो ये आपका हो जाएगा जीरो दशमलव छह नौ तीन, और के अगर हम देखें तो के है भैया आपका छह दशमलव नौ तीन गुणे दस की घात तीन माइनस एक। ओके, चलिए ये आपका टी हाफ हो गया। और इसे अगर मैं नीचे वाले को थोड़ा सॉल्व करूं तो ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव छह नौ तीन, ठीक। नीचे वाले का अगर मैं बात करूं मात्रक का तो वो था मिनट इनवर्स, तो ये हो जाएगा आपका एक मिनट। ये वाली प्रथम कोटि की अभिक्रिया जो है इसका जो हमारा अर्धायु काल है वो कितना आया, तो आया आपका एक मिनट। तो कितना आया इसका अर्धायु काल, तो इसका अर्धायु काल आया आपका एक मिनट, और यही आपका होगा आंसर। तो वही मैं बता रहा था आपको, केमिस्ट्री के जो क्वेश्चन है बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन आते हैं न्यूमेरिकल वाले, तो आप उनको मत छोड़िएगा, है ना। और ये क्वेश्चन तब नहीं छूटेंगे जब आपको फॉर्मूले याद होंगे, ठीक है। चलिए तो फॉर्मूले आप याद जरूर करिए। Moving to our next question, that is question number 43। अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की, और ये क्वेश्चन जो है पढ़िएगा आप अच्छे से पहले, फिर इसे सॉल्व करते हैं। क्या कह रहा है क्वेश्चन कि एक जो रिएक्शन चल रही है उससे क्या है, रिएक्टेंट से हमारा प्रोडक्ट बन रहा है।
ठीक है, अभिकारक से उत्पाद बन रहा है। ठीक है, आगे कह रहा है अभिकारक की जो सांद्रता है वो जीरो दशमलव जीरो छह मोलर से चेंज होकर कितनी हो गई, वो आपकी हो गई आपकी जीरो दशमलव जीरो दो मोलर। कितने टाइम में, तो उसने कहा भैया जो टाइम है वो कितना लगा, तो वो कह रहा है टाइम जो है आपका ट्वेंटी मिनट लगा। अपने को क्या निकालना है, अपने को निकालना है औसत वेग। अब औसत वेग का अपने को सूत्र पता होना चाहिए, तो औसत वेग बराबर होता है सांद्रता परिवर्तन बटे समयांतराल। तो चलिए लिखते हैं, औसत वेग बराबर सांद्रता परिवर्तन बटे लगा समय। तो अगर मैं बात करूं सांद्रता परिवर्तन कितना हो रहा है, तो पहले थी आपकी जीरो दशमलव जीरो छह और अब कितनी हो गई जीरो दशमलव जीरो दो। समय कितना है तो कितने मिनट में, तो बीस मिनट में। घटाएंगे तो जीरो दशमलव जीरो चार और बटे क्या आएगा आपका बीस। यहां तक कोई समस्या नहीं है, कोई दिक्कत, कोई समस्या। चलिए अब मैं इसे थोड़ा सा सॉल्व करने का प्रयत्न करता हूं। तो यह आ जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो दो और यह आ जाएगा आपका दस, तो यह आ जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो जीरो दो। और मात्रक की बात करें तो यह आ जाएगा आपका मोल प्रति लीटर और नीचे ही आ जाएगा आपका टाइम। तो यह टाइम आप नीचे लिख लो, ना लिखना हो तो यहाँ पे आप लिख लो मिनट इनवर्स। ठीक, तो मोल प्रति लीटर मिनट इनवर्स। या फिर मैं बात करूं इसे और अच्छे से लिखना हो तो जीरो दशमलव जीरो जीरो दो mole litre inverse minute inverse. Clear इतना? तो ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन है, अपने को ऐसे ही करने हैं, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं अपने इस क्वेश्चन की। ये क्वेश्चन आपका पिछले साल बोर्ड में आ चुका है, पढ़ेंगे। स्थिर आयतन पर N two O five gas के प्रथम कोटि के तापीय वियोजन पर हमको कुछ आंकड़े प्राप्त हुए हैं, ठीक है। ये उसने दे रखा है भाई कि आप जो है आराम से कर सके इसे, ठीक है, ताकि आपको ज्यादा दिक्कत विक्कत दिमाग दिमाग लगाना ना पड़े, ठीक है। आगे उसने ये कुछ दे रखा है इस तरह से डेटा वगैरह, और हमको निकालना है वेग स्थिरांक। बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, प्रयास करते हैं लगाने का। चलिए ठीक है, इतना भी आसान नहीं है, अच्छे से आप दिमाग नहीं लगाएंगे तो उड़ जाएगा दिमाग से। चलिए देखिएगा, सबसे पहले हम रिएक्शन की बात करेंगे, आखिर रिएक्शन क्या लिखी हुई है। सबसे पहले हम रिएक्शन की चर्चा करते हैं। भाई अभिक्रिया हमारी क्या है, तो अभिक्रिया जो है हमारी वो कह रहा है आप two N two O five ठीक है, after reaction, okay, two N two O four, okay, मान लो ये आपका गैस है और ये आपका ओ टू, ये भी आपका गैस है और ये भी आपका गैस है। यहां तक तो कोई दिक्कत है नहीं, ठीक है। स्टार्टिंग फेज में क्या कह रहा है कि जब समय आपका जीरो है, तो यहाँ पर लिखो समय जब हमारा जीरो चल रहा है तब क्या है, तो तब इसका जो दाब है वायुमंडलीय दाब वो है आपका जीरो दशमलव पांच, और ये तो बने ही नहीं है तो इनकी कहानी ही खत्म है। जब हमारा समय जो है टी बराबर सौ सेकेंड हो गया, सौ सेकेंड सौ मिनट, चलो सौ सेकेंड हो गया, समय सेकेंड में अपना, तो यहाँ पर अगर हमारा टी जो है अगर सौ सेकेंड हो गया तो यहाँ पर ये क्या है, एक्स की हानि हो जाएगी, तो हो जाएगा आपका जीरो दशमलव पांच और इसके दो मोल है तो आपके टू एक्स की हानि हो गई। यहाँ पर क्या बनेगा, तो यहाँ पर आपका बनेगा टू एक्स मोल और ये बनेगा आपका एक्स मोल। चलो, are you getting my point? कोई दिक्कत की बात तो है नहीं। चलिए अब वो आगे कह रहा है आपसे कि ये जो कुल दाब है वो आपका इतना हो गया, यहाँ पर लिखते हैं कुल दाब। तो कुल दाब की अगर मैं बात करूं तो इन सबका सम आएगा जीरो दशमलव पांच प्लस, ओ भाई पहले इसे लिखो, फिर आप प्लस करके टू एक्स को लिखो और फिर आप प्लस करके एक्स लिखो, लिख गया। कुल दाब की अगर मैं बात करूं तो ये आ गया, ठीक है। और कुल दाब कितना है तो जीरो दशमलव पांच एक दो, यहाँ लिखेंगे जीरो दशमलव पांच एक दो, और ये अगर मैं देखूं तो इससे आपका ये कैंसिल हो जाएगा, तो ये आएगा आपका जीरो दशमलव पांच माई प्लस एक्स। अगर मैं यहाँ पर एक्स की बात करूं तो ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव पांच एक दो, अरे यार क्या हो रहा है, माइनस जीरो दशमलव पांच। अब आप इसे घटाएंगे तो ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो एक दो, ठीक। तो इतने एटीएम आ गया आपका दाब, ठीक, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अगर मैं प्रारंभ में देखूं तो प्रारंभ में जो हमारा प्रेशर है किसका, एन टू ओ फाइव का, वो कितना है, तो वो है हमारा जीरो दशमलव पांच। और अगर मैं बाद के देखूं यानी टी समय बाद देखूं एन टू ओ फाइव का प्रेशर टी समय बाद, तो ये आता है हमारा जीरो दशमलव पांच माइनस, अरे यार क्या लिख रहा हूं मैं, जीरो दशमलव पांच माइनस दो इंटू जीरो दशमलव जीरो एक दो। चलिए सॉल्व करते हैं इसे।
ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो दो चार। घटाइए इसे, तो इसे आप घटाएंगे तो ये आएगा आपका जीरो दशमलव चार सात छह। ओके, क्लियर इतना? तो ये आया आपका pressure of N two O five after time T या आफ्टर हंड्रेड सेकेंड। इतना समझ लो पहले तो, है ना, बात के आगे समझना, देख लो अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। उसके बाद आगे चलते हैं। तो अब हम बात करते हैं, ये हमारे पास आ गया टी टाइम बाद प्रेशर, ठीक है, ये हमारे पास आ गया इनिशियल टाइम पे प्रेशर, और टाइम अपने पास है ये सौ सेकेंड, ठीक। वेग स्थिरांक अब अपने को क्या करना है, निकालना है, I think हो जाएगा, ठीक है। चलिए, तो हम सूत्र जानते हैं, यहाँ पर लिखेंगे प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग स्थिरांक के सूत्र से। अगले पेज में कर दूं क्या, यहीं पे कर लेते हैं। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के अगर हम देखें यहाँ पे प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग स्थिरांक का सूत्र क्या होता है, के बराबर दो दशमलव तीन जीरो तीन upon T log base ten, और यहाँ पे आएगा आपका स्टार्टिंग फेज में क्या चल रहा था, तो स्टार्टिंग फेज में देखूं तो ये हो जाएगा pressure of N two O five starting phase में बटे pressure of N two O five after time T. ये तो पढ़ा है ना आपने फॉर्मूला, नहीं पढ़ा तो आप देख लो, ये होता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। तो अब हम के की बात करेंगे तो के जो आएगा हमारा दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे टी आपका कितना था हंड्रेड, लॉग बेस टेन का लॉग बेस टेन रहेगा, ठीक है। और ये अगर मैं बात करूं तो P of N two O five है जीरो दशमलव जी, सॉरी ये है आपका जीरो दशमलव पांच N two O five, okay, और ये है आपका जीरो दशमलव चार सात छह। तो यहां पर आप लिखेंगे जीरो दशमलव पांच बटे जीरो दशमलव चार सात छह, ओके ओके चलिए, तो के बराबर आएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे हंड्रेड का हंड्रेड रहेगा आपका। और अगर मैं इसे अच्छे से देखूं तो ये हो जाएगा आपका लॉग बेस टेन का लॉग बेस टेन रहेगा और ये हो जाएगा आपका पांच बटे चार दशमलव सात छः। ओके चलिए इसे थोड़ा सॉल्व कर लेते हैं। तो के बराबर आ जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे हंड्रेड का आपका हंड्रेड ही रहेगा और ये हो जाएगा आपका लॉग बेस टेन पांच माइनस लॉग बेस टेन चार दशमलव सात छः। चलिए अब हमें क्या है कि इनकी वैल्यू दे रखी है, तो इनकी वैल्यू रखेंगे। दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे हंड्रेड का हंड्रेड रहेगा और log base ten into five की जो वैल्यू है अपनी कितनी है, तो वो है आपकी जीरो दशमलव छः नौ नौ एक और log base ten four point seven six की वैल्यू दे रखी है जीरो दशमलव छः सात सात छः। चलिए घटाइए इसे, तो यह आ जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन, हंड्रेड का आपका हंड्रेड रहेगा, घटाइए इनको तो ग्यारह में से छह गया तो पांच बचा और नौ में से आठ गया तो आपका एक बचा, फिर नौ में से सात गया तो आपका दो बचा और छह में से छह गया तो आपका जीरो बचा और यहाँ पे आपका कुछ इस तरह से आएगा। अगर मैं के की वैल्यू की बात करूं तो आया आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन मल्टीप्लाइड बाई जीरो दशमलव जीरो दो वन पांच अपॉन वन हंड्रेड इक्वल टू, तो इसे हमने सॉल्व भी किया तो आया आपका जीरो दशमलव जीरो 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 फोर नाइन फाइव और मात्रक आएगा आपका सेकंड इनवर्स। ठीक, तो अगर हम बात करें कि ये जो अभिक्रिया है इसकी जो हमारी वेग स्थिरांक की वैल्यू है वो कितनी आ गई, तो वो आ गई हमारी जीरो दशमलव जीरो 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 चार नौ पांच second inverse. Is that clear to you? चलिए आगे चलते हैं। चलिए बहुत आसान क्वेश्चन है ये, क्या कह रहा है, किसी प्रथम कोटि की अभिक्रिया में 40 सेकंड में पदार्थ की सांद्रता प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है, अभिक्रिया के वेग स्थिरांक की गणना कीजिए। सबसे पहले हम क्वेश्चन के बारे में समझेंगे। तो क्वेश्चन ये कह रहा है आपसे कि आपकी जो पदार्थ था उसकी अगर सांद्रता की बात करूं मैं तो वो कुछ समय बाद यानी 40 सेकंड बाद क्या हो जाता है, पहले का ठीक आधा हो जाता है। तो अगर हम बात करें यहाँ पर 40 सेकंड की क्या चल रहा है चर्चा, तो 40 सेकंड का ये जो माजरा है वो कह रहा है कि भैया जो 40 सेकंड है आपका, ये आपका अर्धायु है, क्योंकि अर्धायु वह समय होता है जिसमें पदार्थ की सांद्रता प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है। तो यहाँ पर पदार्थ की सांद्रता प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है, इसका मतलब ये जो आपका 40 सेकंड दे रखा है ये आपका अर्धायु दे रखा है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं अर्धायु वह समय होता है जिसमें किसी अभिक्रिया में पदार्थ की सांद्रता प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है। तो अगर हम यहाँ पे चर्चा करें तो भैया जो हमारा 40 सेकंड है वो हमारा क्या है, अर्धायु। यहाँ पर बात करें अभिक्रिया की जो अर्धायु है वो क्या है हमारी 40 सेकंड। ओके, तो अभिक्रिया की अर्धायु कितनी है, 40 सेकंड। इतना क्लियर, कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। अब मैं आगे चर्चा करता हूं इसके बारे में। भैया अभिक्रिया की अर्धायु यानी टी हाफ जो अपने को है वो 40 सेकंड है। ठीक है, चलिए अब हम बात करेंगे अभिक्रिया के वेग की। तो यहां पर लिखेंगे अभिक्रिया के अर्धायु तथा वेग में संबंध। क्या पढ़ा था, तो अपन ने पढ़ा था टी हाफ बराबर जीरो दशमलव छह नौ तीन बटे के। अगर मैं के की बात करूं तो हो जाएगा आपका जीरो दशमलव छह नौ तीन बटे टी हाफ। ठीक, तो जीरो दशमलव छह नौ तीन आपका सेम एज रहेगा, और टी हाफ की अगर मैं बात करूं तो यह है आपका चालीस सेकेंड। तो ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो छह नौ तीन बटे चार, चार का भाग दे दीजिए तो हो जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो चार एकम चार, दो और नौ चौसत्ते अट्ठाईस, एक और तीन चार तीन बारह। ठीक, आगे भी आगे चलता रहेगा तो अपन को उससे कोई मतलब नहीं है ज्यादा। अगर हम इसे देखें तो ये आपका इतना है जीरो दशमलव एक सॉरी जीरो दशमलव जीरो एक सात तीन। ठीक है, क्लियर इतना? चलिए अब मैं इसे थोड़ा सा अच्छे से लिख दूं तो ये हो जाएगा आपका एक दशमलव सात तीन गुणे दस की घात माइनस दो, और मात्रा किसका हो जाएगा सेकंड इनवर्स। ठीक, यही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का मात्रक अपने को याद करना है। ठीक है, और एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया जो है 100 सेकंड में 50% संपन्न हो जाती है, उसके बारे में चर्चा करना है। ठीक है, चलो तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का सूत्र क्या होता है ना, और उसके बाद आगे चर्चा करेंगे। तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया का अगर हम वेग स्थिरांक का सूत्र देखें तो प्रथम कोटि, कोई भी सूत्र लिख दो आप, अरे राइटिंग क्यों नहीं बन रही आज, चलो। <clears throat> प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग स्थिरांक का सूत्र देखते हैं। तो यहाँ पर लिखते हैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया का, प्रथम कोटि के अभिक्रिया के वेग स्थिरांक के सूत्र से। ओके, तो अगर मैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का सूत्र की बात करूं तो वो होता है के बराबर दो दशमलव तीन जीरो तीन upon T log base ten A बटे ए माइनस एक्स, यही होता है। तो अगर मैं यहां पर देखूं तो भाई ये तो हमारा मात्रकहीन है, तो के जो है आपका इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू टी। अगर मैं बात करूं तो यहां पर अगर मैं के का मात्रक देखूं या के जो हमारा वेग स्थिरांक है इसका अगर हम मात्रक देखें तो ये क्या हो जाएगा, सेकंड इनवर्स। ठीक, अब वो क्या कह रहा है कि एक अभिक्रिया है और 100 सेकंड में 50% संपन्न होती है। इसका मतलब समझ रहे हो, समझ रहे हो ना इसका मतलब? इसका मतलब यही है कि कोई अभिक्रिया जो है आधी कंप्लीट हो जाती है कितने में, 100 सेकंड में। तो यहां पर लिखते हैं क्या कह रहा है कि अभिक्रिया, यहां पर लिखो प्रश्नानुसार, एक सेकंड यार, प्रथम कोटि की अभिक्रिया, ठीक है, प्रश्नानुसार प्रथम कोटि की अभिक्रिया 100 सेकंड में 50% पूर्ण होती है। इसका मतलब यह है कि यहां पर लिखेंगे अर्थात, अर्थात क्या है कि भाई अगर 100 सेकंड में 50% पूर्ण होती है तो इसका मतलब ये जो है 100 सेकंड हमारा अर्धायु है। क्या है हमारा अर्धायु। और अगर मैं अर्धायु और के में संबंध देखूं तो यहां पर लिखेंगे प्रथम कोटि की अभिक्रिया में, अर्ध आयु एवं वेग स्थिरांक में, में संबंध निम्न प्रकार से है। क्या है, तो हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं भैया, के बराबर होता है जीरो दशमलव छह नौ तीन बटे टी हाफ, यानी अपने पास टी हाफ कितना दे रखा है, तो उसने कहा भैया टी हाफ जो है आपका वो है आपका सौ सेकेंड। ओके, अब हमें के की बात करनी है, तो के बराबर है क्या आपका, तो के जो है हमारा, अरे यार सही क्या चल रहा है, के बराबर है आपका जीरो दशमलव छह नौ तीन बटे टी हाफ। वैल्यू रखेंगे टी हाफ की, तो हो जाएगा आपका जीरो दशमलव छह नौ तीन बटे हंड्रेड। अगर हम इसे सही से लिखें तो हो जाएगा आपका six point nine three into ten to the power minus three, और मात्रक की बात करें तो ये हमारा सेकंड है, तो ये हो जाएगा आपका second inverse. This is your answer. चलिए क्लियर इतना, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन के पास। बिल्कुल सेम टू सेम पिछले जैसा क्वेश्चन है, इस तरह के बहुत सारे क्वेश्चन किए हैं, तो आप इसे ट्राई करेंगे वीडियो को पॉज करके, ठीक है। उसके बाद मैं बताता हूँ, हो गया होगा ट्राई। चलिए देखिए क्या कह रहा है कि S O two C L two अपनी प्रारंभिक मात्रा से आधी मात्रा में वियोजित होने पर साठ मिनट का टाइम लेता है, ठीक है। तो एक पदार्थ है हमारा S O two C L two और उसको हमने रख दिया भैया वो वियोजित हो रहा है, ठीक है। अब वो कह रहा है प्रारंभिक मात्रा से आधी मात्रा में वियोजित हो गया, मतलब आधा खर्च हो गया, जितना टाइम लगेगा वो क्या कहलाएगा, अर्धायु। ये हमारा साठ मिनट क्या दे रखा है, अर्धायु। तो अगर मैं टाइम की बात करूं तो ये हमारा साठ मिनट जो है वो हमारा अर्धायु है। क्यों है अर्धायु? क्योंकि ये जो है हमारा प्रारंभिक मात्रा का कितना वियोजित हो गया, तो आधा वियोजित हो गया। और अर्ध आयु और वेग स्थिरांक में संबंध अपने पास था पहले से, क्या था संबंध, यहाँ पर लिखेंगे अर्ध आयु और वेग स्थिरांक में संबंध। क्या है संबंध अर्धायु और वेग स्थिरांक में, तो यहाँ पर लिखेंगे T half equal to zero point six nine three upon K. अगर मैं यहाँ पर के की बात करूं तो यह जाएगा zero point six nine three upon T half. अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो zero point six nine three आपका सेम रहेगा, टी हाफ की वैल्यू साठ है, साठ का आप डिवाइड कीजिए जीरो दशमलव जीरो सिक्स नाइन थ्री upon छह, इसको आप भाग दीजिएगा, भाग ऐसे देते हैं छह जीरो दशमलव जीरो छह नौ तीन, आ, तो अरे यार, तो यहाँ पे आएगा जीरो दशमलव जीरो और एक बार आप दीजिए तो ये आ जाएगा आपका छः नौ, फिर एक बार आएगा तो आ जाएगा आपका फिर छः तीन तीन, छः पंचे तीस, फिर आएगा तीन जीरो, तो फिर आएगा आपका छः पंचे तीस। तो ये आया आपका answer zero point zero one one five five और आंसर आ जाएगा आपका मिनट इनवर्स में। अगर हम इसे थोड़ा अच्छे से लिखें तो ये आ जाएगा आपका one point one, one point one five five into ten to the power minus two minute inverse. Clear इतना? कोई डाउट? चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की, जो कि हमारा 2023 में भी आ चुका है, 2019 में भी आ चुका है। पढ़ते हैं। प्रथम कोटि की अभिक्रिया Na2O5 है, सॉरी प्रथम कोटि की अभिक्रिया Na2O5 after reaction 2NO2 plus half O2 में 318 केल्विन टेम्परेचर पर Na2O5 की जो प्रारंभिक सांद्रता थी वो थी जीरो दशमलव छह गुणे दस की घात माइनस दो मोल प्रति लीटर, ठीक है। और उसके बाद हम देखते हैं कि 60 मिनट के बाद ये हमारी जो सांद्रता बचती है जीरो दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस दो मोल प्रति लीटर बचती है, ठीक है। अब हमें उसी टेम्परेचर पर 318 केल्विन टेम्परेचर पर हमें क्या ज्ञात करना है, वेग स्थिरांक की गणना करनी है। बहुत आसान क्वेश्चन है, अच्छे से आप समझेंगे, ठीक है। चलिए तो हम पहले बात, बात कर लेते हैं क्या क्या दे रखा है। सबसे पहले तो अपने को रिएक्शन दे रखी है प्रथम कोटि की अभिक्रिया, ओके। और हमको क्या प्रारंभिक सांद्रता, तो यहाँ पर लिख लो प्रारंभिक सांद्रता। तो प्रारंभिक सांद्रता, तो प्रारंभिक सांद्रता को अगर हम रिप्रेजेंट करें तो ए से रिप्रेजेंट करे दे रहे हैं, और वो है अपने पास कितना, जीरो दशमलव छह गुणे दस की घात माइनस दो मोल प्रति लीटर, ओके। अब बात कर रहा है कि अंतिम सांद्रता या टी समय पश्चात सांद्रता, तो यहाँ पे लिख लो टी समय बाद सांद्रता, यानी टी समय हमारे पास है यानी साठ मिनट, ठीक है, जो कि हमारा कितना है साठ मिनट, ठीक है, के बाद सांद्रता। तो इसे आप ए टी से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं इसे ए टी से रिप्रेजेंट कर दूं या फिर ए माइनस एक्स से रिप्रेजेंट कर दूं, दोनों एक ही चीज है, वो तो सिंबल है भाई, है ना। ये आपका कितना बचा जीरो दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस दो मोल प्रति लीटर। आगे मैं बात करता हूं, आगे क्या कह रहा है, आगे वो कह रहा है आपसे कि भाई जो टाइम है वो साठ मिनट वो तो लग चुका है, ठीक है, बस और कुछ अपन को चाहिए भी नहीं निकालने के लिए। तो हम यहां पर लिखेंगे प्रथम कोटि के, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक के सूत्र से। क्या था? तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया का जो वेग स्थिरांक का सूत्र था वो था हमारा के बराबर दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे टी लॉग बेस टेन ए बटे ए माइनस एक्स। बड़ा आसान सूत्र था। चलिए तो के अपने को निकालना है, यह आएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन, टी कितना है तो टी है अपना साठ मिनट, लॉग बेस टेन से आप मजाक करेंगे नहीं, ए कितना है तो ए है हमारा जीरो दशमलव छह गुणे दस की घात माइनस दो और ए माइनस एक्स है आपका जीरो दशमलव दो जीरो गुणे दस की घात माइनस दो। इससे आपका ये कैंसिल और बीस तीस साठ होता है, है ना, तो ये हो जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे साठ लॉग बेस टेन। अब देखो अगर मैं यहाँ डेसिमल हटाऊंगा तो यहाँ डेसिमल हट जाएगा, तो बीस या साठ तो तीन बार में ये क्या कर, कर हो जाएगा, कट जाएगा, ठीक है। अब देखो उसने ज्यादा मेहनत ना करवाए तुमसे, तो उसने पहले से आपको दे रखा है कि log base ten into log base ten three की जो वैल्यू होती है वो होती है आपकी जीरो दशमलव चार सात सात एक। यहाँ पर लिखेंगे दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे साठ और इसकी वैल्यू जीरो दशमलव चार सात सात एक। ओके, सॉल्व करिए इसे, तो थोड़ा अच्छे से लिख लूँ फिर आप सॉल्व करते रहिएगा। हम्म, अच्छे से क्या लिखना, आरती थोड़ी उतारनी इसकी। <laughs> चलिए सॉल्व करिए। तो हमने जब सॉल्व किया तो यह आया हमारा जीरो दशमलव जीरो एक आठ तीन एक दो मिनट इनवर्स, ठीक है। थोड़ा अगर अच्छे से लिखना चाहें तो ये लिख सकते हैं अपन जीरो दशमलव, ओ अरे नहीं, एक दशमलव आठ तीन into ten to the power minus दो मिनट इनवर्स, ये हमारा आ जाएगा आंसर। क्लियर इतना? कोई दिक्कत? चलिए कोई भी दिक्कत हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपना सवाल जरूर पूछ सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 49 की तरफ। अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 49। ये क्वेश्चन आपका 2020 और 2019 लगातार आया हुआ है, ठीक है। चलिए अब हम पढ़ते हैं इसको। प्रथम कोटि की अभिक्रिया दे रखी है, ठीक है, और जो है उसकी जो प्रारंभिक सांद्रता थी वो भी दे रखी है, और 60 मिनट बाद इसकी अंतिम सांद्रता दे रखी है, और अपने को वेग स्थिरांक निकालना है, ठीक है। तो ये जो क्वेश्चन है ये प्रीवियस क्वेश्चन का ठीक टू कॉपी क्वेश्चन है, सिर्फ इसमें डेटा चेंज हुआ है, सिर्फ इसमें संख्याएं चेंज हुई है, तो आप इसे प्रयास करिएगा। चलिए मैं इसे करवा रहा हूं, ठीक है।
देखिए क्या है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया अपने पास दे रखी है और ये प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अगर हम जानते हैं तो क्या कह रहा है वो आपसे कि 60 मिनट बाद इतनी रहेगी सांद्रता, तो यहाँ पे लिखेंगे प्रारंभिक सांद्रता, तो यहाँ पर लिखिए प्रारंभिक सांद्रता। तो मैं पहले भी बता चुका हूं प्रारंभिक सांद्रता को अपन कैसे रिप्रेजेंट करते हैं, मान लेते हैं ए है हमारा, आपको एक्स से करना है एक्स से करिए, ठीक है, ए नॉट से करना है ए नॉट से करिए, आपकी इच्छा के ऊपर निर्भर है, जो इच्छा करियो मनमाही, है ना। चलिए one point two into ten to the power minus two mole प्रति लीटर। ओके चलिए अगर मैं बात करूं भाई कि इसकी जो सांद्रता है 60 मिनट बाद कितनी हो गई, 60 मिनट मींस आफ्टर टी सेकेंड, है ना, या आफ्टर टी टाइम, तो यहां पर लिखेंगे टी बराबर 60 मिनट पश्चात सांद्रता। तो अगर 60 मिनट पश्चात सांद्रता होगी भैया सांद्रता में कमी आएगी, तो उसे अपन बोलते हैं ए माइनस एक्स। तो ये क्या है हमारी, ये है हमारी आ, कितनी रह गई तो वो रह गई जीरो दशमलव छह into ten to the power minus two. Okay आगे सुनते हैं। आगे आपसे कह रहा है कि 318 केल्विन पर वेग स्थिरांक की गणना करनी है। यहां पर लिखेंगे प्रथम कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक को क्या लिखते हैं, तो अपन जानते हैं, देखिए प्रथम कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक के सूत्र से क्या है आपका प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग स्थिरांक, तो के बराबर होता है आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे T log base ten A बटे ए माइनस एक्स। के बराबर हो जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन, टी की वैल्यू कितनी है साठ मिनट, तो साठ लिख लो, ओके, और लॉग बेस टेन को आप लॉग बेस टेन लिखो, और ए की वैल्यू कितनी है एक दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस दो, और नीचे वाले भाई साहब की वैल्यू जीरो दशमलव छह गुणे दस की घात माइनस दो। इससे ये वाला कैंसिल हो जाएगा, दो दशमलव तीन जीरो तीन, साठ का साठ आएगा, और इसे अगर मैं देखूं तो छह दूनी बारह, तो यहाँ आएगा आपका दो log base ten into two. अब लॉग बेस टेन टू के जो वैल्यू होती है, यानी लॉग टू की value on the base of ten, log two की जो वैल्यू होती है जीरो दशमलव तीस दस होती है, तो ये हो जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे साठ, और इसकी वैल्यू हो जाएगी जीरो दशमलव तीस दस। लॉग थ्री की वैल्यू जीरो दशमलव चार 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 सात सात एक, ठीक है। तो ये आपको दिया रहेगा, सवाल में भी दिया रहेगा, जैसे यहाँ पे ना साइड में वो दे देगा आपको कि लॉग बेस टेन टू की वैल्यू है जीरो दशमलव तीस दस, ठीक है। चलिए उसके आप टेंशन नहीं लीजिए, इससे आप सॉल्व करेंगे तो आएगा जीरो दशमलव छह नौ तीन और ये आ जाएगा आपका साठ, ठीक है। अगर मैं इसे देखूं तो हो जाएगा आपका जीरो दशमलव जीरो छह नौ तीन बटे छह, भाग दे दीजिए तो आएगा आपका जीरो दशमलव जीरो एक, फिर आएगा आपका एक, फिर आएगा पांच और फिर आएगा आपका पांच मिनट इनवर्स, ठीक है। ये आपका आंसर हो गया, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। क्या कह रहा है, एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया है और उसका अर्ध आयु काल साठ मिनट है, ठीक है। आगे कह रहा है कितने समय में अभिक्रिया नब्बे प्रतिशत पूर्ण हो जाएगी। चलिए करते हैं इसे। देखिएगा, प्रथम कोटि की अभिक्रिया का अर्धायु काल अपने पास दे रखा है, तो अपने पास क्या दे रखा है, अर्धायु काल दे रखा है, कितना, साठ मिनट। तो अगर मैं यहां से प्रथम कोटि की अभिक्रिया का वेग स्थिरांक निकालना चाहूं तो निकाल सकता हूं, क्योंकि मेरे पास अर्धायु काल और वेग स्थिरांक में संबंध है कि अर्धायु काल इक्वल टू the 0.693 upon वेग स्थिरांक। तो चलिए यहां पर लिख लेते हैं कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया तथा अर्धायु, प्रथम कोटि की, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के अर्धायु काल एवं वेग स्थिरांक में संबंध। क्या होगा संबंध भैया, तो हम जानते हैं के बराबर होता है, अरे यार फिर ये चेंज हो जाता है, के बराबर होता है आपका जीरो दशमलव six nine three upon T half. तो जीरो दशमलव सिक्स नाइन थ्री आपका सेम रहेगा, और टी हाफ की अगर मैं चर्चा करूं तो यह है आपका साठ।
मिनट इनवर्स। सॉल्व नहीं कर रहे अपन, क्यों नहीं कर रहे? हमारा मन, ठीक, हमारा मन ऐसे ही होता है। चलिए आगे चलते हैं। आगे अगर हम चर्चा करें कि भाई क्या कह रहा है वो, कि वो कह रहा है आपसे कि कितने समय में अभिक्रिया 90% पूर्ण हो जाएगी। तो यहां पर लिखते हैं माना टी समय में अभिक्रिया 90% पूर्ण हो जाएगी। It mean समझ रहे हो आप, समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे? इसका मतलब यह है कि भाई पहले अगर अभिक्रिया की सांद्रता 100% थी और टी समय बाद कितनी खत्म हो गई 90, तो क्या बचा 10। तो यहां पर लिखेंगे माना, तो यहां पर क्या हो गया, इसका मतलब ये है, तो इसका मतलब के लिए this imply का साइन लगा देंगे। तो अभिक्रिया की प्रारंभिक सांद्रता, तो यहां पर लिखते हैं प्रारंभिक सांद्रता, प्रारंभिक सांद्रता, तो वो मान ले रहे हैं भैया आपकी कितनी है 100, ठीक। टी समय पश्चात सांद्रता, टी समय, समय नहीं लिखा, पमे लिख क्या है, चलो भाई, टी समय पश्चात सांद्रता कितना हो जाएगा, 10 बचेगा, ठीक है। अब हम लगाएंगे सूत्र से, यहां पर लिखेंगे प्रथम कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का सूत्र। याद हो गया होगा वैसे तो, नहीं हुआ तो याद करो, ऐसे काम नहीं चलेगा, ठीक है। क्या होगा सूत्र, तो यहां पर होता है के बराबर दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे T log base ten A बटे ए माइनस एक्स, ठीक। के की वैल्यू अपने पास ये दे रखी है, तो के की वैल्यू लिखो जीरो दशमलव छह नौ तीन बटे साठ बराबर दो दशमलव तीन जीरो तीन T log base ten और ए की वैल्यू कितनी है सौ और ए माइनस एक्स की वैल्यू है दस, तो दस से सौ का एक जीरो कैंसिल हो जाएगा और इससे अगर हम इसे काटते हैं तो ये आता है आपका जीरो दशमलव तीस दस। ठीक, चलो तो आया कितना, तो जीरो दशमलव तीस दस, ठीक है, जीरो दशमलव तीस दस बटे साठ बराबर वन अपॉन टी, अरे यार टी मजा नहीं आया इसमें, और लॉग बेस टेन और ऊपर भी अपना टेन, तो इसकी वैल्यू क्या हो जाती है एक, क्योंकि जब हमारा आधार सेम हो और वैल्यू सेम हो तो उसकी वैल्यू एक होती है, तो इसकी वैल्यू होगी एक, इसे हटा दो आप, तो ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव तीस दस। ठीक, अगर मैं यहाँ पर टी की वैल्यू की बात करूँ तो ये हो जाएगा आपका साठ बटे जीरो दशमलव तीस दस। दे लो भाग भाग और क्या, क्या किया जा सकता है, तो ये लगभग लगभग एक सौ निन्यानवे के आसपास आएगा, एक सौ निन्यानवे पॉइंट समथिंग, ठीक है, इतने मिनट दे लेना भाग दिया है आपका एक सौ निन्यानवे पॉइंट तीन नौ मिनट। क्लियर इतना? चलिए अब हम पढ़ते हैं अगले क्वेश्चन को। <clears throat> एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया दस मिनट में बीस परसेंट पूर्ण हो जाती है, ठीक है, और ये अभिक्रिया के पचहत्तर परसेंट पूर्ण होने में कितना टाइम लगेगा? बढ़िया क्वेश्चन है, थोड़ा टाइम टेकिंग है, अच्छे से समझ के लगाना है, ठीक है। चलिए समझते जाइएगा और लगाते जाइएगा। देखिए कोई प्रथम कोटि की अभिक्रिया दस मिनट में बीस परसेंट पूर्ण हो जाती है, तो सबसे पहले हम लिखते हैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया, अरे भाई क्या हो रहा है यार ये, चलिए लिखते हैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का समीकरण। प्रथम कोटि के अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का समीकरण क्या होता है आपका, तो K बराबर होता है आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे T log base ten A बटे ए माइनस एक्स। पहली कहानी यह है कि 10 मिनट में 20 परसेंट पूर्ण हो जाती है, तो यहां पर लिखते हैं फर्स्ट कंडीशन, फर्स्ट कहानी, फर्स्ट कंडीशन। अरे यार एक दो तीन चार पाँच छह, अरे फर्स्ट कंडीशन क्या कह रही है फर्स्ट कंडीशन कि ये जो है आपका 10 मिनट में 20 परसेंट पूर्ण हो जाता है, तो यहां पर वो कह रहा है कि टाइम जो है हमारा 10 मिनट है। अगर मैं बात करूं इसकी प्रारंभिक कंसंट्रेशन की, इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन यानी अगर मैं बात करूं ए की तो वो है हमारी हंड्रेड, और अस, कितने परसेंट, बीस परसेंट पूर्ण हो जाती तो बचती कितनी है, हंड्रेड में बीस गया कितना बचा अस्सी। यहाँ पर लिखेंगे आफ्टर टेन मिनट, दस मिनट बाद कितना बचेगा, तो यहाँ पर लिखेंगे कॉन्सेंट्रेशन जो हमारा हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा A minus X that is hundred minus twenty that is eighty. Clear इतना? यानी ए माइनस एक्स अपने पास कितना आ गया एट्टी, ए कितना आ गया हंड्रेड, दोनों चीज आ गई। यहां तक कोई दिक्कत? अंतिम सांद्रता अगर मैं पहले कंडीशन की बात करूं तो वो आ गई अस्सी और प्रारंभिक सांद्रता कितनी थी अपनी हंड्रेड थी। चलिए वैल्यू रखते हैं, यहाँ समीकरण एक मान ले रहे हैं और यहाँ पर लिखते हैं वैल्यू रखने पर, तो यहाँ पर लिखेंगे पुटिंग these value, ठीक है, इक्वेशन वन में ये सब वैल्यू रखेंगे तो हमारा जो के आएगा वो आएगा कितना दो दशमलव तीन जीरो तीन। टी की वैल्यू कितनी है तो टी है अपना दस मिनट, लॉग बेस टेन का लॉग बेस टेन रहेगा आपका, ठीक। ए की वैल्यू कितनी है तो ए है हमारा सौ और ए माइनस एक्स कितना है हमारा अस्सी, जीरो से जीरो उड़ गया, दो दशमलव तीन जीरो तीन, ठीक है। इससे अगर मैं देखूं तो ये हो जाएगा आपका log base ten, ten minus log base ten आठ। आप कहेंगे ये कहां से लिख दिया, तो लॉग में एक सूत्र होता है क्या कि लॉग एम बटे एन की अगर हम बात करें तो ये होता है आपका log m minus log n, ये मैं कई बार आपको पढ़ा चुका हूं, ठीक है। चलो तो अब हम इसको सॉल्व करते हैं, तो हम जानते हैं कि नीचे और ऊपर का अगर बेस सेम है तो उसकी वैल्यू क्या होती है, वन होती है। ये हो जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे दस और ये हो जाएगा वन, और इसको अगर मैं देखूं तो ये आपका कुछ इस तरह से लिखा जाएगा लॉग बेस टेन दो की घात तीन, ये तीन आपका आगे आएगा क्योंकि हम लॉग का नियम पढ़ चुके हैं, मैंने अभी बताया भी था जब सवाल कर रहे थे कि लॉग का नियम क्या क्या होता है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर इसकी बात करते हैं कि भाई ये जो है हमारा क्या हो जाएगा, तो यहाँ पर देखते हैं के बराबर हो जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे टेन और ये हो जाएगा आपका एक माइनस, ये हो जाएगा आपका तीन लॉग, अरे यार तीन लॉग बेस टेन टू। अगर मैं बात करूं लॉग बेस टेन टू की जो वैल्यू होती है जीरो दशमलव तीस दस होती है, तो यहाँ पर के की वैल्यू आएगी आपकी दो दशमलव तीन जीरो तीन upon ten bracket under one minus three multiplied by zero point three zero one zero. Okay, दिया जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन अपॉन टेन और यह आ जाएगा आपका one minus zero point nine zero three zero. Okay, ये हो जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन अपॉन टेन और इसको अगर आप घटाएंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो, दस में से तीन गया सात, दस में से एक गया नौ और दस में से नौ गया आपकी कहानी खत्म, है ना। ठीक, क्लियर इतना? कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं। चलिए, तो ये आ गया आपका के, तो के आ गया दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे टेन इंटू ये इतना, ठीक है। और ये आपका आंसर आएगा मिनट इनवर्स में, टाइम आया मिनट इनवर्स में, इतना नोट करिए आप। चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब आगे अब हम चर्चा करते हैं कि सेकंड कंडीशन क्या है। तो सेकंड कंडीशन को मैं सेकंड पेन से लिख ले रहा हूं, है ना। सेकंड कंडीशन की अगर हम चर्चा करें तो क्या है सेकंड कंडीशन में, तो सेकंड कंडीशन में कह रहा है कि अभिक्रिया पचहत्तर परसेंट पूर्ण हो जाएगी, ठीक है। तो अगर मैं बात करता हूं पहले कि इनिशियल कंसंट्रेशन कितनी है, तो इनिशियल मतलब प्रारंभिक सांद्रता, तो वो हमारी कितनी है सौ परसेंट, ठीक है। अब वो कह रहा है कि कितने समय बाद, तो यहां पर लिखते हैं आफ्टर टाइम टी, ये तो अपने को पता नहीं, यही तो निकालना है अपने को, ठीक है। आफ्टर टाइम टी जो हमारी कॉन्सेंट्रेशन है वो कह रहा है कि seventy percent, sorry seventy five percent क्या हो जानी चाहिए, पूर्ण हो जानी चाहिए। सेवेंटी फाइव परसेंट पूर्ण का मतलब क्या है कि ट्वेंटी फाइव बचेगी, तो ये बचेगा अपना ट्वेंटी फाइव। चलिए अब हम आगे चलते हैं और प्रयास करते हैं वही कहानी। तो यहाँ पे लगेंगे putting these value in equation first, मतलब इन वैल्यूज को इक्वेशन फर्स्ट पे रखने पर, ठीक। जब आप इन मान को समीकरण एक पे रखेंगे तो समीकरण एक आपका ये है और आपको ये वैल्यू यहाँ पे रखनी है। जब आप यहाँ पर वैल्यू रखेंगे तो ये हो जाएगा आपका के बराबर दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे टी लॉग बेस टेन, ठीक है। ए की वैल्यू कितनी है, तो ए की वैल्यू हंड्रेड है और बी की वैल्यू कितनी है, तो वो है आपकी ट्वेंटी फाइव, ठीक। पच्चीस चौको सौ होता है, तो यहाँ पर आप लिख लीजिए चार। के की वैल्यू कितनी है, तो के की वैल्यू ये अपने पास दे रखी है, तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं के की वैल्यू दो दशमलव तीन जीरो तीन upon ten multiplied by zero point zero nine seven, ठीक। ये जो है आपका किसके बराबर होगा, तो वो कह रहा है कि ये जो चीज है ये बराबर है इसके, यहाँ पे लिखेंगे दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे टी लॉग बेस टेन ऊपर फोर है, तो इसे आप फोर को ऐसे लिख, लिख लीजिए two to the power two, मतलब दो की घात दो। चलिए इस वाले भाई सबसे तो ये वाला भाई सब कैंसिल हो गया, बचा आपका जीरो दशमलव zero nine seven upon ten equal to the one upon T, और ये हो जाएगा आपका two log base ten two, ठीक है। लॉग बेस टेन टू की अगर हम बात करें वैल्यू की, तो वो होती है आपकी क्या, तीस दस, जीरो दशमलव तीस दस। यहाँ पे वैल्यू रखेंगे जीरो दशमलव zero nine seven upon ten दो इंटू जीरो दशमलव तीस दस अपॉन टी। चलो अगर मैं बात करूं टी की, तो ये हो जाएगा आपका कितना, दो इंटू जीरो दशमलव तीस दस इंटू दस जीरो दशमलव zero nine seven. Okay, solve करने का प्रयास करेंगे और जो आपका आंसर आएगा वही होगा आपका ये आंसर। करिए इसे सॉल्व। जब हम इसका भाग देंगे तो ये आएगा हमारा बासठ दशमलव जीरो छह मिनट, यही हमारा क्या होगा आंसर, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 52। तो ये क्वेश्चन क्या कह रहा है, पढ़ेंगे अपन पहले। प्रथम कोटि की अभिक्रिया N2O5 after reaction 2NO2 plus half O2 में 310 केल्विन पर N2O5 की प्रारंभिक सांद्रता इतनी थी और 30 मिनट के बाद इतनी बची। अब अपने को बताना है कि वेग स्थिरांक क्या होगा। बहुत ही आसान, बहुत ही शानदार क्वेश्चन, आपको मजा आ जाएगा। चलिए अब हम करते हैं इसे। तो सबसे पहले क्या है कि Chemistry के जो न्यूमेरिकल्स हैं उन पे हमें क्या करना होता है कि सबसे पहले हमको सूत्र पता होना चाहिए। अगर सूत्र नहीं पता है तो आपसे क्वेश्चन नहीं बनेगा, ये अटल सत्य है और कड़वा सत्य है। तो पहले आप सूत्रों को याद करिए, अच्छे से लिखिए। अगर आपके पास सूत्र पता है और थोड़ी सी भी समझ है तो आप सवालों को बड़े आसानी से कर सकते हैं, क्योंकि सवाल यहाँ पर कठिन नहीं आते हैं। चलिए तो let us discuss about this question. तो वो क्या कह रहा है <clears throat> कि अपने पास रिएक्शन दे रखी है, कोई बात नहीं।
अब वो कह रहा है कि भाई प्रारंभिक सांद्रता इतनी थी, तो अगर मैं प्रारंभिक सांद्रता की बात करता हूं, यानी प्रारंभिक सांद्रता जो है वो हमारी ए थी, तो यहां पर अगर हम बात करते हैं तो प्रारंभिक सांद्रता कितनी है, तो यहां पर लिख लूं प्रारंभिक सांद्रता। अभी हम जैसे कि बहुत सारे क्वेश्चन डिस्कस कर चुके हैं, तो अब आप जान चुके हैं कि भैया प्रारंभिक सांद्रता को हम काय से रिप्रेजेंट करते हैं। तो प्रारंभिक सांद्रता हमारा ए है और वो है हमारा one point two four into ten to the power minus two, ये हो जाएगा आपका मोल प्रति लीटर। अब 30 मिनट के बाद, यानी अपने को टाइम कितना दिया है, 30 मिनट, ठीक। 30 मिनट के बाद ये क्या हो जाएगा, इतनी रह जाएगी, यानी अंतिम सांद्रता की अगर मैं बात करूं या आफ्टर टाइम टी की बात करूं, अंतिम सांद्रता, या रुको एक सेकंड भाई, अगर मैं बात करूं 30 मिनट बाद सांद्रता, यहां पर लिख लो 30 मिनट के पश्चात सांद्रता। तो अगर हम 30 मिनट के पश्चात सांद्रता की बात करें तो वो हो जाएगा हमारा ए माइनस एक्स, और ये हो जाएगा भाई आपका आ, कितनी बची, तो जीरो दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस दो मोल प्रति लीटर। ओके, आगे अगर हम बात करें कि 310 केल्विन पर ही अपने को क्या निकालना है, वेग स्थिरांक निकालना है। सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो ये रिएक्शन कौन सी है, तो ये रिएक्शन है आपकी प्रथम कोटि की अभिक्रिया। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का सूत्र अपन पढ़ चुके हैं, क्या होता है, के बराबर 2.303 upon T log base 10 A upon A minus X. This is very simple question. यहाँ पर लिखेंगे प्रथम कोटि की अभिक्रिया, मेरे साथ साथ लिखेंगे और पढ़ेंगे भी। मुझे तो एग्जाम नहीं देना है फिर भी मुझे याद है, तुम्हें तो एग्जाम देना है भाई, आपको तो याद करना ही पड़ेगा ना। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक का जो हमारा सूत्र होता है वो कैसा होता है, तो वो लिखेंगे अपन के बराबर 2.303 upon T log base 10 A upon A minus X. आसान है, आसान है, कोई दिक्कत ही नहीं है। के बराबर हो जाएगा 2.303, टी की वैल्यू है अपना 30 मिनट, लॉग बेस 10 को आप लॉग बेस 10 लिखेंगे, ए की वैल्यू कितनी है तो एक दशमलव दो चार दस की घात माइनस दो, और अगर हम बात करें ए माइनस एक्स की तो जीरो दशमलव दो गुणे दस की घात माइनस दो, इससे कैंसिल, ठीक। और अगर हम इससे इसे काटेंगे तो ये आएगा भैया आपका छह दशमलव दो, ठीक। ये आएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन अपॉन थर्टी, और ये आ जाएगा आपका लॉग बेस टेन छह दशमलव दो। देखो भाई लॉग बेस टेन छह दशमलव दो की वैल्यू उसने दे रखी है, आपको परेशान वो करना ही नहीं चाहता है ना, वो तो चाहता है कि आपसे क्वेश्चन बने, तो इसीलिए जो है आपको बढ़िया तरीके से उसने सुविधाजनक तरीके से आपको लॉग बेस टेन सिक्स पॉइंट टू की वैल्यू दे रखी है। तो ये हो जाएगा आपका two point three zero three upon thirty, और अगर मैं इसकी बात करूं तो ये हो जाएगा आपका zero point seven nine two four. तो आप इनका मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करा दीजिए और तीस से डिवाइड दे दीजिए, वही आपका आंसर होगा। तो जब हमने इसे सॉल्व किया तो ये आया हमारा जीरो दशमलव जीरो छह जीरो आठ दो नौ और आंसर आएगा आपका मिनट इनवर्स। अगर आप इसे ऐसे नहीं लिखना चाहते तो आप इसे लिख सकते हैं छह दशमलव शून्य दो, सॉरी छह दशमलव शून्य आठ दो नौ into ten to the power minus दो मिनट इनवर्स। जो भी आपको अच्छा लगे वो आप लिख सकते हैं, यहाँ तक कोई दिक्कत की बात नहीं होनी चाहिए। चलिए अब हम आगे चलते हैं, पढ़ते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन आपका 2017 में आया हुआ था, पढ़ते हैं। एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया का 50% भाग 10 मिनट में पूर्ण हो जाता है, ठीक है, तो इसका 80% भाग कितने टाइम में पूर्ण होगा। सबसे पहले हम क्वेश्चन की सिनेरियो को समझते हैं, इस घटना के बारे में सोचते हैं कि देखो भाई क्या है कि ये जो हमारी रिएक्शन है वो कह रहा है आपसे कि एक रिएक्शन चल रही है, उनका हाँ चल रही है, कोई दिक्कत नहीं है। अब वो कह रहा है कि इसका 50% भाग हमारा 10 मिनट में पूरा हो जाता है। It means it means ये है कि 50% रिएक्शन पूरी हो जाती है 10 मिनट में। इसका मतलब समझे आप, इसका मतलब ये है कि 10 मिनट जो है वो आपकी अर्ध आयु है। अर्ध आयु वह समय होता है जिसमें कोई रिएक्शन आधी पूरी आधी हो जाती है, है ना। तो यहां पर लिखेंगे चूंकि यह अभिक्रिया 50% 10 मिनट में पूर्ण होती है, इसका तात्पर्य यह है, थोड़ा सा आप लिख देंगे तो ज्यादा सुंदर लगेगा, तात्पर्य, हिंदी भी लिखना आना चाहिए था, तात्पर्य यह है कि इसका तात्पर्य यह है कि क्या है तात्पर्य कि <clears throat> जो हमारी रिएक्शन है वो 50 परसेंट पूर्ण हो रही है 10 मिनट में, तो 10 मिनट अभिक्रिया की अर्ध आयु है। Are you getting my point? आपको मेरी बात समझ में आ रही है? अर्ध आयु, ओके। चलिए, तो अगर मैं बात करूं यहां से के बराबर, तो के बराबर हो जाएगा आपका जीरो दशमलव छह नौ तीन बटे टी हाफ। ओके, अब टी हाफ रख दो आप दस, तो के बराबर हो जाएगा जीरो दशमलव छह नौ तीन और ये हो जाएगा आपका दस, और यहां पर आप लिखेंगे मिनट इनवर्स। अब वो आपसे कुछ दूसरी चीज पूछ रहा है, दूसरी चीज आपसे कह रहा है भाई साहब कि इस अभिक्रिया की अगर मैं बात करूं तो 80 परसेंट भाग कितने मिनट में पूर्ण होगा। तो यहां पर लिख लेते हैं, अभिक्रिया का 80 प्रतिशत भाग टी मिनट में पूर्ण होगा, ये हम मान लेते हैं, ठीक है, ओके। ये हमने क्या किया, माना है, तो माना है तो यहाँ माना की तरह लिख लो, ठीक, यहाँ पे लिख लो माना, सपोज, ठीक। अब हम बात करते हैं कि भाई जो हमारी अभिक्रिया है वो पहले कितनी थी, सौ परसेंट थी, अब हो गई अस्सी परसेंट पूरी, तो बची कितनी, बीस परसेंट है ना। तो अगर मैं बात करूं तो पहले जो हमारी अभिक्रिया थी वो कितनी थी, अस्सी परसेंट, सौ परसेंट थी, बीस परसेंट क्या है बची है, क्या कि अस्सी पूरी हो गई, तो ये बचा आपका बीस। अब यहां लिखेंगे प्रथम कोटि की अभिक्रिया के रेट कांस्टेंट या वेग वेग स्थिरांक सूत्र से। अगर मैं बात करूं प्रथम कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक का सूत्र, तो वो होता है आपका के बराबर दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे टी लॉग बेस टेन ए बटे ए माइनस एक्स। सभी वैल्यूज हमारे पास दे रखी हैं, चलो मैं यहाँ पे रख देता हूं। तो पहली अगर मैं बात करूं तो के बराबर क्या आ जाएगा, के की वैल्यू हमारे पास कितनी है, तो ये है, तो के की वैल्यू रखो जीरो दशमलव छह नौ तीन बटे दस, अरे यार कैसा उल्टा सीधा लिख गया, जीरो दशमलव छह नौ तीन बटे दस equal to 2.303 upon base T log base 10 और ए बटे ए माइनस एक्स, तो ए है आपका 100 और ये है आपका 20, तो 20 से 100 कैंसिल, तो यहाँ आया आपका 5। ठीक, चलो अब मैं यहाँ पर थोड़ी सी चर्चा करता हूँ, इससे ये कट जाएगा तो आएगा आपका जीरो दशमलव तीस दस। ठीक, तो ये आया आपका जीरो दशमलव तीस दस बटे दस बराबर one upon T log base ten पाँच। ठीक है, तो लॉग बेस टेन फाइव की जो वैल्यू है वो आपको क्वेश्चन में प्रोवाइड कराएगा, यहीं पे वो प्रोवाइड कराएगा। ठीक, चलिए अब हम बात करते हैं टी की वैल्यू हमको निकालना है, तो हो जाएगा जीरो दशमलव तीस दस बटे दस वन अपॉन टी और लॉग बेस टेन इंटू फाइव की वैल्यू होती है आपकी जीरो दशमलव छः नौ नौ। ठीक, अगर मैं टी की बात करूं तो हो जाएगा आपका जीरो दशमलव छः नौ नौ डिवाइडेड बाय जीरो दशमलव तीस दस मल्टीप्लाइड बाई दस, और इसे आप सॉल्व करेंगे जितना आएगा वो मिनट में आएगा और वही आपका क्या होगा, समय होगा। चलिए सॉल्व करिए आप इसे। This is nine not four. अगर मैं बात करूं सॉल्व करने के बाद तो यह हमारा तेईस दशमलव दो दो नौ मिनट, यही हमारा क्या होगा answer. Now moving to our next question, question number 54। तो क्वेश्चन नंबर 54 जो है हमारा ये सामने दे रखा है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया है, एक तिहाई समापन के लिए प्रयुक्त समय का व्यंजक ज्ञात करना है। ठीक है, कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया अगर एक, एक तिहाई पूर्ण हो जाएगी तो अपने को क्या है कि भाई उसका व्यंजक निकालना है। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो कोई प्रथम कोटि की रिएक्शन है, मान लेते हैं रिएक्टेंट है हमारा और यहाँ से बन रहा है अपना प्रोडक्ट। ठीक है, ये हम मान ले रहे हैं भैया ये हमारी प्रथम कोटि की अभिक्रिया है। ठीक है, ये सॉल्यूशन है हमारा। प्रारंभ में अगर मैं बात करूं तो ये हमारा ए था, ये हमारा जीरो था, जब हमारा टी कितना चल रहा था, जीरो चल रहा था। अब टी समय बाद अगर मैं देखूं कि वो कह रहा है कि ये जो है हमारी एक तिहाई खत्म हो चुकी है, तो एक तिहाई खत्म हो चुकी है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा ए से एक तिहाई खत्म हो गई। ठीक है, यही तो हुई है ना। तो अगर मैं बात करूं तो ए हो जाएगा ये और ए माइनस एक्स हो जाएगा आपका ये। अगर मैं बात करूं तो हो जाएगा आपका दो ए बटे तीन। क्लियर हुआ इतना कि नहीं हुआ? चलो अब हम बात करते हैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक के सूत्र से। यहां पर लिखते हैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया के वेग स्थिरांक के सूत्र से। क्या था सूत्र? तो सूत्र था आपका k बराबर दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे T log base ten A बटे ए माइनस एक्स, ठीक। तो k बराबर हो जाएगा दो दशमलव तीन जीरो तीन, टी की वैल्यू कितनी है तो यही अपन को k और टी में संबंध स्थापित करना है। लॉग बेस टेन का लॉग बेस टेन रहेगा, ए की जगह आप ए लिखिए और ए माइनस एक्स की जगह लिखिए दो बट दो ए बटे तीन, ए से कैंसिल, के बराबर हो जाएगा दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे टी, लॉग बेस टेन का आपका लॉग बेस टेन रहेगा, तीन ऊपर जाएगा तो हो जाएगा तीन बटे दो, ठीक है। तो दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे टी ये जाएगा आपका log base ten three minus log base ten two, ठीक है। हाँ, कभी कभी वो ये होगा कि वो दयालु इतना नहीं होगा कि दो और तीन का मान दे दे लॉग का, कभी कभी दे भी देता है, ठीक है, लेकिन पांच का देता है, ठीक है, सात का देता है, बाकी सभी का मान देता है। तो चलिए मैं यहाँ पे बात करता हूँ कि k बराबर हो जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे टी और लॉग बेस टेन थ्री का जो वैल्यू होती है zero point four seven seven one, और अगर मैं बात करूं इसकी तो इसकी वैल्यू होती है जीरो पॉइंट तीस दस। चलो घटाओ बटाओ, जब आप इसे घटाएंगे तो इसे आप ऐसे लिखो जीरो दशमलव चार सात सात एक जीरो दशमलव तीस दस, जब आप घटाते हैं तो आएगा एक छह सात एक, ये हो जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे टी और ये हो जाएगा आपका one seven six one zero दशमलव लगा के, ठीक। सॉल्व कराइए आप इसे और जो सॉल्व कराने पर आएगा वही आपका आंसर होगा, ठीक है। तो अगर मैं देखूं तो ये आंसर आया आपका जीरो दशमलव चार जीरो पांच पांच बटे टी, और यही हमारा रिक्वायर्ड रिलेशन था, यही हमारा रिक्वायर्ड संबंध था, यही हमारा क्या था, व्यंजन था, ठीक है। क्लियर हुआ इतना, कोई दिक्कत? चलिए आगे चलते हैं। चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की, क्वेश्चन नंबर 55 पढ़िएगा। अभिक्रिया 2A plus B after reaction 2C plus 3D के लिए C के सांद्रण में परिवर्तन की दर जो है अपने पास दे रखी है कि भाई C के सांद्रण में जो परिवर्तन की दर है वो एक मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड है। अभिक्रिया A, अभिक्रिया का वेग और A B D के सांद्रण में परिवर्तन की अपने को क्या करनी है, दर ज्ञात करनी है। कोई दिक्कत तो है नहीं। चलिए तो अब हम सबसे पहले चर्चा करते हैं आखिर क्या क्या दे रखा है और क्या क्या अपने को निकालना है। तो अपने को ये सब चीजें दे रखी है, निकालना है अपने को, अभिक्रिया का वेग निकालना है और ए बी डी के सांद्रण में परिवर्तन की दर निकालनी है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं भैया अभिक्रिया का वेग क्या होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम रिएक्शन लिख ले रहे हैं, यहाँ पे हम सॉल्यूशन लिखेंगे कि थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है तो मैं चाहता हूँ इसी पेज में आ जाए, ठीक है। तो सॉल्यूशन के लिए हम सबसे पहले क्वेश्चन लिखेंगे। तो जो हमारी रिएक्शन है ऐसे लिख लेते हैं, रिएक्शन ठीक है, रिएक्शन क्या है हमारे पास, two A plus B after reaction two C plus three D. This is required reaction given in this question. अब वो क्या कह रहा है कि अगर हमें अभिक्रिया का वेग निकालना है तो यहाँ पर लिखते हैं अभिक्रिया का वेग, रेट ऑफ रिएक्शन। अच्छे समझना बात को, हालाँकि आप जानते हैं, आप पढ़ चुके हैं, जब मैंने थ्योरी में आपको पढ़ाया था कि अभिक्रिया का वेग क्या होता है, तो अभिक्रिया का जो वेग होता है यहाँ से स्टार्ट करो, यहाँ लेफ्ट साइड वाले तो लेफ्ट साइड वाले में माइनस लगाना है, माइनस के साथ ये क्या है, इसका गुणांक नीचे आएगा तो माइनस एक बटे दो डी ए बटे डी टी, ठीक है, यहाँ पे फिर माइनस आएगा डी बी बटे डी टी। अब इसके नीचे क्यों नहीं कुछ आया, तो क्योंकि इसका कॉफिशिएंट एक था। यहां पर फिर आपका दो नीचे आएगा डी सी बटे डी टी, और इसका कॉफिशिएंट फिर नीचे आएगा डी डी बटे डी टी। मेरे हिसाब से आपको इतना समझ में आ गया होगा, यहां तक कोई समस्या आपको नहीं होनी चाहिए। चलिए आगे चलते हैं। अगर मैं बात करूं कि अपने को दे क्या रखा है, तो अपने को उसने दे रखा है सी के सांद्रण में परिवर्तन की दर। यहां पर लिख लेते हैं सी के सांद्रण में परिवर्तन की दर, अर्थात अपने को दे रखा है डी सी बटे डी टी। क्या दे रखा है उसने, उसने कहा ये भाई आपका एक मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड है, ओके कोई दिक्कत नहीं है। अब इतना तो दे रखा है, चलो अब अपने को वेग निकालना है। अगर मैं वेग की चर्चा करूं तो वेग हमारा ये है, मतलब ये चारों वेग के बराबर है, तो यहां पर लिखेंगे अभिक्रिया का वेग क्या हो जाएगा, अभिक्रिया का वेग तो वन अपॉन टू, यानी वन अपॉन टू, ठीक है, यानी हो जाएगा आपका जीरो दशमलव पांच मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड। तो ये हो गया आपका अभिक्रिया का वेग। चलिए आगे अगर हम बात करें तो और क्या चाहिए हमें, और चाहिए ए बी और डी के सांद्रण में परिवर्तन की दर। यहां पर लिखते हैं ए के सांद्रण में परिवर्तन की दर क्या आएगा, तो ये आएगा आपका डी ए बटे डी टी। अगर हम बात करें डी ए बटे डी टी, तो यहां से स्टार्ट कर लो, minus one upon two D A upon D T equal to one upon two D C upon D T.
इस टू से वाला टू कैंसिल, तो d A over d t equal to the minus of D C बटे डी टी। और डी सी बटे डी टी जो है हमारा कितना आया था, तो वो था एक, तो यहाँ पे देखो माइनस एक मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड। तो ए के सांद्रता में परिवर्तन की अगर मैं दर की बात करूं तो आया आपका माइनस वन मोल लीटर प्रति लीटर पर सेकंड। चलिए let us discuss about A हो गया बी, यहां पर लिख लेते हैं बी के सांद्रण में परिवर्तन की दर। तो अगर हम इसे देखें तो हो जाएगा आपका minus dB upon D T जो है हमारा वो किसके बराबर है, तो वो है हमारा किसके बराबर, वो है हमारा डीसी बटे डी टी इंटू हाफ के। ओके, तो डीबी बटे डी टी की अगर मैं बात करूं तो minus one upon two DC बटे डी टी के बराबर होगा। और डीसी बटे डी टी की अगर हम बात करें तो वो कितना आया था, तो डीसी बटे डी टी की अगर हम बात करें तो वो अपने पास एक था, तो ये हो जाएगा आपका minus one upon two into one, यानी हो जाएगा minus zero point five mole प्रति लीटर प्रति सेकेंड। तो ये है आपका बी के सांद्रता में परिवर्तन की दर, यानी बी के सांद्रण में परिवर्तन की दर, दो चीजें हो गई। अब हम बात करेंगे डी के सांद्रण में परिवर्तन की दर। अगला पेन ले लेते हैं भाई, पेनों की कौन कमी है, यहां पर लिखते हैं डी के सांद्रण में परिवर्तन की दर। तो अगर हम डी के सांद्रण में परिवर्तन की दर की चर्चा करें तो हमको निकालना है डी डी बटे डी टी। तो यहां पर आप ऐसे ही ले लो सीधे सीधे, तो ये हो जाएगा आपका one upon two of D C upon D T equal to the one upon three of D D upon D T. अपने को निकालना है D D upon D T. यहां पर लिखेंगे D D upon D T equal to three upon two D C upon D T. Three upon two का आपका थ्री अपॉन टू रहेगा, और D C upon D T को अगर मैं देखूं तो वो कितना आया था, तो वो आया था एक, वन पॉइंट फाइव मोल प्रति लीटर प्रति सेकेंड। तो हमारे पास चारों के परिवर्तन सांद्रण में परिवर्तन की दर तो आ गई।
ठीक है, ए बी डी की परिवर्तन की दर आ गई, यानी पहला वाला क्वेश्चन अपना निपट गया ऊपर वाला। और वेग आ गया है, वेग कहाँ है, तो वेग हमारा कहाँ गया, वेग ये है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो अभिक्रिया का अगर हम वेग की बात करें तो अभिक्रिया का वेग क्या है, ये है, ठीक है। <clears throat> अभिक्रिया के वेग का अगर हम बात करें तो अभिक्रिया का वेग आपका ए आया, ठीक है। और अगर हम बात करें कि जो बी के सांद्रण में परिवर्तन तो आपका ये आया, डी के सांद्रण में परिवर्तन ये आया, और ए के सांद्रण में परिवर्तन आपका ये आया। तीनों चीजें हो गई। चलिए अगर हम अब पार्ट टू की चर्चा करें तो पार्ट टू को देखिए आप, वो ये कह रहा है आपसे कि अभिक्रिया जो है हमारे पास टू ए से क्या बन रहा है, प्रोडक्ट, उत्पाद, ठीक। और हमको बताना है अभिक्रिया का वेग, तो अभिक्रिया का वेग क्या होगा, अभिक्रिया का वेग होगा आपका minus one upon two D A upon D T. मतलब ऊपर जो है सांद्रता में परिवर्तन आएगा और नीचे समय में परिवर्तन आएगा। तो अगर मैं बात करूं तो पहले सांद्रता कितनी थी, तो पहले यहां पर लिख लो जीरो दशमलव चार और फिर हो गई आपकी जीरो दशमलव पांच, और नीचे अगर मैं बात करूं तो समय कितना लगा, तो समय लगा आपको दस मिनट। तो ये हो जाएगा आपका एक बटे बीस, ठीक है। ये हमारा अभिक्रिया का वेग आएगा। लिख लो मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड। सॉल्व तो कर ही लेंगे, आप इतने समझदार हैं ही, ठीक है। तो जीरो दशमलव जीरो जीरो पांच मोल प्रति लीटर प्रति सेकंड आएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। क्या कह रहा है, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक अपने को दे रखा है और इसकी तीन चौथाई आयु की गणना कीजिए। तीन चौथाई आयु का तात्पर्य यह है कि वह समय जिसमें ये अभिक्रिया तीन बटे चार संपूर्ण हो चुकी है, बची कितनी, एक बटे चार, ठीक। चलिए तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो ये रिएक्टेंट है और ये हमारा प्रोडक्ट है। प्रारंभिक काल में अपना भैया ए है और तीन चौथाई खत्म होने के बाद यहाँ पे लिख लेते हैं, माना अभिक्रिया टी समय बाद तीन चौथाई खत्म हो जाती है तो ए माइनस तीन बटे चार ए खत्म हो गया। भैया बचा कितना, तो बचा आपका ए बटे चार, ठीक है, ठीक है। तो ये हमारा ए माइनस एक्स की तरह काम करेगा। तो यहां पर लिखो, माना माना अभिक्रिया को पूर्ण हो, अभिक्रिया के माना अभिक्रिया के तीन चौथाई आयु के लिए या तीन चौथाई पूर्ण होने के लिए लगा समय टी तीन बटे चार लिख लो भाई, कौन दिक्कत है। तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया के, अरे यार, वेग स्थिरांक के, अगर हम वेग स्थिरांक का सूत्र देखें तो क्या होता है, के बराबर दो दशमलव तीन जीरो तीन, और यहाँ पर हमने टी की वैल्यू, टी की वैल्यू इतनी मानी है, और यहाँ हो जाएगा लॉग बेस टेन, ठीक है, और ये हो जाएगा आपका ए बटे कितना बचा ए माइनस एक्स, तो एक बटे चार, यहाँ पर लिखेंगे एक बटे चार। ओके, अब देखो के की वैल्यू अपने पास ये है दो दशमलव पांच चार into ten to the power minus three, यहाँ लिखो दो दशमलव पांच चार ten to the power minus three. Okay, दो दशमलव तीन जीरो तीन को यहाँ आप सेम एज लिखिए, टी थ्री बाई फोर को अपने को निकालना है, लॉग बेस टेन को आप लॉग बेस टेन लिखेंगे और फोर आपका फोर रहेगा। चलिए अगर मैं बात करूं टी थ्री बाई फोर की, तो ये आ जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन, दो दशमलव पांच चार गुणे दस की घात माइनस तीन, और इसे देखो तो ये आ जाएगा दो लॉग दो। ठीक, चलिए टी थ्री बाई फोर की अगर मैं बात करूं तो ये आ जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन, ठीक है, नीचे आ जाएगा दो दशमलव पांच चार गुणे दस की घात माइनस तीन, और ये हो जाएगा आपका दो, और ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव तीस दस। ठीक, चलिए टी थ्री बाई फोर की अगर मैं बात करूं तो हो जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन, अब इसे सॉल्व कर लो क्या है, दो दशमलव तीन जीरो तीन दो जीरो दशमलव तीस दस, ये ऊपर जाएगा दस की घात तीन, दो दशमलव पाँच चार। चलो सॉल्व करते हैं, तो ये आया आपका पाँच सौ पैंतालीस दशमलव आठ दो सेकेंड। थोड़ा अच्छे से लिखना चाहें तो आप इसे ऐसे लिख सकते हैं, पाँच पाँच दशमलव चार पाँच आठ into ten to the power two second. बहुत ही आसान क्वेश्चन है ये वाला। चलिए ये वाला क्वेश्चन पिछले साल आज भी चुका है। प्रथम कोटि की अभिक्रिया 100 मिनट पश्चात अपने प्रारंभिक सांद्रण का 99% पूर्ण हो जाती है और अपने को अभिक्रिया का वेग स्थिरांक बताना है। चलिए सबसे पहले हम चर्चा करते हैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया की। तो भैया प्रथम कोटि की अभिक्रिया जो है मान लेते हैं ये वाली अभिक्रिया है, रिएक्टेंट है, इससे प्रोडक्ट बन रहा है, ठीक है। पहले जो है अभिक्रिया कितनी थी तो 100% थी, और अब वो क्या कह रहा है कि 90% 99% खर्च हो गई, यानी इतनी खर्च हो गई तो अब बची कितनी, एक।
यानी अगर मैं बात करूं तो ए हमारा ये हो गया और ए माइनस एक्स जो है हमारा ये हो गया, ठीक। और प्रथम कोटि की अभिक्रिया का अगर हम वेग स्थिरांक की बात करें तो वेग स्थिरांक का जो सूत्र होता है वो होता है आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे टी लॉग बेस टेन ए बटे ए माइनस एक्स। समझदार हैं आप इतना, ठीक है। अगर मैं के की बात करूं, अपने को वेग स्थिरांक यानी के ही निकालना है, तो क्या हो जाएगा, दो दशमलव तीन जीरो तीन का आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन रहेगा बटे टी की वैल्यू की अगर मैं बात करूं तो टी हमारा सौ मिनट पश्चात हो रहा है ऐसा काम, तो सौ लिख लिया, क्योंकि उसने कहा कि भैया सौ मिनट बाद ऐसा सब हो रहा है तो सौ लिख लिया अपन ने यहाँ पे। और आगे लॉग बेस टेन का आपका लॉग बेस टेन रहेगा। और उसने कहा पहले जो अभिक्रिया थी वो कितनी थी, सौ थी, और अब कितनी बची, उसने कहा अब तो कहानी खत्म हो गई है ना। चलो तो के की वैल्यू की अगर मैं बात करूं तो आ जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे हंड्रेड का आपका हंड्रेड रहेगा, लॉग बेस टेन का आपका लॉग बेस टेन रहेगा, इसे लिख लो दस की घात दो, ठीक है। दस की घात दो को हम लिख सकते हैं दो लॉग दस, यहां पर लिखिए के बराबर दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे अगर मैं बात करूं तो सौ रहेगा, ठीक है। और ये अगर हम देखें तो ये आ जाएगा लॉग टेन और यहाँ टेन और यहाँ आ जाएगा दो। लॉग टेन बेस टेन की जो वैल्यू होती है वो होती है आपकी एक, तो हो जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन मल्टीप्लाइड बाई दो बटे वन हंड्रेड। चलिए गुणा करा दीजिए तो ये हो जाएगा आपका चार दशमलव छह जीरो छह बटे हंड्रेड। और अगर हम वेग स्थिरांक की बात करें तो आ जाएगा आपका चार दशमलव छह जीरो छह मल्टीप्लाइड बाई दस की घात माइनस दो, और ये कायम चल रहा है मिनट में तो यहाँ पे आ जाएगा मिनट इनवर्स। तो वेग स्थिरांक आ गया चार दशमलव छह जीरो छह गुणे दस की घात माइनस दो मिनट इनवर्स। क्लियर हुआ इतना, कोई दिक्कत तो है नहीं। चलिए तो आपको सबसे पहले मैं अगर बता दूं तो आपको केवल फॉर्मूला याद रखना है। ये काय का फॉर्मूला है, तो ये प्रथम कोटि का अभिक्रिया का वेग स्थिरांक का फॉर्मूला। चाहे तो थोड़ी सी थ्योरी का यूज कर सकते हैं अगर आपकी इच्छा है तो, ठीक है। थ्योरी का यूज हम बहुत ज्यादा कर चुके हैं पीछे, देखो जैसे इस, इसमें क्या है कि भरी पड़ी है थ्योरी, इस तरह से आप लिख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात इसमें नहीं है। चलिए अब हम आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 58 के पास। चलिए क्वेश्चन पढ़ते हैं। वो कह रहा है किसी प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए सिद्ध करना है कि 99.9% पूर्ण होने के लिए लगा समय जो है हमारा अर्ध आयु का 10 गुना होता है, ठीक है। चलिए तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए हम बात करें तो ये हमारी प्रथम कोटि की अभिक्रिया का समीकरण हम मान ले रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि भाई अर्ध आयु में लगने वाला समय उसका क्या होता है, तो उसका अपन को डायरेक्ट याद है। तो अगर हम बात करें तो यहाँ पर लिखेंगे अर्ध आयु पर अर्ध आयु की गणना हम कैसे करते हैं। तो अर्ध आयु की अगर हम बात करें भाई, तो अगर हम अर्ध आयु की बात करें तो ये हो जाता है आपका टी हाफ और ये होता है आपका जीरो दशमलव छह नौ तीन बटे आ, क्या कहते हैं इसे, इसको कहते हैं अपन के।
ठीक, अब वो कह रहा है आपसे कि ये जो अभिक्रिया है कौन सी यही वाली कितनी पूर्ण हो गई, 99.9%। तो पहले थी आपकी 100 और अब पूर्ण हो गई है 99.9%, तो कितनी पूर्ण हो गई 99.9, तो बची आपकी 0.1। ओके, अगर हम देखें तो यहाँ पर लिखेंगे प्रथम कोटि की अभिक्रिया के समीकरण से, तो प्रथम कोटि का जो आपका अभिक्रिया है उसका वेग स्थिरांक का जो सूत्र होता है उसको देखो, तो प्रथम कोटि की अभिक्रिया का जो वेग स्थिरांक होता है वो होता है आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन अपॉन टी और लॉग बेस टेन। ये मान लेते हैं भैया इसमें कितना समय लगा, तो यहाँ पर मान ले रहे हैं कि भैया इसमें हमें जो समय लगा है वो अपने को टी लगा है, और हमें ये प्रूव करना है कि ये जो आपका टी है वो इसका दस गुना है। ठीक है, चलिए तो ये हो जाएगा आपका ए बटे ए माइनस एक्स, तो ए बटे ए माइनस एक्स पहले आप पूरा लिख लो और यहाँ पर आप बड़े आराम से लिख सकते हैं। अगर हम यहाँ से k की वैल्यू निकालना चाहें तो यहाँ से अगर मैं देखूं तो k की वैल्यू आएगी आपकी जीरो दशमलव छह नौ तीन डिवाइडेड बाई टी हाफ। तो यहाँ आप k की वैल्यू रख सकते हैं, तो k की वैल्यू की बात करें तो ये आ जाएगा आपका जीरो दशमलव छह नौ तीन divided by T half equal to दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे T, okay, log base ten, okay, और ए की जगह आप ए लिखिएगा और ए माइनस एक्स की जगह ए की जगह कितना है तो ए की जगह आप सौ लिखिएगा और ए माइनस एक्स की जगह जीरो दशमलव एक लिखिएगा, तो सौ बटे जीरो दशमलव एक। यहां तक आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए वैसे तो, ठीक है, कोई दिक्कत? चलिए आगे चलते हैं। अब देखो इससे ये काटो तो ये कट जाएगा आपका जीरो दशमलव तीन जीरो एक जीरो के बारे में, ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव तीस दस बटे T half equal to one upon T log base ten, okay, और ये हो जाएगा आपका दस की घात तीन, क्योंकि दशमलव हटाओ तो एक बिंदु बढ़ेगा तो एक हजार हो जाएगा, एक हजार को लिखेंगे दस की घात तीन, ठीक। चलिए तो ये हो जाएगा T one upon three, sorry one upon T और थ्री आगे आ जाएगा और ये हो जाएगा आपका लॉग टेन टेन, तो लॉग टेन की वैल्यू टेन बेस पे हो जाती है एक, तो यहां पर आप लिखेंगे जीरो दशमलव तीस दस बटे टी हाफ, ये हो जाएगा आपका तीन और ये हो जाएगा आपका एक और ये हो जाएगा आपका टी। अब देखो क्योंकि लॉग बेस टेन और टेन की जो वैल्यू होती है उसकी वैल्यू एक होती है, ठीक है, तो यहाँ पर हमने इसकी वैल्यू क्या रख दी, एक होती है, क्योंकि इसकी वैल्यू कितनी होती है, एक होती है, ठीक है। चलिए अब इसे अगर मैं देखूं तो ये आपको कुछ इस तरह से आया, जीरो दशमलव तीस दस divided by T half equal to तीन दशमलव सॉरी तीन बटे टी। अगर मैं बात करूं टी की वैल्यू निकालनी है तो टी की वैल्यू आ जाएगी आपकी तीन बटे जीरो दशमलव तीस दस और ये हो जाएगा आपका टी हाफ। अब देखो ये नियर अबाउट जीरो दशमलव तीन के बराबर है कि नहीं, तो अगर मैं टी की वैल्यू की बात करूं तो ये हो जाएगा तीन बटे जीरो दशमलव तीन और टी हाफ, बाकियों की इग्नोर कर रहा हूं मैं। तो अगर हम इसे देखें तो जो टी आएगा वो किसके बराबर आएगा, दस टी हाफ के, और यही अपने को क्या करना था, प्रूव करना था। तो ये अपना क्या हो गया, प्रूव्ड हो चुका है। Is that clear to you? कोई दिक्कत तो नहीं है? चलिए चलिए अब हम बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की। सिद्ध कीजिए प्रथम कोटि की अभिक्रिया को तीन बटे चार भाग पूर्ण कराने में जो समय लगता है और वह जो समय होता है वो अर्ध अभिक्रिया को पूर्ण कराने में लगे समय का दो गुना होता है। सेम एज पुराना जैसा क्वेश्चन है। तो देखो प्रथम कोटि की अभिक्रिया का समीकरण हम लिख ले रहे हैं, रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बना रहा है, ठीक है। अगर हम बात करें कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया का अर्ध भाग जो है हमारा जो पूर्ण होने में लगा समय वो कितना होता है, टी हाफ होता है, वो अपन जानते हैं। तो यहाँ पर लिखते हैं प्रथम कोटि की अभिक्रिया की टी हाफ और के में अगर संबंध देखें तो के बराबर होता है आपका जीरो दशमलव छह नौ तीन बटे टी हाफ, ठीक है। यहां पर जो आपका टी हाफ है वो आपका अर्ध आयु है, अर्थात जो अभिक्रिया है वो आपकी कितनी आधी पूर्ण कराने में लगा समय है, ठीक है। अब हमें ये जो अभिक्रिया है वो कितनी पूर्ण करानी है, तीन बटे चार। तो अगर मान लो जो ये रिएक्टेंट है और इससे हमारा प्रोडक्ट बन रहा है, प्रारंभ में अगर देखा जाए तो ये जो रिएक्टेंट था वो ए था, ठीक है। अगर मैं बात करूं बाद की तो वो कह रहा है कि तीन बटे चार जो है अपना खर्च हो गया, तो तीन बटे चार ही अपना खर्च हो गया, तो कितना बचा, तो एक बटे चार ही बचेगा भाई, हाँ बचेगा वो तो। तो अगर मैं बात करूं तो ये हमारा ए माइनस एक्स हो गया। अगर अब देखें तो ये क्या हो जाएगा, मान लेते हैं इसमें जो टाइम लगा वो टाइम लगा आपका तीन बटे चार, ठीक है। अपने को ये दिखाना है कि जो तीन बटे चार है, ये जो टाइम लगा हुआ है ये टी हाफ का क्या होगा, डबल होगा, ठीक है। चलिए तो अगर हम यहाँ पर बात करते हैं के की, तो के बराबर हो जाएगा आपका वही दो दशमलव तीन जीरो तीन बटे टी तीन बटे चार लॉग बेस टेन ए बटे ए माइनस एक्स, तो ए बटे ए माइनस एक्स, ठीक। तो दो दशमलव तीन जीरो तीन, अब ये के की वैल्यू जो है हम के की वैल्यू उठा के यहां से क्या कर देंगे, यहां से यहां पर के की वैल्यू रख देंगे, तो के की वैल्यू है जीरो दशमलव छह नौ तीन divided by T half equal to दो दशमलव तीन जीरो तीन डिवाइडेड बाई टी फोर, और लॉग बेस टेन का आपका लॉग बेस टेन रहेगा, ए को आप ए लिखिए और ए माइनस एक्स को आप लिखेंगे ए बटे चार, ए से आपका ए कैंसिल हो गया, चार आपका ऊपर जाएगा, इससे आप इसे काटिएगा जीरो दशमलव तीस दस आएगा। आपको कैसे पता, हम भैया यही करते रहे जिंदगी भर, ठीक है। चलो आगे चलते हैं, तो ये आएगा आपका जीरो दशमलव तीस दस बटे T half equal to one upon T three fourth log base ten और ये हो जाएगा आपका फोर। इसे अगर मैं सॉल्व करने का प्रयास करूं तो ये हो जाएगा आपका जीरो दशमलव तीस दस T half one upon T third fourth और ये हो जाएगा आपका लॉग बेस टेन और इसे लिखिए दो की घात दो, ये दो आपका ऊपर आएगा जीरो दशमलव तीस दस बटे T half one upon T three fourth, ये हो जाएगा आपका two log two base ten. अब लॉग बेस टेन टू की जो वैल्यू होती है वो होती है आपकी जीरो दशमलव तीस दस, ठीक है। तो रखेंगे यहाँ पर जीरो दशमलव तीस दस T one upon two equal to दो इंटू जीरो दशमलव तीस दस टी थ्री अपॉन फोर, इससे आपका ये कैंसिल। अगर हम बात करें तो ये हो जाएगा आपका क्रॉस मल्टीप्लाई कराएंगे तो T three fourth equal to two into T one by two. यही अपने को क्या करना था, प्रूव करना था, तो ये हमारा क्या हो गया, प्रूव हो गया। क्लियर इतना? कोई डाउट, कोई समस्या, कोई दिक्कत, कोई तकलीफ अगर हो तो आप कमेंट बॉक्स पर अपनी समस्या लिख सकते हैं, यथाशीघ्र उसको हल करने का प्रयास किया जाएगा, ठीक है, चिंता नहीं करना है। तो ये हो गया आपका प्रूफ जो हमें प्रूव करना था। क्लियर हुआ इतना? Now moving to our next question, question number sixty पढ़ते हैं। एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया साठ मिनट में पचहत्तर परसेंट पूर्ण हो जाती है, इस अभिक्रिया की अर्ध आयु बतानी है, ठीक है। बहुत आसान क्वेश्चन है, इतना आसान क्वेश्चन है, इतना हलवा क्वेश्चन है कि मैं आपको बता नहीं सकता, ठीक है, बता नहीं सकता तो बता क्यों रहा हूँ। <laughs> चलिए मैं आपको ये क्वेश्चन अभी बता चुका हूँ। देखो यहाँ पे कहाँ गया भाई, अभी अपन ये वाला क्वेश्चन प्रूव कर चुके हैं। क्या प्रूव किया अपन ने कि भैया टी वन टी जो है तीन बटे चार जो है बराबर होता है दो टी एक बटे दो के, यानी किसी अभिक्रिया का आधा पूर्ण होने में जो लगा समय, यानी किसी अभिक्रिया की जो अर्ध आयु है वो किसके, उसका अगर हम डबल कर दें तो वो अभिक्रिया कितनी किसके बराबर हो जाती है, उस अभिक्रिया का थ्री फोर्थ वाला टाइम के बराबर हो जाता है, ठीक है। चलो तो अगर मैं बात करूं भाई कि अगर ये जो अभिक्रिया है वो कह रहा है कि प्रथम कोटि की अभिक्रिया साठ मिनट में पूर्ण होती है पचहत्तर परसेंट, ठीक है, यानी साठ मिनट में पचहत्तर परसेंट पूर्ण होती है, तो अपने को बताना है अर्धायु। चलो यहाँ पे लिखते हैं सॉल्यूशन में एक सीधे सीधे सूत्र लिखते हैं। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए और नंबर पूरे मिलेंगे इसमें, ये ना कहना कि इतना छोटा सवाल है नंबर नहीं मिले, ठीक है, चलो पूरे मिलेंगे, चिंता नहीं करना, ठीक है। यहाँ देखो, यहां पर लिखेंगे आप कि अभिक्रिया का 75% पूर्ण होने में लगा समय बराबर होता है दो गुणे अभिक्रिया की अर्ध आयु। अगर हम इसे सिंबॉलिकली लिखना चाहते हैं तो यहां पर आप लिख सकते हैं T of 75% equal to the twice of T of 50%। अगर आपको ऐसे मजा नहीं आ रहा तो आप लिख सकते हैं T of three upon fourth equal to the two T of one upon two, जैसे आपके लिखना हो। उसने आपको ये दे रखा है तो ये कह रहा है 60 मिनट, तो 60 बराबर दो टी हाफ। तो अगर मैं टी हाफ की बात करूं तो हो जाएगा आपका साठ बटे दो, क्योंकि ये जो है नीचे जाएगा, तो ये हो जाएगा 60 में दो का भाग दो तो 30 मिनट। आंसर आया 30 मिनट। क्लियर इतना? चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन 61। अब हम पढ़ते हैं क्वेश्चन को। एक रासायनिक अभिक्रिया का ताप इतने से बढ़कर इतना हो जाता है, यानी पहले अगर मैं बात करूं ताप का तो T1 जो है हमारा वो कितना है आपका, तो वो कह रहा है 290 केल्विन। फिर वो कह रहा है ताप जो है हमारा T2 जो है वो हो जाता है 300 केल्विन। ओके, फिर वो कह रहा है कि अभिक्रिया की दर दोगुनी हो जाती है, तो दर दोगुनी हो गई, इसका मतलब वेग भी आपका दोगुना हो गया। यानी पहले अगर वेग हमारा क्या है K1 मान लो K, तो जो हमारा वेग जो है आपका कितना हो गया दो के। ठीक, आगे कह रहा है अभिक्रिया की सक्रियण ऊर्जा की गणना कीजिए। सक्रियण ऊर्जा का अपने को क्या बताना है, मान बताना है। ठीक, तो अगर अभिक्रिया की सक्रियण ऊर्जा का, वही मैं पहले से बताता आ रहा हूं भाई साहब, आपको सूत्र याद करना पड़ेगा, इसके अलावा और कोई विकल्प नहीं है। सक्रियण ऊर्जा का जब तक आपको सूत्र नहीं पता होगा ये वाला सवाल आपसे बिल्कुल नहीं बनेगा, इसीलिए आपको सक्रियण ऊर्जा का सूत्र सीखना परम आवश्यक है। चलिए, तो अगर मैं बात करूं सक्रियण ऊर्जा की, तो यहां पर लिखिए सक्रियण ऊर्जा का जो सूत्र होता है वो क्या होता है। जब मैं थ्योरी पढ़ा रहा था तो पढ़ाया भी था, ठीक है। सक्रियण ऊर्जा को इंग्लिश में बोलते हैं एक्टिवेशन एनर्जी, और ये होता है आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन R T one T two बटे T two minus T one. हो गया क्या? अभी नहीं हुआ भाई, अभी यहां पर लिखेंगे लॉग बेस टेन और यहां पे आप लिखो के टू बटे के वन। अब हो गया। तो ये हमारा सक्रियण ऊर्जा का सूत्र, देख लो अच्छे से, देख लिया। चलो अब लिखते हैं, इसे सॉल्व करते हैं। पेन चेंज कर लो थोड़ा सा, आप भी खुश मैं भी खुश। चलो सक्रियण ऊर्जा के लिए देखते हैं, ई ए बराबर आ जाएगा आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन। आर की वैल्यू दे रखी है उसने, मेहनत नहीं करवाएगा आपसे बिल्कुल, आठ दशमलव तीन एक चार ठीक, टी वन की वैल्यू भी उसने दे रखी है, वो भी आपसे मेहनत नहीं करवाएगा, दो सौ नब्बे। टी टू की वैल्यू भी दे रखी है तीन सौ, नीचे तीन सौ माइनस दो सौ। लॉग बेस टेन को आप लॉग बेस टेन लिखिए, और के टू कितना है तो हमारा टू के है, और के वन कितना है के है, तो इस के से ये के कैंसिल, और यहां पर आएगा दो दशमलव तीन जीरो तीन, अरे यार मजा नहीं आया अभी, आठ दशमलव तीन एक चार, दो सौ नब्बे, तीन सौ, लॉग बेस टेन टू, नीचे आएगा दस, ये वाले जीरो से ये वाला जीरो कैंसिल। तो अगर हम बात करें एक्टिवेशन एनर्जी की, तो this will come दो दशमलव तीन जीरो तीन, आठ दशमलव तीन एक चार, उनतीस इंटू तीन सौ, जीरो दशमलव तीस दस। चलिए गुणा करा लीजिए, वही आंसर होगा आपका, वही आपकी सक्रियण ऊर्जा आएगी। कराइए गुणा। तो अगर हम बात करें तो हमारा आंसर है पचास हजार एक सौ चालीस दशमलव छह दो जूल प्रति मोल। ठीक है, क्लियर इतना। अगला क्वेश्चन, दो सौ तिरानवे केल्विन से तीन सौ तेरह केल्विन तक ताप परिवर्तन करने पर अभिक्रिया दर चार गुनी हो जाती है, अभिक्रिया की सक्रियण ऊर्जा ज्ञात करना है। सेम टू सेम क्वेश्चन है, तो उम्मीद है कि आप ट्राई कर लेंगे। चलिए मैं कराए दे रहा हूं आपको। तो क्या कह रहा है कि अगर हम बात करें पहले टेम्परेचर की टी वन की, तो वो है हमारा दो सौ तिरानवे केल्विन। अगर मैं बात करूं टी टू की यानी दूसरे वाले टेम्परेचर की, तो ये है हमारा तीन सौ तेरह केल्विन। ओके, अब कह रहा है कि अभिक्रिया की दर अगर चार गुनी हो रही है तो वेग क्या होगा, वो भी चार गुना होगा। तो यहाँ पे लिखते हैं लेट अभिक्रिया का जो वेग है वो हमारा के वन है, प्रारंभिक वाला।
तो वो के वन हो जाएगा, तो वो मान लेते हैं के है, ठीक है। तो अंतिम वेग क्या हो जाएगा, this implies अंतिम वेग, तो क्योंकि अभिक्रिया की जो दर है वो चार गुनी हो रही है तो वेग भी क्या हो जाएगा आपका, चार गुना हो जाएगा। अरे यार ओके क्लियर इतना। अब देखो अपने पास दो चीजें हो गई, और अपने को क्या चाहिए, आर अपन जानते हैं कि वही होता है आठ दशमलव तीन एक चार, ठीक है। चलो यहाँ पर लिखेंगे एक्टिवेशन एनर्जी के सूत्र से, तो जो हमारी सक्रियण ऊर्जा है वो क्या होती है, ठीक। तो सक्रियण ऊर्जा यानी एक्टिवेशन एनर्जी को अगर मैं देखूं तो वो होती है आपकी दो दशमलव तीन जीरो तीन आर टी वन टी टू बटे T two minus T one log base ten K two बटे के वन, ठीक। दो दशमलव तीन जीरो तीन, आर की वैल्यू आठ दशमलव तीन एक चार, टी वन की वैल्यू कितनी है तीन सौ तेरह, टी टू की वैल्यू कितनी है दो सौ तिरानवे, उल्टा लिख गया है ना, दो सौ तिरानवे, टी टू की वैल्यू है तीन सौ तेरह, नीचे लिखेंगे तीन सौ तेरह माइनस दो सौ तिरानवे, लॉग बेस टेन का आपका लॉग बेस टेन रहेगा, के टू बटे के वन, के टू कितना है चार के, के वन कितना है के। चलो अगर हम यहाँ पे एक्टिवेशन एनर्जी की बात करें तो जाएगा आपको दो दशमलव तीन जीरो तीन, आठ दशमलव तीन एक चार, दो सौ तिरानवे, तीन सौ तेरह डिवाइडेड बाय दस, दस नहीं बीस आएगा यार। और यहां पर अगर हम बात करें तो लॉग बेस टेन और ये हो जाएगा आपका दो की घात दो, क्योंकि यहाँ पे के से के कट गया, ठीक है, चार को लिख ही सकते हैं ऐसा। चलो तो अगर हम इसे देखें तो आ गया आपका दो दशमलव तीन जीरो तीन, आठ दशमलव तीन एक चार, दो सौ तिरानवे, तीन सौ तेरह बटे बीस, और ये हो जाएगा आपका दो लॉग दो। और लॉग दो की वैल्यू थी जीरो दशमलव तीस दस, तो यहाँ लिखेंगे दो दशमलव तीन जीरो तीन, आठ दशमलव तीन एक चार, दो सौ तिरानवे, तीन सौ तेरह, जीरो दशमलव तीस दस, बीस का आपका बीस रहेगा। दो से आप काटेंगे दस बार में कटेगा, थोड़ा अच्छे से लिखिए जीरो दशमलव दो तीन जीरो तीन, कैसे रहेगा, हमने डेसिमल यहाँ पे शिफ्ट करा दिया, दस का भाग दे दिया, आठ दशमलव तीन एक चार, दो सौ तिरानवे, तीन सौ तेरह, तीस दस, गुणा कर ला लीजिए, जो आपका आंसर होगा वही आपका एक्टिवेशन एनर्जी होगा। और यहाँ आप लिख लीजिएगा जो आएगा आपका जूल पर मोल में। तो हमारा आंसर आया ठीक, five two eight five four point five five joule प्रति मोल, यही आपका आंसर होगा। क्लियर इतना? कोई दिक्कत? चलिए, तो यहाँ पर आपके Chemistry के न्यूमेरिकल्स खत्म होते हैं और हमने सभी प्रकार के न्यूमेरिकल्स ले रखे हैं जो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर में आ चुके हैं। न्यूमेरिकल Chemistry में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हालांकि ये कम नंबर के आते हैं, आते दस बारह नंबर के ही हैं, लेकिन क्या है कि इनसे अगर आप ये करते हैं ना पेपर में, तो एग्जामिनर के प्रति आपका जो दृष्टि, आपका जो एग्जामिनर के प्रति कहते हैं कि इम्पैक्ट जो है आपका, आपका जो प्रभाव है वो आपका क्या पड़ता है, बहुत ही अच्छा पड़ता है। और जो अध्यापक होता है चेक करने वाला, उसका दृष्टिकोण भी आपके प्रति परिवर्तित हो जाता है। वो समझने लगता है कि जो व्यक्ति न्यूमेरिकल को इतने डिटेल में इतने अच्छे से कर रहा है तो वो आगे भी अच्छा करेगा, है ना। तो आपके जो लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चंस हैं उन पर वो क्या है कि बढ़िया आराम से नंबर टपका देता है, ठीक है। अगर आपका न्यूमेरिकल वाला पार्ट कम हो जाता है या न्यूमेरिकल वाला पार्ट आपसे नहीं बनता है या आप छोड़ देते हैं, तो कहीं ना कहीं आपके नंबरों पर इफेक्ट पड़ता ही है। यहाँ तो पड़ेगा ही, साथ में आपकी माइनर मिस्टेक्स पर भी वो क्या है नंबर काट लेगा। लेकिन अगर आपके न्यूमेरिकल वगैरह बढ़िया तरीके से शानदार चल रहे हैं, तो अगर वहां पर जैसे मान लीजिए लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन में कभी-कभी ऐसा होता है ना कि उसका मूड होता है कि पांच नंबर का क्वेश्चन उनका चलो वहां चार ही देते हैं ना, तो ये सब नहीं होगा अगर आप बढ़िया तरीके से न्यूमेरिकल वगैरह कर लेंगे तो इसका प्रभाव पड़ता है। तो मेरी आपसे यही विनम्र निवेदन है कि आप जो है इसको अवश्य पढ़ें, और इसको पढ़ने के लिए आप क्या करेंगे कि आप जो है ये जो मैंने क्वेश्चंस करा दिए वो मोर देन सफिशिएंट है। मतलब अगर आप इन क्वेश्चंस को कर लेते हैं तो लगभग लगभग आपसे सभी न्यूमेरिकल्स बन जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर जो क्वेश्चंस कराए गए हैं सभी टाइप के क्वेश्चंस कराए गए हैं। प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चंस थे सभी को छांट छांट के कराया गया है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। हर क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट बताया गया, बढ़िया डिटेल में क्वेश्चंस बताए गए हैं। तो लगभग लगभग हमने बासठ क्वेश्चन, अगर हम ऑन एन एवरेज बात करें तो बीस, बीस इक्कीस क्वेश्चन क्या है हर चैप्टर से लिए हैं। तो इसके लिए आप क्या करें, बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस करें, बढ़िया तरीके से तैयार, तैयारी करें और बढ़िया करें एग्जाम में, ठीक है। Wish you all the best.